नमस्ते जी, नमस्ते, क्या हाल चाल है आपके? सर हम बहुत बढ़िया हैं, आप सुनाइएगा। हम भी बहुत बहुत अच्छे हैं। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। राधे स्टार्ट करें? हाँ सर जी। कुंदन कुमार रॉय, रोहित सचदेवा, क्षितिज सिंघल, विद्यासागर, नितिन, गगन, शिवाली, यशी, सुधीर, सभी लोगों को हमारा प्यार भरा नमस्कार स्वीकार हो। चलो मालिक, चर्चा को बढ़ाते हैं आगे की तरफ। और सब लोग हमारे साथ इस समय जुड़ चुके हैं और जो चैटिंग है वो अपनी स्पीड पर आ गई है। केशव हैं, मानसी हैं, अमन हैं, महिमा हैं, रोहित हैं, कुंदन हैं। चलो मालिक, रिवीजन लेक्चर CA FINAL, बड़ी बेसब्री से इंतजार था आप लोगों को। हालांकि यूं तो मैंने अपने आठ रिवीजन वीडियोस यूट्यूब पर फ्रीली डाले हुए हैं, लेकिन आज मकसद थोड़ा सा डिफरेंट है। रिवीजन टेस्ट पेपर, क्या शानदार आरटीपी बनाई है यार, मतलब पढ़ने के बाद ना मतलब मजा सा आ गया। पहली बार ऐसा लगा आरटीपी को देखकर कि वाकई अपने नाम के अनुरूप है। Revision test paper, it is not only a test paper, it's revision test paper. I mean to say किस टेस्ट पेपर को करते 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 आप अपना पूरा इनडायरेक्ट टैक्स रिवाइज कर जाओगे, इतने शानदार तरीके से ड्राफ्ट किया है। हालांकि एक दो छोटी मोटी एरर भी हैं आरटीपी के अंदर, वो भी मैं आपसे डिस्कस करके चलूंगा और वो कोई बहुत बड़ी कॉन्सेप्चुअल नहीं, अपरेंटली कुछ एक एरर्स हैं, उनको भी हम यहां पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। दूसरी बात, सर आरटीपी में तो सॉल्यूशंस दिए हुए हैं, तो फिर आरटीपी डिस्कस करने का ऑब्जेक्टिव क्या है? बिल्कुल सही बात और गुड क्वेश्चन है। यहां पर मेरा उद्देश्य जो होगा वो आरटीपी के आंसर्स को मैच करवाना नहीं है, वो तो आप खुद भी कर सकते हो यार। यहां मेरा ऑब्जेक्टिव यह है कि जब एक बड़ा सा और बिगड़ा सा क्वेश्चन तुम्हारे सामने आएगा तो तुम उसे कैसे हैंडल करोगे, कैसे उसे काबू में करोगे। कोई बैल है बिगड़ जाता है, उसे काबू में कैसे करना है, वो कला क्या है, वो पैटर्न क्या है, प्रेजेंटेशन क्या है, सोचने का तरीका क्या होगा, अप्रोच टुवर्ड्स द क्वेश्चन हमारी क्या रहेगी, वो मैं यहां आपको सिखाना चाहता हूं। और मुझे पूरी पूरी उम्मीद है कि इस सेशन के बाद मैं आपके कॉन्फिडेंस को दोगुना कर दूंगा कि हां हम कर सकते हैं, जाके एग्जाम में जाकर काम कर सकते हैं। बाबू मेरे बात ध्यान से सुनना जरा। <clears throat> शुरुआत में जब गाड़ी सीख रहे होते हो तो भाई मान लो आपको सिखाई जाए गाड़ी तो कि भाई ये रही, चित्र भी दिखा दिया, ये गाड़ी है, ये स्टीयरिंग है, ये ब्रेक है, ये ऐसे है, पहला गियर यहां डालना है, ऐसे करना वैसे करना, डेमो दे दिया, सारा कुछ सिखा दिया, लेकिन आपने एक्चुअल में स्टीयरिंग पकड़कर कभी चलाकर नहीं देखी। विश्वास मानिए, जब आप रियलिटी में चलाने बैठोगे, सारी थ्योरेटिकल एकेडमिक नॉलेज लेने के बाद आप 100 मीटर के अंदर ही ठोक दोगे गाड़ी को। लेकिन जब आपको गाड़ी चलानी आ जाती है तो फिर आपको बार बार ये रिकॉल नहीं करना होता कि अब पहले गियर में डालूं कि दूसरा कब डालना है, तीसरा कब डालना है। ऐसी आदत पड़ चुकी होती है कि आपका ध्यान कहीं और भी हो तब भी गाड़ी ठीक चल रही होती है। और ये सारा कमाल होता है प्रैक्टिस, प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस का। तो यहां पर हम रिवीजन करा रहे हैं with the help of practice. चलो जी शुरुआत करते हैं। यह है आपका आरटीपी, यहां पर आकर मालिक आ जाओ मेरे साथ। इसमें सबसे पहले बताया गया कि जितने भी क्वेश्चंस यहां पर दिए गए हैं उनके आंसर इकतीस दिसंबर सॉरी इकतीस अक्टूबर 2019 तक हमने अपडेट करके दिए हैं विद फाइनेंस एक्ट 2019। दूसरी बात कही गई है कि यहां पर जो भी आपके जीएसटी के रेट्स लिए गए हैं वो सारे हाइपोथेटिकल हैं। मान लो किसी का यहां पर 12% का रेट लिखा हुआ है, तुम्हारे पास जीएसटी के रेट देखने का ऐप भी है, तो आपने उसमें एक्चुअल में रेट देखा तो 18% था, तो सी इंस्टीट्यूट करा भैया झगड़ा मत करना, जितने भी रेट्स मैंने इस्तेमाल किए वो हाइपोथेटिकल है, तो आप उनके ऊपर मत जाना, जो बोल दिया रेट आप उसी रेट का इस्तेमाल करके चलेंगे। जैसे मान लीजिए कमर्शियल कोचिंग एंड ट्रेनिंग पर 18% का जीएसटी रेट लगता है, पर हो सकता है कि उसके लिए क्वेश्चन में 5% या 12% का रेट दे दिया हो, तो जो भी रेट दे रखा है आप उसी को यहां पर स्वीकार करेंगे। Is it okay? Yes sir, मैं बहुत अच्छा हूं कनिका। राधे राधे सर, मेरा नाम भी, हाँ, Divya Vaswani and Kanika, Sneha and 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 और अन्वेषा और श्रेया, रोहित, सभी लोग हमसे यहां पर जुड़ चुके हैं। चलो भाई बात को हम आगे की तरफ बढ़ाने जा रहे हैं और ध्यान से और शिद्दत से देखना और मजा ना आए तो कहिएगा। पहला क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन कराने से पहले मैं आपको एक छोटी सी बात यहां पर और बता देना चाहता हूं। क्या भला कि जब भी मालिक आप किसी क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हो तो आपने अपनी प्रेजेंटेशन कैसे देनी होगी। नंबर एक, सबसे पहले आपको यहां लिखना है उस क्वेश्चन के फैक्ट्स क्या हैं और उसका इश्यू क्या है। ये फैक्ट्स और इश्यू भला कैसे लिखे जाएंगे सर जी? तो इसके लिए कुछ नहीं करना आपने, आप अपने क्वेश्चन को समराइज कर दीजिए। आप अपने क्वेश्चन को समराइज कर दीजिए और कुछ भी नहीं करना होता है, अपने शब्दों में लिख दीजिए उसके जो की एलिमेंट्स हैं, तो वैसे करके आप अपने फैक्ट्स और इश्यू लिख सकते हैं। ये स्टेज बड़ी आसान है। नंबर दो पर आकर आप लिखिए यहां पर लीगल पोजीशन, आप यहां पर डालेंगे कि जो भी आपके सामने फैक्ट्स आए हैं और इश्यूज आए हैं उनसे जुड़ा हुआ कॉरस्पॉन्डिंग आपका लॉ क्या बोलता है। हो सके तो आप इसे लिंक्ड फॉर्म में लिखकर चलेंगे, लिंकेज फॉर्म में आप इसे लिखकर चलेंगे जितना संभव हो। और तीसरे नंबर पर आइएगा आप यहां कंक्लूजन की हम लोग बात करके चलेंगे। कंक्लूजन कैसे लिखा जाएगा सर जी? आप अपने जो पॉइंट नंबर एक है एंड पॉइंट नंबर दो को आप यहां मिक्सअप कर दीजिए और मिक्स करने के बाद आप अपना फाइनली कंक्लूजन दे दीजिएगा। आप सबसे भारी गलती क्या करते हैं मैं आपको बताता हूं। अभी आप क्वेश्चन पढ़ने बैठेंगे, खासतौर पे एग्जामिनेशन हॉल के अंदर बता रहा हूं, एक तो आप घबराहट में होते हैं और घबराहट में क्वेश्चन पढ़ते हैं, और सबसे बड़ी गलती यह होती है घबराहट के दौरान आपसे कि आप मालिक तीनों स्टेप्स को एक साथ जोड़ने का काम करते हैं कि फैक्ट्स भी देख लिए, इश्यू भी देख लिया, उस पॉइंट का लीगल पोजीशन क्या, कंक्लूजन क्या, एक साथ ही सारे काम करने बैठ जाते हैं। नहीं, ये गलती आपने नहीं करनी है। क्वेश्चन को आप टुकड़ों में बांटिए। जब आप ये कर रहे होंगे तो सिर्फ यही कर रहे होंगे और कुछ नहीं सोच रहे होंगे। बड़ी बात बता रहा हूं मैं आपको। दूसरा, जब आप लीगल पोजीशन लिख रहे होंगे तो प्योर लॉ ही लिख रहे होंगे, क्वेश्चन से उसकी कनेक्टिविटी नहीं आ रही होगी, क्वेश्चन के फैक्ट्स को मिक्स नहीं कर रहे होंगे उसके साथ। और यहां पर आकर आप एबव दोनों स्टेप्स को मिक्स कर दीजिए तो बात बन जाएगी। सर ये क्या लिखा आपने यहां पर? लिंक्ड फॉर्म में लिखना है। लिंक्ड फॉर्म में कैसे? मैंने आपको पूरा जो जीएसटी है वो लिंक्ड फॉर्म में ही पढ़ाया है। जो हमारी लिंकेज है वो ऐसे करके काम करती है, हम किसी भी छोटी या बड़ी घटना को अपने नौ पॉइंट के ऊपर टेस्ट करेंगे। आज ये क्लास बहुत शानदार होने वाली, मैं आपको बता रहा हूं, माइंड डटे रहिएगा मेरे साथ। सबसे पहले जब भी मैं किसी समस्या को देखूंगा, चाहे छोटी हो चाहे बड़ी, एक लाइन की हो या दस लाइन की हो, मेरा ऑब्जेक्टिव यहां पर आपको सिखाना है कि क्वेश्चन को सॉल्व करते कैसे हैं। तो यहां पर आप सबसे पहले उसके बारे में अप्रोच रखेंगे कि वो गुड्स की बात चल रही है कि सर्विस की बात चल रही है, बिकॉज एंटायर जीएसटी आपका इसी बात पर बेस्ड है कि वो गुड्स है या सर्विस है या कुछ नहीं है। अगर कुछ नहीं है तो पिक्चर यहीं से आउट और आगे बात नहीं करनी। फिर वो सप्लाई है या नहीं है, दूसरा पॉइंट मेरा ये आएगा। तीसरे पॉइंट पर आकर देखूंगा कि उसका नेचर ऑफ सप्लाई क्या है, वो मेरी इंट्रा स्टेट है या इंटर स्टेट है। फिर बात करूंगा कि यहां पर टैक्सेबल पर्सन कौन है, सप्लाई टैक्स भरेगा या रेसिपिएंट टैक्स भरेगा, और यहीं पर रजिस्ट्रेशन की रिक्वायरमेंट भी देख ली जाती है। उसके बाद देखूंगा कि उसमें कोई एग्जम्पशन तो नहीं है, अगर एग्जम्पशन है तो यहीं से आउट हो जाएगा और अगर नहीं है तो फिर बात को आगे बढ़ाएंगे। पहले पांच बॉक्स देखने के बाद यह तय होता है कि जीएसटी जाना भी है या नहीं जाना, और अगर जाना है तो फिर आ जाती है आपकी यहां पर कंप्यूटेशन आ जाती है। कंप्यूटेशन के लिए transaction value is equal to assessable value और उसमें कुछ एक एडजस्टमेंट आपकी और करी जाती है जिसे हम इडियट्स के नाम से जानते हैं। जी सर, कि डिस्काउंट घटेगा, इंसिडेंटल एक्सपेंसेस जुड़ेंगे, वैसे करके यहां पर बातें करी जाती हैं। कंप्यूटेशन के बाद अमाउंट आपके सामने निकलकर आ जाता है कि हमें इतना जीएसटी भरना है। उसको लेने के बाद में फिर ये चेक करो कि इसे कौन भरेगा। नॉर्मल चार्ज यानी कि फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म लगेगा या फिर रिवर्स चार्ज मैकेनिज्म लगेगा, आपको ये देखना होगा। जब ये तय हो जाए कि सप्लायर भरेगा या रेसिपिएंट भरेगा, उसके बाद चेक करो टाइम ऑफ सप्लाई क्या हुआ, क्योंकि टाइम ऑफ सप्लाई डिपेंड करता है। अगर एनसीएम लगता है तो टाइम ऑफ सप्लाई के प्रोविजन अलग है और आरसीएम लगता है तो टाइम ऑफ सप्लाई के प्रोविजन आपके डिफरेंट हो जाते हैं। और उसके बाद उसके जो कंप्लायंसेस वाले पार्ट है, manner of payment, registration, refund वगैरह, उन सब की चर्चा करके चलेंगे। तो ऐसे करके ये नौ बॉक्स हैं और इस डायग्राम को हम बाबा की बूटी के नाम से मालिक जानते हैं। ठीक है, तो इसका हम इस्तेमाल करके चलेंगे और इसी फॉर्म में अपने क्वेश्चन को सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। Is it okay? Yes sir. <clears throat> तो साहिब यहां पर मैं क्वेश्चन को पढ़ना शुरू करता हूं। ओहो, अच्छा जी कनिका, आज गोल्ड फेशियल करवा के आए हो? आए हाय, नहीं बाबू, ये गोल्ड फेशियल नहीं है, ये तो ये है कि आज मैं आपको बहुत शानदार चीज कराने वाला हूं, इसलिए चेहरे का कॉन्फिडेंस और <laughs> ग्लो है घर पे रहने का। आगे बात करते हैं, अब ध्यान से सुनिए, पहला क्वेश्चन शुरू होता है आपका अब, राइट? एबीसी, तो पहला ध्यान रखना, अभी पहले स्टेज पे क्या करना है, फैक्ट्स और इश्यू, कोई लॉ रिकॉल नहीं करना, कोई लॉ रिकॉल नहीं करना, कोई कंक्लूजन नहीं करना, सिर्फ प्योर बहुत शांत मन से, कूल माइंड से क्वेश्चन पढ़ना है, सिर्फ क्वेश्चन, डिसाइड कुछ नहीं करना अभी। ABC petroleum limited, ABC petroleum limited is engaged in the business of refining and marketing of petroleum products. Supplier कौन है भला? पहला नाम आ गया एक लाइन पढ़ने के बाद कि भैया कोई एबीसी नाम से है जिसका रिफाइनिंग वगैरह का अपना बिजनेस है, रिफाइनिंग का और मार्केटिंग का। ठीक है जी, बोलते हैं it has one refinery in each state of Tamil Nadu, West Bengal and Maharashtra. It has one refinery in each state, मतलब हर एक स्टेट में एक एक रिफाइनरी है। कौन कौन से जी? तमिलनाडु, वेस्ट बंगाल और महाराष्ट्र। आराम से कूल माइंड से यार। एक है इसका तमिलनाडु में, एक है वेस्ट बंगाल और महाराष्ट्र। एबीसी की एक जो रिफाइनरी है वो है वेस्ट बंगाल में, और एबीसी ऑल्सो दिखाई दे रहे हैं कहां पर जी? महाराष्ट्र के अंदर भी दिखाई दे रहे हैं। बस क्वेश्चन को फ्रेम करना सीख जाओ पहले। And numerous administrative and marketing offices spread across the country. ओहो, और इनके न्यूमरस एडमिनिस्ट्रेटिव और मार्केटिंग ऑफिसेज भी हैं। अच्छा अच्छा, ये तीन स्टेट तो मेन हो गए। अदर स्टेट्स के अंदर, other state across the India बोला है तो इंडिया के अंदर यूनियन टेरिटरी भी आती हैं, वहां पर भी इनके अपने कुछ एक मार्केटिंग वगैरह के अपना काम किया जाता है, मार्केटिंग और एडमिनिस्ट्रेटिंग ऑफिसेस इनके वहां पर होते हैं। ठीक है साहब, ओके मालिक। सीखो मुझसे मैं क्या कर रहा हूं। The company has separate marketing cum offices for every major state and common administrative cum marketing offices for a group of small state like northeast states are covered under one marketing under this, this, this. वो कह रहे कि भैया लगभग सारा इंडिया है, जो बड़े-बड़े स्टेट हैं वहां पर तो इंडिपेंडेंट हैं, और जो छोटे-छोटे स्टेट हैं तो वहां दो तीन स्टेट के लिए कॉमन भी उन्होंने बना रखे हैं। ठीक है जी। The company has also blend lubricants in its blending plant located in the state of Maharashtra and Tamil Nadu. हम्म, तो ये तो थी इनकी रिफाइनरी, ये थी यहां पर काम कर रहे थे ये रिफाइन करने का, ये रिफाइनरी थी, ये भी रिफाइनरी थी, ठीक है, और ये भी इनकी यहां पर रिफाइनरी ही थी। अब कह रहे हैं कि उनके पास में कुछ और भी है, क्या है भला? The company also blend lubricant in its blending plant, blending plant, अच्छा ब्लेंडिंग प्लांट अलग है, located in the state of Maharashtra and Tamil Nadu. ABC का ब्लेंडिंग प्लांट भी है, कहां कहां पर है साहब? तमिलनाडु और महाराष्ट्र में। तमिलनाडु ये रहा, एबीसी का एक ब्लेंडिंग प्लांट भी है जहां पर ये ब्लेंड करते हैं, और यहां पर नहीं था और महाराष्ट्र में है। तो एबीसी इतनी जगहों पर अपने इस इस बिजनेस के लिए जानी जा रही है। कहीं पर रिफाइनरी है, कहीं पर ब्लेंडिंग प्लांट है, कहीं पर मार्केटिंग ऑफिसेज हैं, ऐसे करके बात करी जा रही है। ठीक है, तो ये तमिलनाडु में हो गया और ये आपका महाराष्ट्र में हो गया, ऐसे करके। अभी दिमाग नहीं लगाना कि चल क्या रहा, सिर्फ क्वेश्चन पढ़ना और समराइज करना है। स्टेप नंबर वन पर है। As a policy, all the places of business of the company in the state are registered under one registration. Oh, all the places, all the places of business of a company in a state is registered under one registration. मतलब इनके पास स्टेट वाइज रजिस्ट्रेशन है। एक स्टेट में अगर मान लीजिए चार बिजनेस प्लेसेस भी हैं तब भी इनके पास चारों के लिए इकट्ठा रजिस्ट्रेशन है। तो यहां अलग से एक छोटी सी बात लिख देते हैं, इनकी पॉलिसी क्या है कि जो इनका रजिस्ट्रेशन है वो at the rate of state wise लिया गया है। एक स्टेट में अगर चार प्रीमिसेस हैं तो चारों के लिए एक ही रजिस्ट्रेशन इन्होंने ले रखा है। Is it okay? Yes sir.
उसके बाद कहते हैं पहले हमें उस केस स्टडी को समझना तो चाहिए कि कहना क्या चाह रहा है। आगे कहते हैं, uh, imported crude is used as input in the refinery and the following major, uh, products are extracted after refinery process. वो कह रहे हैं कि बाहर से इनका जो आता है, जो क्रूड आता है, कच्चा तेल आता है रिफाइन करने के लिए, वो बाहर से आता है। बाहर मतलब अब्रॉड से आता है जी, वो <clears throat> अब्रॉड से इनके पास में कच्चा माल आता है, यहां के लिए, यहां के लिए, यहां के लिए, ऐसे करके आता है, ठीक है। और इनका जो आउटकम निकल के आता है वो दो प्रकार के प्रोडक्ट आते हैं। In the refinery and the following major product are extracted from the refinery process. दो तरह के प्रोडक्ट निकल के आ रहे हैं, एक ग्रुप ए वाले हैं और एक ग्रुप बी वाले हैं। ग्रुप ए वाले में है base oil and input for blending lubricant, ठीक है जी। अच्छा, मतलब एक बेस ऑयल है, बेस ऑयल से क्या होगा, फिर आगे जो ब्लेंडिंग प्लांट है उसमें बेस ऑयल का इस्तेमाल होगा। मतलब इनका रिफाइन करने से बेस ऑयल निकलेगा और बेस ऑयल को आगे ब्लेंड किया जाएगा ब्लेंडिंग प्लांट के अंदर। फर्नेस ऑयल आता है, बिटुमेन जो तारकोल होता है ना वो होता है जो रोड कंस्ट्रक्शन पे इस्तेमाल किया जाता है, बिटुमेन आता है और एलपीजी आती है। ये चार तरह के वो प्रोडक्ट हैं जो जीएसटी के दायरे में आते हैं। कुछ ऐसे भी हैं जिन पर जीएसटी चार्ज नहीं होता, बल्कि पुराने टैक्सेशन सिस्टम के अंदर ही वो आपके आते हैं, जिसमें पेट्रोल है, डीजल है और एटीएफ एविएशन टर्बाइन फ्यूल है, यानी कि इनके ऊपर अपना वो एक्साइज और वैट जो थे वो इनके ऊपर एप्लीकेबल होते हैं, यानी कि यहां पर लगाया जाता है आपका जो ओल्ड टैक्सेस हैं उनकी यहां पर बात करी जाती है। Is it okay? Yes sir. तो यहां से जो निकल के आ रहे हैं वो इनके ग्रुप ए और ग्रुप बी दोनों तरह के प्रोडक्ट यहां से बाहर निकल रहे हैं। कुछ जीएसटी के दायरे में आते हैं और कुछ जीएसटी के दायरे में नहीं आते, बल्कि पुराने टैक्सेशन सिस्टम के अंदर ही आपके आते हैं। Is it okay? Thank you Rohit. बहुत टाइम बाद दर्शन हुए हैं चेतन अग्रवाल, मेरा बच्चा, मेरा लाल। अच्छा जी, आगे बात करते हैं भाई साहब, आगे क्या बोलते हैं सुनो जरा। Base oil are further sent to blending plant. अच्छा, जो बेस ऑयल था वो आगे यहां पर इनको सेंड कर दिया जाता है, ब्लेंडिंग प्लांट को आगे चला जाता है, जहां पर ऐसे करके हैं। Where they are blended and with activities to produce lubricant. और फिर यहां से ये लुब्रिकेंट प्रोड्यूस किया जाता है, ब्लेंड करने के बाद बेस ऑयल से लुब्रिकेंट बनाया जाता है। आगे बोलते हैं where they are blended this the company provide the following particulars for state of Tamil Nadu, Maharashtra and Kerala. अब ये केरला कहां से आ गया? ओहो भाई साहब मेरी बात सुनो, अक्रॉस इंडिया उनका बिजनेस है, दो चार स्टेट के नाम ले दिए हैं, बाकी उन्होंने अदर स्टेट में डाल दिया। तो किसी भी एक नए नवेले स्टेट का नाम आ रहा है तो आप उसे देखकर हैरान मत होइएगा, क्योंकि अक्रॉस इंडिया उनका अपना बिजनेस है। तीन स्टेट का यहां पर इन्होंने दिया है कि भाई ये हमारा डेटा है और उसके बाद फिर हमसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। सुनो, तमिलनाडु, महाराष्ट्र और केरला।
फिगर्स थाउजेंड्स में दी हुई है। Is it okay? Yes sir. तो यहां बोलते हैं कि value of supply inclusive of all taxes etcetera group B product. Group B वाले कौन से थे? टैक्स जीएसटी वाले थे या अदर वाले? सर ग्रुप वाले जो थे ना वो ओल्ड टैक्स वाले थे, जो ओल्ड टैक्स जो एक्साइज ड्यूटी वगैरह वाले थे वो आपके ये करके थे। Value of supply of group A before all, अच्छा ये, ये था इंक्लूसिव ऑफ ऑल टैक्सेस और ये है आपका before, before all taxes and duties, ये वो हैं जो जीएसटी के दायरे में आपके आते हैं, राइट? यस सर। तो बिफोर जीएसटी तो मतलब इन फिगर्स के अंदर अभी जीएसटी जुड़ा हुआ नहीं है, ये असेसेबल वैल्यू है, और ऊपर वाले के अंदर जो भी एक्साइज वैट वगैरह है वो सब इसके अंदर अपना जुड़ा हुआ है। ठीक है जी, तो एक बात तो ये होगी, तो यहां पर मैं इस पे बॉर्डर डाल देता हूं, ये तो आ गया टर्नओवर। आगे बोलते हैं कि excise duty leviable on group B और वैट, ये जो पुराने टैक्सेस हैं आपके ओल्ड टैक्सेस के बारे में बताया गया है कि ये ये आपके लगाए जाते हैं, ये आ गए आपके ओल्ड टैक्सेस, और ये ओल्ड टैक्सेस जो हैं ये आपके जुड़े हुए हैं या घटे हुए हैं? सर जी ये ऑलरेडी जुड़े हुए हैं। अच्छा अच्छा अच्छा, ये आपके इसमें ये जो टैक्स यहां पर दिए गए हैं ये वाले, ये इस फिगर के अंदर आपके ऑलरेडी जुड़े हुए हैं। ठीक है। Tax paid on inputs and input services procured at blending plant. अच्छा, अब ये आ गई आपकी इनवर्ड सप्लाईज की यहां पर बात कर रहा है, ये सारी की सारी आउटवर्ड सप्लाई दे दी। अब यहां से बात करेगा, ये आपके इनवर्ड सप्लाईज ली हैं अलग अलग जगहों पर, कहीं पर इनपुट की बात करी है, कहीं पर स्पेयर्स की बात करी है। जो स्पेयर्स हैं वो किस फॉर्म में है, रेवेन्यू अकाउंट में डाले हैं, यानी कि वो भी आपके इनपुट वाली कैटेगरी के अंदर ही आ रहे हैं। स्पेयर्स प्रोक्योर्ड एट रिफाइनरी, ठीक है जी। Tax paid on input and input services procured at marketing cum administrative offices. Refinery भी है, एडमिनिस्ट्रेटिव कम मार्केटिंग ऑफिसेज भी हैं, तो वहां के लिए भी कुछ इनपुट इनपुट सर्विस लेकर आए हैं, बिल्कुल ठीक बात है। Tax paid on capital goods procured at blending plant, बिल्कुल ठीक बात है, ब्लेंडिंग प्लांट पर लिया, कोई दिक्कत नहीं है। Tax paid capital asset procured at the refinery, ये रिफाइनरी पर लेकर आए हैं। अच्छा, एक छोटी सी बात बताना, यहां पर ये जो आप देख रहे हैं ये तमिलनाडु में दो तरह के प्लांट हैं, इन दोनों का रजिस्ट्रेशन कॉमन है या अलग अलग है? उसने कहा था भाई साहब पॉलिसी ये कि एक स्टेट में भले ही मल्टीपल बिजनेस प्रेमिसेस हों, लेकिन उसके बावजूद भी हम उनका सिंगल रजिस्ट्रेशन ही लेकर चलेंगे। तो ऐसे करके यहां पर बात करी जा रही है, दोनों के दोनों एक ही रजिस्ट्रेशन में ये अपने आ रहे थे। तो ये पूरा बिजनेस स्ट्रक्चर इनका दे दिया है। इनका जो आउटवर्ड सप्लाई है जो आउटवर्ड है वो आपको बता दिया, इनवर्ड बता दिया, आउटवर्ड बता दिया, इनवर्ड बता दिया, और सारे जो टैक्सेस थे वो बता दिए, सारी चीजें आपको बता दी गई हैं। Is it okay? Yes sir. आगे पूछता है assume all the group A product are chargeable to GST 18%, जो चार्जेबल टू जीएसटी थे उन पर 18% का रेट बनता है। The finance department of ABC Petroleum Limited seeks your professional advice on the following questions. अब आएंगे यहां पर आपके क्वेश्चंस। पहले मुझे बताइए क्या मेरा पहला स्टेप कंप्लीट हुआ कि नहीं हुआ, क्वेश्चन की क्या फ्रेमिंग है, डिजाइन क्या, स्ट्रक्चर क्या, वो आपको समझ में आया या नहीं आया। पहले मुझे इस पे हाथ बोलिए, उसके बाद ही मैं आगे बढ़ूंगा। अन्वेषा, शैलेश और, और यहां पर केशव, कनिका, दुर्गेश, नितिन, आपको बताना पड़ेगा साहब। यस सर, अभी हमने कुछ नहीं किया, क्वेश्चन को समराइज किया, यानी कि हमारा पहला स्टेप यहां पर पूरा हो जाता है। अब हम आएंगे अपने इश्यू पढ़ेंगे। यहां पर यह आपका इश्यू आ गया और इश्यू के साथ अपनी लीगल पोजीशन को देखेंगे। चूंकि आपका पहले 8-9 क्वेश्चंस आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बेस्ड हैं, तो इसलिए आपको कुछ लिखना नहीं है, ठीक है ना जी। अच्छा एक बात बताओ, अगर आप ये स्ट्रक्चर नहीं बनाओ थोड़ी परेशानी होगी ना क्वेश्चन को समझने में। इतना बड़ा क्वेश्चन एक साथ माइंड में रखना आसान काम नहीं होता। अब यहां पर सारी पिक्चर आपको क्लियर कट दिखाई दे रही है, कहां रिफाइनिंग प्लांट है, कहां ब्लेंडिंग प्लांट है, कहां पर क्या हो रहा है, each and everything is okay. Yes sir. अब आ जाओ मालिक, सबसे पहले बात करते हैं the value of company, the value of company supply, the value of companies supply in the union territory of Pondicherry is बत्तीस लाख चौंतीस हजार। ग्रुप ए प्रोडक्ट था। यार ग्रुप ए वाले कौन से थे, पुराने वाले या नए वाले? ग्रुप ए वाले थे जीएसटी वाले। ग्रुप ए का मतलब जो जीएसटी वाले हैं जिन पे जीएसटी लगता है। And the state of Goa अट्ठारह लाख अड़तीस हजार। ग्रुप ए और ग्रुप बी वहां दोनों की बात करी जाती है for the year ending इकतीस March something something. GST registration is, अच्छा ये जो क्वेश्चन है वो आपका जीएसटी रजिस्ट्रेशन को लेकर करा जा रहा है। क्वेश्चन ये कह रहा है कि यहां पर आकर इनका एक तो भाई साहब ये जो पौंडीचेरी है वहां से कुछ मामला चल रहा है और एक इनका जो गोवा है यहां से कुछ मामला चल रहा है। तो यहां से जो बता रहे हैं वो है भाई साहब आपका बत्तीस पॉइंट चौंतीस और गोवा से है अट्ठारह पॉइंट अड़तीस और ये पूछ रहे हैं आपसे रजिस्ट्रेशन की। अब मेरी बात समझना, ये जो एग्जामिनर होता है ये क्वेश्चन बड़ा देकर आपके दिमाग को ना इतना खराब कर देता है, इतना उलझा देता है कि आप दूसरे स्टेप को ठीक से सोच ही नहीं पाते।
दिमाग को रखें ठंडा और मुझे बताइए आपके बाबा की बूटी के मुताबिक जितने भी पॉइंट्स हैं ये किस पॉइंट पर बेस्ड है? सर ये रजिस्ट्रेशन के बारे में पूछ रहा है कि रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा या नहीं करवाना पड़ेगा। इशू समझ में आ गया ना? अब जरा आराम से ठंडे दिमाग से अपने लॉ को आप रिकॉल कीजिएगा कि रजिस्ट्रेशन के लिए आपको क्या करना होता है, क्या नहीं करना होता। अब क्वेश्चन को कुछ समय के लिए भूल जाओ, स्टेप नंबर दो पर आगे क्वेश्चन को भूल जाओ क्या था, बस रजिस्ट्रेशन के लॉ को रिकॉल कीजिए। मैं जानता हूं भाई साहब रजिस्ट्रेशन का लॉ यह कहता है, उसमें कई सारी चीजें होती है निकल के। <clears throat> उसमें यह आता है कि आपका जो एग्रीगेट टर्नओवर है उसे बताइए, और इसकी तुलना कर दी जाती है आपके एप्लीकेबल लिमिट से, यहां पर तुलना कर दी जाती है, एप्लीकेबल लिमिट से तुलना कर दी जाती है। अगर आपका एग्रीगेट टर्नओवर एप्लीकेबल लिमिट से ज्यादा है, मान लीजिए ये आपका यहां ज्यादा है, तो अब आपको उन तमाम, मेरे शब्दों पे ध्यान देना, अब आपको उन तमाम स्टेट के अंदर रजिस्ट्रेशन लेना होता है जहां जहां से आप टैक्सेबल सप्लाई कर रहे होते हो। एम आई राइट? अगर ये ऐसा है तो आपको उन स्टेट, दोज स्टेट, उन तमाम स्टेट्स के अंदर रजिस्ट्रेशन लेना पड़ेगा जहां जहां से आप टैक्सेबल सप्लाई कर रहे थे। Is it okay? Yes sir. अब इसमें दो पैरामीटर आपके आ जाते हैं कि आपका एग्रीगेट टर्नओवर क्या है ये बताइए और एप्लीकेबल लिमिट क्या है ये बताइए। तो मैंने आपको जब टैक्सेबल पर्सन पढ़ाया था तो उसके तीन, अब यही तो चाह रहा था कि मैं आपको क्वेश्चन के माध्यम से रिवाइज कराऊं और वही मैं करा रहा हूं। तो सिर्फ मैं लॉ सोच रहा हूं, जो मैंने पढ़ा है अच्छे से डिस्कस किया है उसको रिकॉल करते हैं। वहां पर था, पहले स्टेप पर आया करते थे हम, सेक्शन 23 स्टेप नंबर 1, चेक करो कि कहीं कोई एग्जेम्प्टेड तो नहीं है, एक्सक्लूसिवली एग्जेम्प्टेड में डील कर रहे हो, वैसा तो कुछ नहीं, क्योंकि नॉन टैक्सेबल जो है आपके ग्रुप बी वाले नॉन टैक्सेबल को एग्जेम्प्टेड बोलते हैं, तो हमारा एक्सक्लूसिवली एग्जेम्प्टेड का धंधा तो नहीं है, ठीक है जी। उसके बाद में फिर देखते थे सेक्शन 24 मैंडेटरी रजिस्ट्रेशन की रिक्वायरमेंट में तो नहीं आ रहे, वहां भी नहीं आ रहे। फिर तीसरे स्टेप पर आकर आपका यह फॉर्मूला आ जाया करता था, और यहां पर आकर जब एप्लीकेबल लिमिट की हम लोग बात करते थे तो यहां पर हमारी तीन बातें निकल के आया करती थी कि 10 लाख की लगेगी, 20 लाख की लगेगी या फिर 40 लाख की लगेगी। 10 लाख के लिए पढ़ा जाता था कि यदि, भाई साहब सुनो, यदि आप निम्नलिखित चार स्टेट में से किसी से भी, निम्नलिखित चार स्टेट में से किसी से भी अगर टैक्सेबल, टैक्सेबल सप्लाई, अगर चार में से किसी से भी टैक्सेबल सप्लाई कर रहे हो तो आपकी ओवरऑल लिमिट घटकर 10 लाख रुपए पर यहां आ जाती है। चार स्टेट कौन कौन से थे? चार स्टेट थे आपके मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा। किसी का नाम आपके सामने आया यहां पर? The answer is no.
उसके बाद आगे आ जाओ जरा, अगर यहां पर फॉल नहीं करते तो 20 लाख की लिमिट को चेक करके देखो। 20 लाख की लिमिट पे कौन कौन से आया करते थे आपके? वहां पे था अरुणाचल प्रदेश, एपी यूके, उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश, उत्तराखंड, मेघालय, सिक्किम और तेलकीपुड़ी, तेलंगाना और पुडुचेरी। तो क्या आप पुडुचेरी में आ रहे हैं? यस, बस रुक जाओ, अब आपको आगे जाने की जरूरत नहीं है, यहीं पर रुक जाएंगे। इसका मतलब आपकी पर्सन की यानी कंपनी की, ध्यान दीजिएगा, लिमिट स्टेट को नहीं मिलती भाई साहब, लिमिट मिलती है पर्सन को, कंपनी को, या जो इंडिविजुअल है या पार्टनरशिप फर्म है उस पैन को मिलती है जिस पर आपके रजिस्ट्रेशंस हैं। लिमिट एक होगी, चाहे स्टेट कितने स्टेट में आपका कारोबार क्यों ना हो, एप्लीकेबल लिमिट सबके लिए सेम रहती है जो भी चुनाव होके आती है। ऐसा नहीं कि पौंडीचेरी के लिए ये लिमिट, उसके लिए आज भी प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट तक को इसमें कंफ्यूजन है, ध्यान दीजिएगा मेरी बात। ऐसा नहीं है गोवा के लिए 40 लाख की बोलूं, पौंडीचेरी के लिए अलग बोलूं, नहीं, स्टेट को लिमिट नहीं मिल रही भाई साहब, लिमिट मिलती है पर्सन को, पैन को, जिस पर आप कितने सारे रजिस्ट्रेशन हैं। अगर पुडुचेरी का नाम आ रहा है तो your overall limit will be reduced to reduced to rupees 20 lakh for all the states. आप जिस स्टेट की बात कर लेना, आपकी लिमिट जो रहेगी वो 20 लाख की यहां पर रहेगी my dear. Is it okay? Yes sir. उसके बाद अब बात करते हैं यहां पर एग्रीगेट टर्नओवर की। तो एग्रीगेट टर्नओवर की डेफिनेशन को रिकॉल कीजिए। सारे जो हथकंडे आपको सिखा रखे हैं उनको कूल माइंड से रिकॉल करो। एक ही चीज रिकॉल करना, एग्रीगेट टर्नओवर रिकॉल करो। उसमें यह था कि आउटवर्ड सप्लाई को छोड़ेंगे नहीं और इनवर्ड सप्लाई को छेड़ेंगे नहीं। आउटवर्ड आपकी जैसी मर्जी हो, इंट्रा हो, इंटर हो, मिंटर हो, टैक्सेबल हो, एग्जेम्प्टेड हो, जीरो रेटेड हो, सारी की सारी हो, सारी ऑल आउटवर्ड सप्लाई मेरी यहां पर आ जाया करती थी my dear. ठीक है सर जी। अब देखो हमारी आउटवर्ड सप्लाई कितनी बनती है, तो नीचे तो झांक के देखूंगा नहीं, इनवर्ड पे आउटवर्ड मेरी ये रही सोलह सौ पचास है, ये है, ये है, ये है, ये है, ये है, ये है। अच्छा एक चीज और ध्यान देना, एग्रीगेट टर्नओवर जब हम लोग निकालते हैं तो उसमें क्या लिखा हुआ है, उसमें लिखा है एक्सक्लूसिव ऑफ जीएसटी, बस। उसमें यह नहीं लिखा हुआ कि एक्सक्लूसिव ऑफ ओल्ड टैक्सेस, ऐसा नहीं लिखा हुआ। उसमें लिखा है एक्सक्लूसिव ऑफ जीएसटी। अगर वो एक्सक्लूसिव ऑफ जीएसटी मतलब जीएसटी एंड सेस, इसका मतलब अगर कोई पुराना टैक्स है तो उसे भी यहां पर शामिल किया जाएगा। Inclusive of old tax if any. यह बात कहां से निकल कर आती है मैं आपको समझाता हूं ऐसा क्यों बोला जाता है।
देखो मालिक, जब आप अपनी असेसेबल वैल्यू निकालते हो तो मुझे बताइए उसमें कौन सी वैल्यू ली जाती है? उसमें शायद आपकी exclusive of GST and cess but inclusive of all other taxes. Assessable value निकालते समय पढ़ते हैं कि अगर कोई अदर टैक्स है तो उसको भी शामिल किया जाता है। जैसे मान लीजिए मैं टोबैको के रेस्पेक्ट में आपसे बात करके चलता हूं तो वहां पर उसकी वैल्यू सौ रुपए की है। इसके ऊपर सबसे पहले एक्साइज ड्यूटी लगा दी जाती है, मान लो दस रुपए की ये लग गई, एक सौ दस ही हो गया, तो जीएसटी जो लगेगा अब आपका ऑन हंड्रेड एंड टेन के ऊपर लगाया जाएगा। तो हंड्रेड एंड टेन के ऊपर जब जीएसटी लगेगा, मान लीजिए जो भी आपका लग रहा है, लेट सपोज मैं लगा के देख भी लूं कितना आएगा निकल के। <clears throat> जब यहां पर आपका साहेब ये जीएसटी निकाला जाएगा तो कितना आएगा, अट्ठाईस परसेंट निकाल लेते हैं, एक सौ दस इंटू पॉइंट टू एट, ये आएगा तीस रुपए ये आएगा आपका तीस रुपए अस्सी पैसे यहां पे निकल के आ जाएगा, एक सौ चालीस पॉइंट अस्सी आ जाएगा। इलस्ट्रेशन लेके समझा रहा हूं बस ऐसे ही। आप मुझे बताइएगा यहां पर एग्रीगेट टर्नओवर के लिए कौन सी वैल्यू चाहिए, असेसेबल वैल्यू क्या है भाई साहब? ये है आपकी असेसेबल वैल्यू एक सौ दस रुपए। The value on which GST is to be calculated वो है एक सौ दस रुपए की, inclusive of all other taxes. तो जो असेसेबल वैल्यू का एग्रीगेशन बेसिकली होता है एग्रीगेट टर्नओवर निकालते समय, तो यहां पर जो अदर टैक्सेस हैं, जो ओल्ड टैक्सेस हैं आपके, वो जुड़े हुए होते हैं। मुझे वो फिगर उठानी है। तो देखिए यहां पर जो आ, कैसे दे रखे हैं, इंक्लूसिव ऑफ ऑल टैक्सेस, भाई साहब बिल्कुल ठीक बात, inclusive of all taxes figure दे रखी है। फिगर चूंकि थाउजेंड्स में दी हुई है तो जरा जोड़ के देखना, सोलह लाख पचास हजार, चौंतीस लाख, पंद्रह लाख पचहत्तर हजार, ये भी जोड़ो, एक लाख, एक लाख, दो लाख, और ये आ गया आपका बीस हजार। तो मुझे बताइए क्या एग्रीगेट, और यहां पर ये भी जोड़ो, ये अलग से दे रखा मेरा बत्तीस लाख, अड़तीस लाख, बिना जोड़े ही प्राइमा फेसी पता लग रहा है कि इट इज एक्सीडिंग ट्वेंटी लाख। तो ये मेरा एक्सीड कर जाता है ट्वेंटी लाख को। जब ये एक्सीड कर जाता है तो मेरा ये पॉइंट एक्टिवेट होगा कि अब मुझे उन तमाम स्टेट के अंदर रजिस्ट्रेशन लेना है जहां जहां से मैं टैक्सेबल सप्लाई कर रहा था, जहां जहां से टैक्सेबल के ठप्पे लग गए उनको ढूंढ लाओ और वहां पर रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। अब चेक करो, क्या आप क्या आप पौंडीचेरी से भी टैक्सेबल दे रहे थे? यस दे रहे थे। क्या आप गोवा से टैक्सेबल दे रहे थे? दे रहे थे। सर नॉन टैक्सेबल भी था, उससे मतलब नहीं है, मुझे सिर्फ एक चीज चेक करनी है, क्या उस पर्टिकुलर स्टेट से टैक्सेबल था? अगर हां तो ठीक है। तो गोवा से ए और बी दोनों टाइप के दे रहे हो तो आपको पौंडीचेरी और गोवा, क्योंकि दोनों से टैक्सेबल का नाम जुड़ा हुआ है, इसलिए दोनों स्टेट के अंदर आपको रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ जाएगा। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। अगर मान लीजिए यहां पर अगर गोवा से आप सिर्फ ग्रुप बी के प्रोडक्ट में डील कर रहे होते जो कि आपका नॉन टैक्सेबल है, ग्रुप बी के प्रोडक्ट में डील कर रहे होते जो कि टैक्सेबल नहीं है, एग्जेम्प्टेड है, तो क्या फिर आपको गोवा में रजिस्ट्रेशन करवाना होता? The answer is no. आपको आरटीपी को रटना नहीं है। हो सकता है एग्जाम में थोड़ा सा इसको टर्न करके क्वेश्चन आ जाए, ऐसा आ जाए कि भैया गोवा में सिर्फ प्रोडक्ट बी को करके चल रहा है, अगर प्रोडक्ट बी को करके चल रहा है तो वो आपका एग्जेम्प्टेड है, तो गोवा में फिर आपको रजिस्ट्रेशन लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। पर चूंकि गिवन क्वेश्चन के अंदर पौंडीचेरी और गोवा दोनों से टैक्सेबल का नाम जुड़ा हुआ है, इसलिए दोनों स्टेट के अंदर आपको रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ जाएगा, required in both Pondicherry and Goa. तो मुझे बताइए इस छोटे से क्वेश्चन, जो पहला क्वेश्चन था, इसके माध्यम से आपका टैक्सेबल पर्सन चैप्टर का काफी हद तक रिवीजन हुआ या नहीं हुआ? यस और नो my dear. बात समझ में आई कि नहीं आई, आप मुझे जवाब दीजिएगा। ये आरटीपी नहीं करा रहा हूं मैं, आपको प्योर रिवीजन ही करा रहा हूं। ये क्वेश्चंस तो उसका एक माध्यम है, जरिया है कि इसके जरिए आपको पूरा आईडीटी रिवाइज करवाया जा रहा है। तो मुझे थम्स अप दे दीजिएगा my dear, thumbs up दे दीजिएगा अगर बात समझ में आ गई हो तो, ठीक है। पर आपको काम क्या करना है, आपको चीजों को बांट के चलना है। लकड़ियों का गट्ठर है, बंडल है, एक साथ तोड़ोगे नहीं टूटेगा, अलग अलग करो उसको, तीन स्टेप में डिवाइड करो पूरे क्वेश्चन को, देन उसको सॉल्व करने का प्रयास करो, तो निश्चित तौर पर हो जाएगा, मैं गारंटी देता हूं, ठीक है जी। उसके बाद मालिक, ठीक है सर जी समझ में आ गया, that's great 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 Anvesha. अगला क्वेश्चन है द एलिजिबल आईटीसी। दिमाग को अपने डोर को घुमाइएगा आईटीसी के चैप्टर में। Eligible ITC available at the marketing cum administrative office located in the state of Maharashtra for the month of January. Maharashtra में जो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस है, महाराष्ट्र में जो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस है उसमें इनका क्या रहेगा आईटीसी। तो महाराष्ट्र कहां है? महाराष्ट्र ये रहा और एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस ये रहा इनका ऑफिस। तो ये बेसिकली इसकी बात कर रहे हैं कि ये जो यहां पर तीन हजार रुपए का दिखाई दे रहा है, यहां पर जो टैक्स पे किया है इनवर्ड सप्लाई पर तीन हजार रुपए का, यहां फाइनली कितना क्रेडिट दिया जाएगा। तो मन में सबसे पहले तो यही निकल के आता है, ठीक है। इश्यू समझ में आ गया, क्वेश्चन की फ्रेमिंग पूरी आपके सामने है, फैक्ट्स आ गए आपके सामने, इश्यू अब पढ़ लिया कि पूछना क्या चाह रहा है। अब बस इसके पीछे के लॉ को रिकॉल कीजिएगा। मालिक जरा आप चेक करना, महाराष्ट्र वाले रजिस्ट्रेशन से क्या ये सिर्फ टैक्सेबल ही सप्लाई कर रहा है या फिर एग्जेम्प्टेड भी सप्लाई कर रहा है? सर नॉन टैक्सेबल मतलब एग्जेम्प्टेड, तो टैक्सेबल और एग्जेम्प्टेड दोनों को सप्लाई कर रहा है। तो क्या इस बंदे को पूरा का पूरा तीन हजार रुपए का आईटीसी मिल पाएगा? The answer is no.
क्योंकि यहां महाराष्ट्र से कुछ वो टैक्सेबल भी कर रहा है, कुछ मतलब यहां की कह रहे हैं, देखो ना यहां की बात कर रहे हैं, ये रहा आपका महाराष्ट्र, यहां पर आकर कह रहा है कि भाई साहब इनका सीन, तो ये ग्रुप ए और ग्रुप बी दोनों में डील कर रहा है। अगर पीछे से यहां से ये कोई अपनी सप्लाई वगैरह लेके चल रहा है तो उसके क्रेडिट का सीन क्या रहेगा। तो क्वेश्चन समझ में आ गया, सॉल्यूशन बड़ा आसान होता है। भला क्या, तो उसके लिए बताइए हमें कहां चलना होगा, लीगल बैकिंग दीजिए, कहां से हमें क्या ढूंढ के लाना है। सर यहां पर हमें कॉमन क्रेडिट की वो बात कर रहा है, सेक्शन नंबर 17 में जाना पड़ेगा। ठीक है, सेक्शन 17 के साथ हमें कौन सा रूल पढ़ना होगा, दो बड़े फेमस रूल आपके पास में है, रूल नंबर 42 आता है और एक रूल नंबर 43 भी आपका आता है। कैपिटल गुड्स के लिए आपका 43 है और बाकी इनपुट इनपुट सर्विसेज के लिए आपका रूल नंबर 42 आता है। तो इस क्वेश्चन का जो सॉल्यूशन है वो मेरा छिपा हुआ है, बताऊं कहां पर? हां सर बताइए। इसका जो सॉल्यूशन है वो छिपा हुआ है मेरा सेक्शन नंबर 17 और जिसके साथ बोलेंगे read with, read with rule number 42। अब यहां से सिर्फ आपको प्योर लॉ रिकॉल करना है कि यहां क्या लिखा हुआ था, अपने दिमाग का पूरा फोकस वहां लीगल पोजीशन पर ले जाइए। फैक्ट्स इश्यू तुम्हारे सामने आ चुके हैं, यह भी पता लग गया कि सॉल्यूशन कहां से मिलने वाला है मालिक। अब बस आप यहां पर यह काम करके चलें प्रभु कि लॉ क्या बोलता है कि जब हम कॉमन क्रेडिट का इस्तेमाल करते हैं तो यहां पर शायद हमको याद है कि हम दो स्टेप लिया करते थे। अब किताब में आ जाओ, वहां पर हम अपना फर्स्ट ऑफ ऑल फुल जो क्रेडिट था उसे यहां पर पहले ले लिया करते थे, ठीक है जी, और उसमें से लेस कर देते थे, आईटीसी रिवर्स कर देते थे जितना हमारा इनएलिजिबल बनता था। याद आ गया कि नहीं आया? जो भी हमारा इनएलिजिबल आईटीसी बनता था उसे यहां पर हम रिवर्स कर दिया करते थे। ये लिखा हुआ था रूल नंबर 42 के अंदर, ठीक है जी। इनएलिजिबल आईटीसी को निकालने के लिए हम क्या करते थे, हम सिंपली उसे प्रपोर्शनेट किया करते थे। प्रपोर्शनेट किस रेशो में किया करते थे सर? उसे हम टर्नओवर का जो रेशो है उसके अंदर प्रपोर्शनेट किया करते थे। टर्नओवर निकालने के लिए क्या बात निकल के आएगी सर? वही टर्नओवर के लिए हम देखते थे कि जो भी हमारा टोटल आईटीसी है वो मल्टीप्लाइड बाई इनएलिजिबल निकालना है, मल्टीप्लाइड बाई कि हमारा जो एग्जेम्प्टेड टर्नओवर है वो कितना है और हमारा यहां पर जो टोटल टर्नओवर है वो कितना है, यहां पर यह बात हमें देखनी होती थी। लेकिन बहुत ही चालाकी और शानदार तरीके से उन्होंने एक बात यहां पर लिखी हुई है माय डियर।
जो यहां पर आपको टर्नओवर लेना है, ये जो टर्नओवर आपका लिया जाएगा, सबसे अहम बात बताने जा रहा हूं, ये जो टर्नओवर आपका यहां पर लिया जाएगा, क्या ये टर्नओवर इंक्लूड्स करेगा ओल्ड टैक्सेस को? जैसे हम यहां पर अपने रजिस्ट्रेशन पर्पस के लिए क्या करते हैं कि जो ओल्ड टैक्सेस थे उनको जोड़कर निकालते थे एग्रीगेट टर्नओवर, क्योंकि असेसेबल वैल्यू उसी को बोलते हैं, असेसेबल वैल्यू उसी को बोला जाता है माय डियर, एग्रीगेट टर्नओवर जिसे बोल के चलते हैं और उसी का एग्रीगेट करते हैं। लेकिन specially mentioned in the explanation given under rule number 42 कि यहां पर आपके टर्नओवर निकालते समय टर्नओवर जो होगा एक्सक्लूड करेगा, एक्सक्लूड करेगा ऑल टैक्सेस, ऑल टैक्सेस को एक्सक्लूड करेगा, चाहे वो टैक्स आपके ओल्ड हो या आपके न्यू, न्यू मतलब जो आपका जीएसटी है वो हो, सबको यहां पर एक्सक्लूड किया जाएगा, specially mentioned in the explanation. पहले हां बोलो, हां my dear, is it okay और not, is it okay और नॉट? यस सर, ये ओके है, ये बिल्कुल ठीक बात है। तो सारे के सारे चीजें वहां से अपनी एक्सक्लूड किए जाएंगे। यही चीज देख के चलनी, जब एग्रीगेट टर्नओवर लेते हैं रजिस्ट्रेशन पर्पस के लिए तो ओल्ड टैक्सेस को शामिल किया जाता है, लेकिन जब हम रूल 42 के अंदर बात करेंगे तो वहां सारे के सारे टैक्सेस को एक्सक्लूड करके अपना टर्नओवर लिया जाता है। तो यहां पर हम चेक करके चलते हैं, मान लीजिए कि हमारा जो पूरा आईटीसी था वो था जी यहां पर तीन हजार रुपए का मेरा आईटीसी बनता था। अब यहां पर मेरा इनएलिजिबल कितना बनेगा उसे देखना पड़ेगा, तो उसके लिए मेरा तीन हजार ये आ गया मल्टीप्लाइड बाई, अब मुझे ये निकालना है कि एग्जेम्प्टेड कितना और टोटल टर्नओवर कितना है। तो जो मेरा एग्जेम्प्टेड निकाला जाएगा तो यहां पर हम बात कर रहे हैं चूंकि महाराष्ट्र के अंदर, तो महाराष्ट्र में जो ग्रुप बी वाले हैं उनका है टर्नओवर साहब तीन हजार चार सौ का यहां पर टर्नओवर आ रहा है। लेकिन चूंकि ये टर्नओवर आपका इंक्लूसिव ऑफ ऑल टैक्सेस दिया है, तो ऑल टैक्स मतलब ग्रुप बी वाला है तो पुराने टैक्स शामिल है, तो पुराने टैक्स कितने शामिल हैं इसके अंदर, ये वाले एक हजार छह सौ रुपए के पुराने टैक्सेस इसके शामिल हैं। तो मैं एक काम करता हूं, तो यहां पर जब मैं एग्जेम्प्टेड का निकालूंगा माय डियर, तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, तीन हजार चार सौ मेरा था ये, इसमें से मैं माइनस कर दूंगा कितना भला, तीन हजार चार सौ में से माइनस कर दूंगा एक हजार छह सौ रुपये, क्या बचेगा सर, ये बचेगा अपना जी एक हजार आठ सौ मेरा यहां पर आकर ये बच जाता है। ठीक है जी। और जहां तक सवाल है मेरा नॉन एग्जेम्प्टेड यानी कि जो टैक्सेबल है उसका क्या, उसका क्या सर, जो टैक्सेबल था वो था जी आपका यहां पर आकर ये 200 था जी आपका टैक्सेबल। क्या ये before all taxes and duties? Yes, ये तो जीएसटी वाले हैं और उनसे पहले ही है, यानी कि इसमें कोई किसी प्रकार का टैक्स शामिल नहीं है 200 के अंदर। तो 200 रुपए आपका यहां पर ये हो जाता है, तो टैक्सेबल हो गया आपका 200 और टोटल टर्नओवर आ जाता है मालिक आपका यहां पर ये 2000 यहां पे निकल के आ जाता, फिगर 1000 में है। अगर मैं यहां से रेशियो निकालने का प्रयास करके चलूंगा तो ये मेरा बनेगा नाइन इस टू वन का रेशियो यहां पर आकर बन जाता है। Is it okay my dear? बस खास बात यह ध्यान रखनी थी कि टर्नओवर के समय सारे के सारे टैक्सेस यहां पर एक्सक्लूड रहेंगे और मैं तब यहां उस प्रकार से बात करके चलूंगा। ठीक है जी, तो नाइन इस टू वन का रेशियो यहां पर आ जाता है, एग्जेम्प्टेड का पोर्शन ज्यादा है। तो मैं क्या करूंगा, नाइन इस टू वन के लिए nine divide by ten, nine divide by ten यहां पे कर दिया जाएगा और ये आएगा मेरा 2700 रुपए का मैं आईटीसी अपना रिवर्स कर दूंगा। जो मेरा बचेगा वो नेट आईटीसी यहां पर निकल कर आ जाएगा, जो निकल के आ रहा है 300 रुपीस यहां पर निकल के आ रहा है। तो इस प्रकार से हमारे पास में टोटल था 3000, जिसमें से हमने रिवर्स कर दिया अपना 2700 रुपए, तो नेट हमारे पास 300 रुपए का ये बच जाता है। तो इसका जो सही जवाब है सेकंड वाले का वो है 300 rupees is the right answer. तो आपको क्या करना, फैक्ट्स इश्यू आपके सामने है, आपको बस लॉ रिकॉल करना था, रिलेटेड लॉ रिकॉल करना था। रिकॉल करने के बाद आपने इश्यू के साथ में लॉ मिक्स कर दिया और अपना कंक्लूजन निकाल के यहां पे सामने रख दिया है। Is it okay? Yes sir, yes sir, ठीक है मालिक। चलो चर्चा को बढ़ाते हैं आगे की तरफ। आगे क्या निकल के आता, अब आता है मालिक आपका यहां पर तीसरा पॉइंट निकल कर आ रहा है। क्या बोलता है भला इसके अंदर, सुनो मेरी बात। The eligible ITC in respect of capital asset procured in the state of Tamil Nadu. अब ये कह रहा है कि भाई आईटीसी बताइए, अगेन आपको उसी चैप्टर के अंदर रहना है। हाउस द जोश, हाई होना चाहिए भाई साहब, ध्यान से सुनिएगा, कान और आंख खुले होने चाहिए आपके। Eligible ITC in respect of capital asset की बात कर रहा है in the state of Tamil Nadu. Tamil Nadu का सीन क्या था निकालते हैं। तमिलनाडु था आपका, यहां पर इमेज मेरे सामने है, कहां गया तमिलनाडु, ये रहा भाई साहब आपका तमिलनाडु यहां पर आ जाता है, ये रहा। तो यहां पर भी दोनों तरह के प्रोडक्ट की वो आपसे बात कर रहा है और यहीं पर पूछ रहा है कि अगर यहां कैपिटल गुड्स लिया है और तमिलनाडु के अंदर मिक्स यूसेज है, टैक्सेबल एग्जेम्प्टेड दोनों के अंदर, तो यहां आपका क्या सीन रहेगा। तो कैपिटल गुड्स के लिए मुझे बताइए, अगर कॉमन यूसेज होती है तो फैक्ट्स आ गया, इश्यू आ गया, अब लॉ बताइए कौन सा लगेगा। सर इतना तो हमें याद है कि यहां पर जब कॉमन यूसेज होता है तो हमारे सेक्शन नंबर जो है 17 वो पढ़ा जाता है रेड विद। अब लॉ रिकॉल करना और कुछ नहीं करना, read with rule number 43, step wise तीन स्टेप में किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे हम। ये लीगल पोजीशन आ गई, लिख लो, समझ लो, रिकॉल करो आपको जो क्लास में बताया हुआ है। सर वहां पे यह बताया जाता है कि सबसे पहले आपका जो टोटल आईटीसी है, जो टोटल इनपुट टैक्स है, आप उसे यहां पर रख लीजिए। हमने कहा ठीक है भाई साहब, रख लिया। और इसमें से जो भी आपका इनएलिजिबल है, इनएलिजिबल है उतने तक का आप यहां पे रिवर्सल करके चलेंगे। लेकिन मालिक एक बड़ा डिफरेंस बताया था इनपुट और कैपिटल गुड्स के बीच में, रूल 42 और 43 के बीच में एक बड़ा डिफरेंस था। जब इनपुट और इनपुट सर्विस की बात करते हैं तो जितना भी आपका इनएलिजिबल पोर्शन होता है वो एक ही झटके में रिवर्स हो जाता है, लेकिन कैपिटल गुड्स के केस में एक झटके में रिवर्स नहीं होता, बल्कि मंथली बेसिस पर रिवर्स होता है, by keeping in mind the life of capital goods as 5 year, 5 साल। गुड्स की लाइफ 5 साल मानते हुए हर महीने प्रोपोर्शनेट रिवर्सल किया जाता है, every month up to 5 year किया जाता है। यही बेसिक डिफरेंस है बिटवीन रूल 42 एंड 43 के अंदर। तो पहले तो मैं करके चलूंगा और इसमें मैं मंथली, मंथली, अ, रिवर्स करूंगा जी, और लाइफ मानी जाती है, एज्यूम की जाती है लॉफुली कैपिटल गुड्स की 5 ईयर की। तो यह है आपका यहां पर लीगल कंटेंट। तो फैक्ट्स और इश्यू आपके सामने ऑलरेडी आ चुके हैं। यस सर, लॉ मैंने लिख दिया, यस सर। उसके बाद में अगला नंबर आता है आपके कंक्लूजन का, यानी कि इश्यू को इस लॉ के साथ मिक्सअप करना है, मुझे अपना कंक्लूड करके चलनी है बात को। ठीक है सर, तो यह आपका कितना बन रहा था, तमिलनाडु की ये बात चल रही है और कैपिटल गुड्स की बातें हैं। तो इनवर्ड सप्लाई में चेक करेंगे, तमिलनाडु आपका ये रहा और साहब आपका यहां पर जो कैपिटल गुड्स निकल कर आ रहा है, मैं बता दूं कहां है, कहां है, कहां है, ये रहा। तमिलनाडु में कैपिटल गुड्स तो जीरो है यार, नहीं रहा, ये रहा रिफाइनरी, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ब्लेंडिंग नहीं रिफाइनरी। ये आपका बारह हजार रुपए का यहां पे निकल के आ रहा है। बारह, ये थाउजेंड्स में फिगर दे रखी है, तो ये ट्वेल्व, ट्वेल्व थाउजेंड का आपका निकल के आ रहा है। तो मैंने वही काम यहां पर कर दिया मालिक, बारह हजार मेरा यहां पर ही निकल के आ जाता है। अब मुझे ये काम करना है, ये पहले तो मुझे निकाल बताइए कि आपका पूरा इनएलिजिबल, टोटल इनएलिजिबल कितना आता है, फिर उसको मैं स्प्रेड कर दूंगा।
टोटल इनएलिजिबल जो मेरा निकल के आएगा यहां पर, आ, सर देखो पहले टर्नओवर रेशियो निकालो। उसके लिए आपको क्या करना है आ, कि पहले अपना 12,000 का तो ये आईटीसी यहां पर आ जाएगा, multiplied by exempted divide by total turnover, multiplied by exempted divide by total turnover. Tamil Nadu में एग्जेम्प्टेड कितना है, ग्रुप ए और ग्रुप बी दोनों बन रहे थे सर, यहां पर यह है 1650 और एक 100 ये है। लेकिन मैंने आपको बताया था explanation given in rule number 42 कि रूल 42 और 43 जब भी आप कर रहे होगे तो वहां पर जो टर्नओवर लिया जाएगा एक्सक्लूसिव ऑफ ऑल टैक्स लिया जाएगा। दूसरा वाला तो ओके, लेकिन पहले वाले के अंदर टैक्सेस, ओल्ड टैक्सेस जुड़े हुए हैं, तो मुझे इनको यहां से घटाना पड़ेगा। इसका मतलब ये जो 500 और 250 750 है वो इसके अंदर जुड़ा हुआ है, इसे घटाना पड़ेगा। तो 1650 माइनस 750 कितना आता है साहिब? सर 1650 में से अगर मैं 750 माइनस कर देता हूं तो ये मेरा 900 आएगा साहब निकल के, ठीक है जी। तो ये आ जाएगा ऊपर 900। और मेरा दूसरा कितना था जी? आ, दूसरा था साहब मेरा यहां पर आकर तमिलनाडु की बात कर रहे हैं, 100 था ना, ठीक है, 100 मेरा दूसरा वाला था, 100 मेरा अदर टर्नओवर है, तो कुल मिलाकर ये 1000 टोटल मेरा हो जाता है। तो एक तरह से देखा जाए तो नाइन इज टू वन का रेशियो यहां पर आकर बन जाता है। तो 12,000 इंटू नाइन ये मैं करके चलूंगा तो ये मेरा कितना निकल के आएगा, मैं एक बार चेक करके देखूं। हाँ सर जी देख लो, तो ये आ गया जी आपका भाई साहब यहां पर बारह हजार, बारह हजार इंटू नाइन का 10,800 मेरा निकल के आ जाता है, 10,800। पर सुनिए, यहां से पिक्चर अलग मोड़ ले जाती है। अगर ये इनपुट होता तो 12,000 में से सीधा सीधा 10,800 माइनस कर देता, एक ही झटके में पूरा रिवर्सल हो जाता। पर चूंकि ये आपका कैपिटल गुड्स है और यहीं पर आकर आपको अंतर देखने को मिलता है। अंतर क्या निकल के आएगा कि जितना भी मेरा इनएलिजिबल पोर्शन है उसे मुझे स्प्रेड करना होता है monthly wise by keeping in mind, by keeping in mind life of capital goods as 5 year. 5 साल का मतलब होता है बाबू मेरा 60 महीना। तो आप इस 10,800 को 60 महीनों पर एलोकेट कर दीजिए। 60 महीनों पर एलोकेट करूंगा तो एक महीने का मेरा कितना निकल के आएगा, क्योंकि मुझे पर्टिकुलर मंथ के बारे में पूछा गया है। 10,800 को मैं डिवाइड कर देता हूं साहेब, 10,800 डिवाइड कर दिया मैंने 60 से, तो ये मेरा 180 रुपए यहां पे निकलकर आ रहा है। तो मुझे 10,800 रिवर्स नहीं करना बाबू, मुझे रिवर्स करना है यहां पर 180 रुपए। 180 रुपए का रिवर्सल हर रोज होगा। ये, ये कैपिटल गुड्स का रिवर्सल हर महीने होगा, हर महीने मरेगा, ये 5 साल तक मरेगा, 60 महीने तक मरेगा, हर महीने रिवर्सल होगा इसका। तो 12,000 में से 180 अगर मैं माइनस करता हूं तो मेरा बचेगा यहां पर आकर 11,820 मेरा यहां पर आकर बन जाएगा। And this is D is the right answer. मुझे बताइए अब वो बात समझ में आई कि नहीं आई?
यस और नो? यस सर, बात समझ में आ गई है। ठीक है sir ji, okay, yes, thank you, thank you, thank you. तो ऐसे करके हमारा मैंने क्या करा दिया, सेक्शन 17 के अंदर जो रूल नंबर 42 था और 43 है, जो मेन थे आपके रूल, उनका एक बार फिर से यहां पर रिवीजन हो गया है इन क्वेश्चंस की आड़ में। ठीक साहब, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। Lubricant valued rupees 10,000 has been stock transferred from the blending plant located in the state of Tamil Nadu to the refinery located in the same state. अगला क्वेश्चन, अच्छा ब्लेंडिंग प्लांट से लुब्रिकेंट जा रहा है अपने ही स्टेट के अंदर। एक मिनट रुकिए, क्या कह रहा है ये क्वेश्चन? मेरा ये था कि जो ब्लेंडिंग प्लांट है यहां पर लुब्रिकेंट आपका ये बन रहा था, तो ये वाला जो लुब्रिकेंट है ये आपका यहां से यहां के लिए रवाना हो रहा है, उल्टा जा रहा है। लेकिन चूंकि मुझे बताया गया था, क्वेश्चन मेरे पूरे सामने फ्रेमिंग है, एक स्टेट में मल्टीपल प्लेस ऑफ बिजनेस भले ही हो आपके, लेकिन कॉमन रजिस्ट्रेशन लिया है। तो मुझे बताइए, अगर तमिलनाडु के दोनों प्रीमिसेस ब्लेंडिंग प्लांट और मैन्युफैक्चरिंग प्लांट अगर एक ही रजिस्ट्रेशन में आते हैं तो क्या यह घटना आपकी सप्लाई बन पाएगी? The answer is no my dear. Supply बनने के लिए जरूरी होता है दो व्यक्तियों का होना। भगवान कृष्ण से राधा ने कहा था कि आपने प्यार किया मुझसे, शादी की रुक्मणी से, ऐसा क्यों किया? तो भगवान कृष्ण ने कहा था, हे राधे, शादी के लिए दो जन की आवश्यकता होती है, राधे तुम ही बताओ हम में दूसरा कौन है। अर्थात राधे ही कृष्ण है और कृष्ण ही राधे है। जय जय श्री राधे। इसलिए उन दोनों की शादी नहीं हुई थी क्योंकि दोनों एक ही है। ऐसे यहां पे कह रहे हैं क्योंकि दोनों का एक रजिस्ट्रेशन है। हां, दोनों का अलग-अलग रजिस्ट्रेशन होता तो डीम्ड डिस्टिंक्ट बन जाते, तो भले ही एफओसी क्यों ना हो मैं सप्लाई बना देता, लेकिन यहां तो मामला ही एक है। मैं मेरे को सर्विस नहीं दे सकता, मैं मेरे को सप्लाई नहीं कर सकता हूं, मैं आपको सप्लाई दे सकता हूं, आप मुझे सप्लाई दे सकते हो, लेकिन मैं मेरे को सप्लाई नहीं दे सकता हूं। इसलिए चूंकि यह घटना आपकी सप्लाई ही नहीं बन पाई, नॉट ए सप्लाई, इसलिए आपका ये वाला आंसर यहां पर सही हो जाता है। ये था आपका चौथे क्वेश्चन का आंसर। Is it okay? हाँ सर, ओके मुकुल। थोड़ा लेट हो गए थे। अरे बच्चा तू लेट मत हुआ कर यार, बहुत गदर और बेहतरीन चीज चल रही है, ध्यान से सुनिएगा। ओके सर जी, आगे चलो। ड्यू टू, आहा हा हा हा, क्या कहता है? ड्यू टू, पूरा क्वेश्चन आपके सामने है। Due to sudden fire in the store room, store room में आग लग गई। आग होती है पांच तरह की, कभी वक्त मिलेगा तो डिटेल में समझाऊंगा कौन कौन सी आग होती है। Due to sudden fire In the store room, ये भी तो एक आग ही है जो इस समय आप बैठे हो मेरे सामने, जज्बा है, जोश है, आग लगी पड़ी है अंदर कि सीए बनना ही बनना है। ये भी आग का एक रूप है, चार और रूप होते हैं, कभी बताऊंगा। Due to sudden fire in the store room of the refinery located in the Maharashtra on January इतने, the entire quantity of spares procured in the month of January gets destroyed. लो भैया आग लग गई। अब यहां पर आपको क्या याद आता है? What is the actions, action क्या होंगे आईटीसी को लेकर? करे कुछ नहीं होगा, या फिर रिपोर्ट करेंगे अधिकारी को कि हाँ है लुट गए बर्बाद हो गए, या फिर आईटीसी अवेल ही नहीं करेंगे, या फिर अवेल तो करेंगे फिर रिवर्स करेंगे, क्या करेंगे? तो यहां पर आपका आता है मालिक, फैक्ट्स आपके सामने है, इश्यू आपके सामने आ गया। अब गिवन इश्यू के संबंध में बस आपको लॉ रिकॉल करना, प्योर तरीके से सिर्फ लॉ रिकॉल कीजिए। सर सेक्शन नंबर 17 सबसेक्शन 5 यहां पर आता है, जिसमें बोला जाता है कि अगर आपका जो इनपुट है वो डिस्ट्रॉयड हो गया है, उसमें आग लग गई है, वो, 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 वो आपका चोरी हो गया है, या और कोई जल गया, मर गया, कुछ भी हो गया, सर उसका हमें आईटीसी नहीं दिया जाएगा, मिलेगा ही नहीं साहब जी, मिलेगा ही नहीं भाई साहब, आईटीसी मिलेगा ही नहीं, नहीं मिलेगा आईटीसी। क्योंकि आईटीसी पाने की सेक्शन 16 के अंदर आईटीसी पाना होता है तो वहां पे एक शर्त यह भी लिखी हुई है कि वो आपका बिजनेस पर्पस के लिए इस्तेमाल होना चाहिए, लेकिन जो आपने नहीं किया तो you are not entitled to book the credit. तो that's why ये आसान क्वेश्चन था। तीसरा जो इसका सोल्यूशन है कि आईटीसी आपको नहीं मिलेगा, ये इसका सही जवाब यहां पर आ जाता है। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे, और बात समझ में आ गई हो तो बाबू बताओ क्या बढ़ जाऊं आगे? हाँ सर जी बढ़ जाइए। रोहित वर्मा चले? हाँ सर जी चलो। <clears throat> ना बाबू रिपीट मत करवा केशव, रिपीट मत करवा बाबू, क्वेश्चन 3 का आंसर रिपीट कर दो, रिपीट से मोनोटोनस हो जाएगा, एक घंटा होने को आ रहा है, एक क्वेश्चन नहीं किया अभी तक हमने, हो गया 56 मिनट में हो गया है जी। और ऐसे करके हमारी बात हो जाती है। फिर भी क्वेश्चन नंबर 3 को मैं फिर से बोल देता हूं अगर तू कहता है तो, कि कैपिटल गुड्स के संबंध में आपको इनएलिजिबल आईटीसी निकालना होगा, और इनएलिजिबल आईटीसी मंथली रिवर्सल होता है, बस ये याद रखना है। इनपुट का होता है तो एक झटके में रिवर्स हो जाता है, और अगर कैपिटल गुड्स का होता है तो उसे मंथली रिवर्स किया जाता है by assuming the life of the capital goods as 5 year, यानी कि 60 महीने, तो हर महीने मरता है वो, हर महीने मरता है। ठीक है, चलो ओके, यस। आग के रूप बताइए, बताएंगे आग के रूप, पहले यहां ध्यान दो। तो पहले बताओ क्वेश्चन शानदार तरीके से समझ में आया कि नहीं आया my dear? Question तो आप खुद भी करते तो भी समझ में आ जाता, लेकिन मैं जो आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूं वो तरीका, वो पैटर्न आपको समझ में आया कि नहीं आया? मैंने तीन स्टेज बनाई, फैक्ट्स, इश्यू। जब वो कर रहे थे तो वही कर रहे थे, कुछ और नहीं कर रहे थे, पूरे फोकस के साथ। जब लॉ रिकॉल करने की बारी आई तो सिर्फ लॉ ही रिकॉल किया, कुछ और नहीं किया, और फिर दोनों को मिक्सअप कर दिया और अपना सोल्यूशन निकाल दिया। इसलिए आपको तीन टुकड़ों में बांटकर हर एक क्वेश्चन को सॉल्व करना चाहिए। बड़े से बड़ा क्वेश्चन आपके कदम चूमेगा। ठीक मालिक, पहले क्वेश्चन के बाद अब हम आते हैं अपने दूसरे क्वेश्चन की तरफ, जहां है Dumdum, Dumdum engineering private limited, Surat, Gujarat. अच्छा जी, लिख दूं जो भाई साहब आ रहा हाथ लग रहा है। अब यहां क्वेश्चन पढ़ते समय बिल्कुल भी घबराना नहीं है, कुछ और सोचना ही नहीं है। मेरी बात को पकड़ लो बाबू, यही सिखाने के लिए मैं आपकी क्लास ले रहा हूं। कुछ मत सोच, अब दिमाग को रख एकदम कूल, दैट्स इट। आराम से पढ़ रहे हैं क्वेश्चन को, लिखते चलेंगे। डमडम इंजीनियरिंग प्राइवेट, आप गलती क्या कर रहे हो, पढ़ते भी हो, लॉ भी रिकॉल कर रहे हो, तुरंत आंसर करने का प्रयास कर रहे हो, वहीं हौच पौच कर जाते हो, वहीं घबरा जाते हो, सारे काम इकट्ठे करते हो। यह है आपका डम डम डमडम प्राइवेट लिमिटेड, सूरत, गुजरात। यह है आपके गुजरात के, ठीक है। और सप्लायर ऑफ हैवी मशीनरी, अच्छा सप्लाई करते हैं ये मशीनरी की। अब to Gulati manufacturers from its godown located in Mumbai. अच्छा, जो डमडम है, डमडम का मुंबई यानी कि महाराष्ट्र में अपना एक वेयरहाउस भी है, और मशीन की सप्लाई वो बेसिकली यहां से नहीं हो रही है, मशीन की सप्लाई यहां से की जाएगी। मशीन यहां से महाराष्ट्र वाले वेयरहाउस से डिस्पैच कर दी जाएगी। Okay, on January at a price of 64। शानदार क्वेश्चन है, मन से एक आह और वाह ना निकले तो कहिएगा। ठीक सर, क्वेश्चन वन में वैल्यू ऑफ कंपनी सप्लाई को भी ऐड किया है, वो क्यों किया सर जी? क्योंकि हमें एग्रीगेट टर्नओवर देखना होता है बाबू। एग्रीगेट, एग्रीगेट टर्नओवर मतलब पूरा टर्नओवर देखा जाता है। All over India PAN based जितना भी है सारा का सारा जोड़ते हैं, इसलिए एग्रीगेट टर्नओवर में सारा कुछ जोड़ दिया था हमने। ठीक है जी, ऐसे करके स्टेट वाइज नहीं जोड़ते, एग्रीगेट टर्नओवर में ऑल ओवर इंडिया बेसिस पर जोड़ा जाता है। ठीक है अर्पणा, यस सर। तो जरा यहां पर कॉन्सेंट्रेट कीजिएगा प्लीज। कुछ क्वेरीज है तो मैं ले लूंगा आपकी क्वेरीज, डोंट वरी, आप यहां कॉन्सेंट्रेट करें। तो मशीन का जो मूल्य था वो था साहब यहां आपका 64 लाख, यहां पर मशीन का मूल्य दिया गया था। ओके, एक्सक्लूसिव ऑफ टैक्सेस, ठीक है। गुलाटी मैन्युफैक्चरर्स, ये हैं गुलाटी जी, गुलाटी जी रहे। Manufacturers has its corporate office in New Delhi. अच्छा अच्छा, इनका जो ऑफिस है, कॉर्पोरेट जो ऑफिस है वो दिल्ली में है, कॉर्पोरेट ऑफिस इनका दिल्ली में है। हम्म, ठीक है। However the machine was installed in its manufacturing unit located in Gurgaon, Haryana. अच्छा अच्छा अच्छा, गुलाटी जी की हरियाणा में एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है और जो मशीन है वो आपकी यहां से सीधी हरियाणा आई है। ये गुलाटी जी का ही है, उनका कॉर्पोरेट ऑफिस, अ, वहां था और गुलाटी जी का जो, अ, एक यूनिट है वो उनकी यहां पर है, हरियाणा के अंदर है। ठीक है जी, अच्छा ठीक साहब, ये इनका अपना है और ये इनका अपना है, ऐसे करके बात की जा रही है। और मशीन जो है वो यहीं पर इंस्टॉल हुई है, मशीन यहीं पर आपकी इंस्टॉल करी गई है। ओके साहब, आगे बढ़िए जरा। For which installation and commissioning charges चार लाख अस्सी हजार and handling and loading charges एक लाख साठ हजार वर चार्ज्ड बाय डमडम। डमडम ने मशीन के साथ साथ कुछ और भी खर्चा पानी लिया है, इंस्टॉलेशन चार्ज लिए हैं, लोडिंग अनलोडिंग लिए हैं। तो बताइए क्या इंस्टॉलेशन चार्जेस, लोडिंग अनलोडिंग को अलग से क्लासीफाई करूं या मशीन में ही जोड़ के लिखूं? सर जानते हैं कॉम्पोजिट सप्लाई होती है सर। चार लाख अस्सी हजार एक लिए गए हैं और एक लाख साठ हजार एक लिए गए हैं। अच्छा ठीक है जी, इतना यहां से लिया गया है जी इनसे, गुलाटी जी से। ये सामान ये मशीन के हो गए, ये इंस्टॉलेशन के हो गए और ये हो गए आपके जी लोडिंग अनलोडिंग के, ऐसे करके इतना पैसा लिया जा रहा है। For every machine supplied by Dumdum receive a grant of तीन लाख बीस हजार फ्रॉम इट्स कंपनी धर्म लिमिटेड। अच्छा, इनको एक सब्सिडी भी मिल रही है, वो पर मशीन सब्सिडी यहां पर मिल रही है अपनी एक होल्डिंग कंपनी से तीन लाख बीस हजार रुपए की सब्सिडी इनको मिल रही है। ठीक बात है। अच्छा, transportation of machine to customers premises is arranged by Dumdum through a third party service provider GTA. अच्छा, एक थर्ड पार्टी है, एक तीसरा पैर और निकल आया जो जीटीए है, उसके थ्रू ये मशीन आगे पहुंचाई गई है, हरियाणा तक पहुंचाई गई है। तो इन्होंने अरेंज किया था। गुलाटी कितने का था जी वो? Gulati manufacturers entered into a separate service contract with GTA and freight of rupees fifty thousand. अच्छा, तो यहां पर ये सप्लायर बने थे और गुलाटी जी इसके रेसिपिएंट बने हैं, गुलाटी जी, यानी कि बताया था सप्लायर ने, लेकिन सारा जो अलग से सेपरेट कॉन्ट्रैक्ट था जी गुलाटी जी का, मतलब ये कॉम्पोजिट सप्लाई का हिस्सा नहीं बनेगा, ये ट्रांसपोर्टेशन एक अलग चीज हो गई। अगर ट्रांसपोर्टेशन भी पूरा यही करके देता डमडम तो ट्रांसपोर्टेशन भी कंपोजिट सप्लाई का हिस्सा बन जाता, पर इसके लिए अलग से कॉन्ट्रैक्ट है, वो जाने उनका काम जाने, डमडम को इससे मतलब नहीं है, ये बात कही गई है यहां पे। आगे बोलते हैं, डमडम जो है वो ऑफर कर रहे हैं कैश डिस्काउंट ऑफ टू परसेंट।
ऑन द मशीनरी, ध्यान से लैंग्वेज पढ़ेंगे, on the machinery at the time of supply. अच्छा, सप्लाई के वक्त मशीनरी पर दो परसेंट का डिस्काउंट दिया जाता है। अच्छा जी, two percent on the price of the machine. Price of the machine कौन सा आएगा, सिक्सटी फोर लाख या खर्चों को जोड़कर? सर सिक्सटी फोर लाख के, के ऊपर दिया गया है, मशीन की वैल्यू पर दिया गया है। तो यहां पर दो परसेंट का डिस्काउंट भी है भाई साहब, यहां पर दिया गया है discount at the rate of two percent on sixty four lakh, discount भी दिया गया। कितना है भाई साहब? सिक्सटी फोर लाख का दो परसेंट, sixty four point zero two, एक लाख अट्ठाईस हजार रुपए का डिस्काउंट दिया जाता है। एक लाख अट्ठाईस हजार का ये आ गया जी डिस्काउंट करके, ठीक है। और क्या बोलते हैं? <clears throat> The price of the machine at the supply. Since Gulati manufacturers agreed to make the payment within fifteen days or receipt of the, और ये कंडीशन थी कि ठीक है हम आपको दो, दो परसेंट का डिस्काउंट दे रहे हैं, लेकिन आप वादा करो कि पंद्रह दिन के अंदर अंदर आप पेमेंट कर दोगे, ये बात वहां पर करी गई थी, ठीक है जी। आगे कहते हैं however it was agreed that in case of Gulati manufacturers fail to make the payment within the stipulated time और डमडम वुड, लेकिन वो अपना वादा पूरा नहीं कर पाए, जो डिस्काउंट के लिए ऑफर दिया गया था कि पंद्रह दिन में आप पेमेंट कर देंगे, वो नहीं कर पाया बायर। और फिर क्या हुआ, रिकवर द डिस्काउंट गिवन, जो डिस्काउंट दिया गया था सामने वाला उसको नहीं ले पाया और वो डिस्काउंट रिवर्स हो जाता है। ओहो, लेटर ऑन, लेटर ऑन जो डिस्काउंट था वो रिकवर हो जाता है। जब डिस्काउंट रिकवर हो गया, मतलब नहीं दिया कि जा तू डिस्काउंट पाने का हकदार नहीं है, तो जब डिस्काउंट दिया था तो डिस्काउंट था, लेकिन जब डिस्काउंट रिकवर किया तो इसे एक तरह से लेट फी बुला सकता हूं या नहीं, या पेनल्टी के तौर पे देख सकता हूं या नहीं, बताइए। जब डिस्काउंट दिया था, शुरू में आपने वादा किया था कि आप पंद्रह दिन में पेमेंट कर दोगे, पर आपने नहीं किया, तो भैया मेरा डिस्काउंट वाला पैसा मुझे दो। तो अब ये डिस्काउंट नहीं रह गया ना, डिस्काउंट कैंसिल हो गया, और डिस्काउंट कैंसिल होकर रिकवरी के टाइम पर it is called as late fee. आपने टाइम से पैसा नहीं दिया, इसलिए जो बेनिफिट हमने शुरू में दिया था वो हम आपसे वापस लेते हैं। Is it okay my dear? हाँ सर जी। भुजी को आग कहते हैं, जली को राख नहीं कह-, आय, हाय, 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 क्या बात है रोहित। हम्म, तुम्हें बहुत पता है भुजी की और लगी की। आगे चलते हैं, चलो लेटर ऑन डिस्काउंट रिकवर यहां पर हो गया, तो एक प्रकार से लेट फी या पेनल्टी है। डिस्काउंट कितना बनता था सर? वो बनता था 1,28,000 रुपए का डिस्काउंट रिकवर कर लिया जाता है, लेकिन लेटर ऑन, बाद में। शुरू में तो इनवॉइस में तो पास ऑन कर दिया होगा ना, क्योंकि सामने वाले ने कमिटमेंट किया था भाई साहब मैं पेमेंट कर दूंगा। <clears throat> उसके बाद आगे बोलते हैं, अभी लॉ कुछ याद नहीं कर रहे, सिर्फ क्वेश्चन को ही समझ रहे हैं। आगे बोलते हैं क्या भला, आ, कहा गया कि भाई साहब, और ऐसी की तैसी भाई साहब डिस्काउंट के साथ साथ कुछ और भी लगा दिया यहां पे, and charge interest 1% per month और पर मंथ और part of the month, 1% per month और part of the month on the total amount due, on the total amount due, total amount due including discount recovered, जो भी पैसा लेना बनता था from the Gulati manufacturer towards machine supplied from the date of making the supply till the date of payment, शुरू से लेके जब तक पैसा नहीं आ जाता है तब तक का सारा पैसा उनसे जो अमाउंट ड्यू बनता था उसके ऊपर 1% का ब्याज चार्ज किया। ये डिस्काउंट रिकवर किया ही किया, साथ में 1% का इन्होंने इंटरेस्ट भी चार्ज किया है on total amount due. Total amount due, total amount due बता सकते हो आप ऐसे कि कितना लेना बनता था? हाँ सर बता सकते हैं। देखो आ, शुरू में तो खैर डिस्काउंट दिया था, लेकिन बाद में अगर डिस्काउंट को इग्नोर कर दिया जाए, चलो बाद में करेंगे या अभी कर लें, देख लो total discount, total amount due कितना हुआ जी। टोटल अमाउंट ड्यू जो आ रहा है इन्होंने बताया नहीं है, मैं बता देता हूं। 64 लाख तो एक था, इसमें से घट गया था जी डिस्काउंट, ठीक है, 1,28,000 रुपए का। तो मशीन का भाव रह गया था कितना भला, 60। चलो बाद में करेंगे ना, अभी क्यों चक्कर में पड़ते हैं, पहले सिर्फ क्वेश्चन को तसल्ली से पढ़ लेते हैं। टोटल अमाउंट ड्यू, ठीक है जी, कोई दिक्कत नहीं है, और वो भी हम यहां पे लेके चलेंगे। ओके, जो भी निकल के आएगा देख लेंगे। एंड आगे बोलता है however no interest is to, however no interest is to be paid charged on tax dues. अच्छा, जो उससे पैसा आना था उसमें जीएसटी भी शामिल था, टैक्सेस भी शामिल थे, लेकिन टैक्सेस को छोड़कर बाकी जितना भी पैसा आना था उसके ऊपर इन्होंने 1% का डिस्काउंट इंटरेस्ट लिया है। और ये जो टोटल अमाउंट ड्यू था ये एक्सक्लूडिंग टैक्सेस था जी, ठीक साहब, एक्सक्लूडिंग टैक्सेस, बट इंक्लूडिंग डिस्काउंट वाला वो भी तो पैसा अब रिकवर होना था ना, इंक्लूडिंग डिस्काउंट, तो एक परसेंट पर मंथ उसके ऊपर लगा दिया जाता है। आगे बात करते हैं, Gulati manufacturers paid the consideration on इकतीस मार्च। मार्च के महीने में ट्रांजैक्शन डन हुई थी जनवरी में, और मार्च के महीने में आकर यहां पर क्या हुआ कि उन्होंने पेमेंट कर दिया। Since the payment was made after the stipulated time of fifteen days of the receipt of the machinery, discount given was recovered from it and interest was accordingly charged. ठीक है जी, डिस्काउंट भी रिकवर किया गया और इंटरेस्ट भी चार्ज किया गया। However Gulati manufacturers refuse to pay tax on interest and discount recovered. ये जो पैसा आपका यहां पर निकल के आएगा, इसके over and above not to pay, not to pay GST, क्योंकि हम जानते हैं आपका जो इंटरेस्ट वाला अमाउंट होता है वो भी तो my dear आपका चार्जेबल टू जीएसटी होता है। लेकिन सामने वाले ने कहा भैया इंटरेस्ट दूंगा, इंटरेस्ट के ओवर एंड अबव मैं जीएसटी नहीं दूंगा, और जो डिस्काउंट वाला पैसा एक अट्ठाईस वही वापस करूंगा, इसके ओवर एंड अबव मैं आपको जीएसटी देने वाला नहीं हूं। हमने कहा ठीक है जी, नॉट टू पे जीएसटी, ये सीन हमारे सामने आ जाता है। उसके बाद <clears throat> आगे बता रखे हैं, assume the rates of taxes are as under. तो मशीनरी सप्लाई ये आ गया, मशीन का इतना है, ट्रांसपोर्टेशन का इतना है, और इसके अलावा कोई और रेट अगर आपको लेना पड़ा तो वो आपका ये यहां पर निकल के आ जाता है। तो मैंने अभी तक जो किया वो सिर्फ इतना काम किया है मालिक कि क्वेश्चन को आपके सामने तमीज और तरीके से रख दिया है। मुझे बताओ बात समझ में आई या नहीं आई कि डमडम गुजरात में है, वेयर हाउस से मशीनरी की सप्लाई की है, गुलाटी को की है, उनके हरियाणा वाली फैक्ट्री पर करी है, मशीन का मूल्य चौसठ लाख है, चार अस्सी एक साठ के और भी खर्चे किए हैं, ट्रांसपोर्टेशन रेसिपिएंट ने अपने आप अरेंज किया है, दो परसेंट का शुरू में डिस्काउंट दिया गया था लेकिन टाइम पर पेमेंट नहीं हुआ, डिस्काउंट का पैसा भी रिकवर हुआ, साथ में टोटल ड्यूज पर एक परसेंट का इंटरेस्ट भी चार्ज किया गया, और जो ये एडिशनल पैसा मिला इसके ओवर एंड अबव सामने वाली पार्टी ने जीएसटी नहीं दिया है, और जो मशीन के संबंध में सप्लायर को अपनी होल्डिंग कंपनी से तीन बीस की सब्सिडी भी मिलती है। This is the complete question. पहले बताइए मालिक, क्या इस स्टेप को करने में आपको जरा सी भी तकलीफ होती है या नहीं होती? I think नहीं, क्योंकि हमने इसमें दिमाग ज्यादा लगाया ही नहीं, हमने सिर्फ क्वेश्चन को अपने सामने सही रूप में रखा और यही मैं आपको बताने का प्रयास कर रहा हूं my dear. यह क्वेश्चन चाहे मेरा डिस्क्रिप्टिव टाइप ही क्यों ना होता, तब भी मैं इसको अपने सामने सजाकर ऐसे लिखता, चाहे तो लाइन में लिख सकता था, डायग्राम बना के लिख सकता था, जैसे मर्जी। मुझे फैक्ट्स और इश्यू के अंदर क्वेश्चन को समझना होता है समराइज्ड वे में, ताकि मैं आगे प्रश्नों के उत्तर कर सकूं। Is it okay? Yes Mukul. अब आइए भाई साहब, पूछना क्या चाहते हैं ये। <clears throat> इश्यू अब निकल के आएगा पहला, बोलते हैं in view of the above you are required to inform the following question, the place of supply machinery this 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 and nature of place of supply and nature of supply पूछने का काम कर रहे हैं। मुझे बताइए यहां पर आकर अगर ये प्लेस ऑफ सप्लाई पूछ रहा है तो पहली बात यहां बात गुड्स की हो रही है कि सर्विस की हो रही है? लिंकेज करके देखें, देख लो सर यहां गुड्स की बात हो रही है, मशीनरी एक गुड्स है, ठीक बात। क्या यह घटना एक सप्लाई भी हुई है? हां सर, एक एक्टिविटी भी हुई है, बिजनेस भी है और कंसीडरेशन भी साथ में आया है, तो यह घटना यहां पर एक सप्लाई भी आपकी बन जाती है। उसके बाद यहां पर हमें देखना है कि इसका ओरिजिन क्या है और इसका डेस्टिनेशन क्या है। भाई साहब इसका ओरिजिन क्या निकल के आ रहा है? ओरिजिन का मतलब आ गया सप्लायर की जो लोकेशन है, डमडम की जो लोकेशन है वो यहां पे निकल के आ जाएगी, और इसका डेस्टिनेशन कहां निकल के आएगा? साहब गुड्स का जब प्लेस ऑफ सप्लाई देखते हैं तो वहां पर सेक्शन नंबर 10 या 11 काम करेंगे। चूंकि डोमेस्टिक ट्रांजैक्शन है इसलिए सेक्शन नंबर 10 लगाया जाएगा। और सेक्शन 10 के मुताबिक टेन वन डी बोलता है कि अगर असेंबली या इंस्टॉलेशन की बात कर रहे हो तो जहां पर असेंबली या इंस्टॉलेशन हुआ है वहां पर उसका डेस्टिनेशन बनाया जाएगा। तो टेन वन डी के मुताबिक, टेन वन डी के मुताबिक ये आपका निकल के आएगा हरियाणा। दोनों के एक डिफरेंट लोकेशन है, अलग-अलग स्टेट आपके यहां पर निकल कर आ रहे हैं, इसलिए ट्रांजैक्शन जो है वो आपकी इंटर स्टेट बनाई जाएगी। पहले क्वेश्चन में ये यहीं तक पूछ रहा था कि यहां पर बताइए कि इसका प्लेस ऑफ सप्लाई क्या है, हरियाणा है और ट्रांजैक्शन आपकी इंटरस्टेट है, यानी कि इसका जो बी आंसर है वो यहां पर सही हो जाता है। Is it okay? Yes sir. Anvesha ने बिल्कुल सही जवाब मुझे यहां पर दे दिया है। सर अपनी ये फाइल दे देना रिटर्न वाली, पक्का मैं इस फाइल को वेबसाइट पे डलवा दूंगा, इस फाइल को अपनी वेबसाइट पे मैं डलवा दूंगा, वहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है ना जी। ओके सर, डन। क्योंकि ये फाइल वाकई में बड़े काम की हो जाएगी आपके लिए, एक बार दोबारा देखने के लिए कि काम कैसे करना है। बाबू एक बात पूछूं, समझ में तो आ ही रहा है, साथ में कॉन्फिडेंस, बिल्टअप और मजा दोनों आ रहे हैं या नहीं आ रहे? मतलब एक आइडिया लग पा रहा है हम काम कैसे कर रहे हैं। मैंने 10-15 मिनट लगा दी सिर्फ क्वेश्चन को समझने में यार, उसको लिखने में अपने सामने। अब एक एक करके तोड़ दूंगा, लीगल पोजीशन लिख रहा हूं, लिंकेज फॉर्म में लिख आऊंगा, एक एक करके सारी चीजों को तोड़ता हुआ चला जाऊंगा। अब देखो भला कैसे। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। The GST liability of the DEPL for the month of January is. अच्छा, यहां से आगे बढ़ जाओ, इसी, इसी लिंकेज में आगे बढ़ जाओ। पहला पॉइंट दिया इन्होंने, जो गेट 3 आता है बाबा की बूटी के मुताबिक प्लेस ऑफ सप्लाई का, कि सप्लाई आपकी इंट्रा है या इंटर है। पहला क्वेश्चन इस पर बेस्ड। अगला क्वेश्चन है आपका बॉक्स नंबर 6 पर, जो बाबा की बूटी का डायग्राम मैंने आपको दिखाया था उस पर बेस्ड है कि अब मुझे बताइए जरा कंप्यूटेशन यहां पर क्या की जाएगी, कंप्यूटेशन कैसे करी जाएगी। अच्छा जी, तो यहां पर इसी चेन को मैं आगे बढ़ा देता हूं। बताओ टैक्सेबल पर्सन कौन है? चौथे बॉक्स में आता है टैक्सेबल पर्सन कौन है। क्या यहां पर कोई रिवर्स चार्ज तो नहीं लगेगा? नहीं सर जी, यहां जो डमडम है ना उसी को टैक्सेबल पर्सन बनाया जाएगा और काफी बड़ी ट्रांजैक्शन है, उसी को रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा।
क्या कोई किसी प्रकार की एग्जम्पशन मशीन पर? नहीं सर जी, कोई एग्जम्पशन नहीं है। जब यहां तक आप आ जाते हो तो अब मैं कॉन्फिडेंटली बोल सकता हूं कि यहां ट्रांजैक्शन पे जीएसटी लगाया जाएगा। लेकिन जीएसटी कैसे लगेगा इसके लिए आपको रिकॉल करना पड़ेगा उसके नियम कानून। वहां पर यह बोला जाता है कि assessable value is equal to transaction value, ऐसे करके बोला जाता है। अब आपको लॉ रिकॉल करना है और ट्रांजैक्शन वैल्यू के अंदर एडजस्टमेंट करवाता है वो ईडियोट्स की एडजस्टमेंट करवाता है। सबसे पहले मशीन का प्राइस यहां पर हम पिक कर लेंगे, सिक्स फोर चौसठ लाख रुपए की मशीन यहां पर आ जाती है, ठीक है। ईडियट्स के अंदर आई की बात करता है। आई में क्या बोलता है? आई में सबसे पहले बोलेगा भाई साहब कि आपके कोई लाइक इंसिडेंटल एक्सपेंसेस हैं, वही कंपोजिट सप्लाई वाला कॉन्सेप्ट, इंसिडेंटल एक्सपेंसेस हैं। मैंने कहा है ना, एक मेरे इंस्टॉलेशन के चार्जेस थे और एक मेरे लोडिंग अनलोडिंग के चार्जेस थे। चार अस्सी के चार्जेस मेरे ये बनते थे और एक लाख साठ हजार के चार्जेस मेरे ये वाले बनते थे। डी के अंदर बोलता है क्या कोई डिस्काउंट है? मैंने कहा है ना, तो ठीक है, डिस्काउंट को यहां पे घटा दिया जाता है my dear. D for discount को घटा दिया जाएगा। डिस्काउंट कितना निकल के आएगा सर? वो दो परसेंट से था मशीन की वैल्यू पर, तो 64 का दो परसेंट आता है आपका एक लाख अट्ठाईस हजार वो निकल के आता है, ठीक है जी। ईडियट्स। अगला आई आता है इंटरेस्ट और पेनल्टी। इंटरेस्ट और पेनल्टी, हाँ क्वेश्चन में इंटरेस्ट और पेनल्टी भी दिए हुए हैं, लेकिन ये बात पूछ रहा है मुझसे जनवरी महीने की। इंटरेस्ट पेनल्टी है पिक्चर में, वो जो डिस्काउंट को जो रिकवर कर लिया वो एक प्रकार से पिनलाइज था ही बेसिकली, लेकिन उनकी बात मार्च में हुई है। शुरू में जब बिलिंग की गई होगी जनवरी के महीने में, उस समय तक तो इंटरेस्ट वगैरह कोई पिक्चर में था ही नहीं, तो इसलिए अभी मैं उनकी बात यहां पे नहीं करूंगा, उनकी बात करूंगा मार्च के महीने में। ये मुझसे टोटल लायबिलिटी नहीं पूछ रहा, ये मुझसे पूछ रहा जनवरी में क्या सीन रहा, जर्मनी की, जनवरी की टैक्स लायबिलिटी यहां पर क्या निकलकर आ रही है। डिस्काउंट आगे मालिक एक लाख अट्ठाईस हजार रुपए का, बिल्कुल ठीक बात है जी। आगे बढ़िएगा, इडियट्स, ई डी ओ, ओ का मतलब आ गया जी कोई ऑब्लिगेशन, सप्लायर का कोई ऑब्लिगेशन हो जो रेसिपिएंट ने पे किया हो, वैसा तो कुछ नहीं है यहाँ पे क्वेश्चन में। आगे है T, any kind of other taxes, वो भी जुड़ जाएंगे जी, वैसा भी कुछ नहीं है। सब्सिडी, एस का मतलब है सब्सिडी, और सब्सिडी बोलता है कि अगर सब्सिडी गवर्नमेंट ने दी है, यूनिट लिंक्ड है, सप्लायर को दी है, फिर तो आपकी वो घटा दी जाती है, लेकिन अदरवाइज मामला बनता है तो फिर आपकी वो ऐड करी जाएगी। तो यहां पर जो सब्सिडी है जो होल्डिंग कंपनी से मिली है, ऑब्वियस सी बात है मालिक, उसको यहां पर ऐड किया जाएगा। तीन लाख बीस हजार को यहां पर ऐड करवा दिया जाएगा, और उसके बाद हम इसकी टोटल वैल्यू यहां पे निकाल के चलेंगे। कितना निकल के आता है, कैलकुलेटर पकड़ना जरा। यह आता है जी आपका सिक्सटी फोर थाउजेंड, सिक्सटी फोर लैक्स तो आपका यहां पर ये आ गया था, ठीक है, और इसमें प्लस करना है मैंने चार लाख अस्सी हजार, उधर होगा बाहर, चार लाख अस्सी हजार कैलकुलेटर है वो ये है, और एक लाख साठ हजार मालिक आपका ये आ गया, प्लस थोड़ी मदद कर दो यार प्लीज, और ये आ गया माइनस करना, इस बार माइनस करना एक लाख अट्ठाईस हजार माइनस करना है और प्लस करना है तीन लाख बीस हजार, बहत्तर लाख बत्तीस हजार, सेवेंटी टू थर्टी टू ये आपका यहां पे निकल के आ रहा है। तो ये बन गया जी आपका फाइनल टोटल असेसेबल वैल्यू आपकी ये निकल के यहां आती है, जिसके ऊपर आपको जीएसटी निकालना है। जीएसटी के रेट मुझे बताए गए थे, कितने बताए गए थे, मशीन के अंदर मैं क्लासीफाई करके चलूंगा। चूंकि मेरी ट्रांजैक्शन इंटरस्टेट है तो मेरा यहां आईजीएसटी निकाला जाएगा, और आईजीएसटी आएगा मेरा यहां से कितना कितना कितना, ये आएगा मेरा बारह परसेंट से निकल के आएगा जी। तो यहां पर मैं निकाल दूंगा अपना जो मेरा आईजीएसटी है ट्वेल्व परसेंट से जो निकल के आएगा वो कितना आएगा मालिक, बहत्तर लाख बत्तीस हजार इंटू पॉइंट बहत्तर लाख बत्तीस हजार into point one two, it will comes to eight six seven eight four zero, eight six seven eight four zero ये ऐसे करके यहां निकल के आ जाएगा, यानी कि ये वाला बी वाला इसका सही जवाब यहां पे निकल के आ जाता है। Is it okay? Yes sir, एकदम ओके, टनाटन, ठीक है, डन डन साहब डन। आगे बढ़ते हैं प्रभु। तो ये मेरा सेकंड पार्ट हो गया आसानी से। आगे पूछता time of supply, GST liability of DEPL for the month of March. अच्छा, जनवरी के बाद अब मार्च की बात वो आपसे पूछ रहा है कि मार्च में क्या सीन रहेगा। तो ये भी मेरा जो बाबा की बूटी है बॉक्स नंबर सिक्स से ही है, जहां पर मुझे अपनी कंप्यूटेशन करके चलनी है, ये भी मेरा उसी से संबंधित यहां पर आ रहा है, ठीक है। तो मार्च के महीने में एक तो जो डिस्काउंट था साहिब वो यहां पर रिकवर किया गया था, डिस्काउंट रिकवर कह सकते हो या आप उसे लेट फी, क्योंकि एक तरह से पेनल्टी ही लगा दी कि आपने टाइम से पेमेंट नहीं किया, तो जो बेनिफिट हम आपको शुरू में दे गए थे वो बेनिफिट हम आपसे रिकवर कर लेंगे। तो एक लाख अट्ठाईस हजार तो मेरा वो यहां पर आकर बन जाता है। एंड uh, उसके बाद फिर क्या जी, अब फिर यहां पर निकलेगा आपका इंटरेस्ट निकाला जाएगा at the rate of one percent per month. Month कितने हो गए, पेमेंट दिया है उन्होंने मार्च के महीने में, तो एक जनवरी को ये डील हुई थी, तो एक जनवरी, फरवरी और March, sir part of the month भी पूरा महीना काउंट किया जाएगा। तो यहां पर यह बात आएगी आपकी निकल के तीन महीने का, तीन महीने का निकल के आएगा। और कौन सी वैल्यू पे निकलेगा, वो कह रहा था यहां पर कि जो आपके टोटल ड्यूज बनते हैं ना भाई साहब, कहां गया, जो आपके टोटल ड्यूज बनते थे ना भाई साहब, ये उन पे निकलेगा। Total amount dues exclusive of taxes inclusive of discount. तो अमाउंट कितना बनता है टोटल ड्यू, तो मैं यहां से देख के चलूं, हाँ जी देख के चलो, तो यहां से मेरा जो बनेगा भाई साहब टोटल ड्यू अमाउंट, टोटल ड्यू अमाउंट भाई 64 बनता था, जिसमें से एक अट्ठाईस आपका घट गया था, लेकिन अब मैं उसे जोड़ दूंगा, अब मैं उसे रिकवर करूंगा तो वो मेरा यहां पे आ जाएगा, ठीक है। और क्या, तो फाइनली वही 64 का 64 आ गया जी, ठीक है जी। और क्या, और प्लस चार अस्सी मेरा एक ड्यू बनता था, एक लाख साठ हजार ये ड्यू बनता था, और, और क्या जी, और, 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 और कुछ, और कुछ, और कुछ, और कुछ, और तो कुछ नहीं है साहब, मैं यही था। एक अट्ठाईस डिस्काउंट का ले लिया और चार अस्सी ये हो गया, एक साठ सब्सिडी, सब्सिडी कस्टमर से थोड़ा ना आएगी यार, सब्सिडी कस्टमर से नहीं आएगी, सब्सिडी तो, सब्सिडी तो भाई साहब उससे होल्डिंग से मिली थी, जो कस्टमर से लेना बनता था उसकी बात कर रहे हैं। कितना बन गया जी ये, 64 lakh plus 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 चार अस्सी plus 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 एक लाख साठ हजार, सत्तर लाख चालीस हजार, ये आपका टोटल ड्यू बनता है, ये आपका टोटल ड्यू बनता है जिसमें टैक्स शामिल नहीं है, और जो डिस्काउंट रिकवर करना था वो भी मैंने ऐड यहां पे एड बैक कर दिया है। तो ये अमाउंट उससे बनता था जिसके ऊपर आपकी ब्याज की कैलकुलेशन होनी चाहिए। तो सत्तर लाख चालीस हजार into one divide by hundred into three months, तो कितना आया मालिक, इंटू पॉइंट जीरो थ्री, दो लाख ग्यारह हजार दो सौ, दो लाख ग्यारह हजार दो सौ रुपए आपके निकल के आ रहे हैं। अब यहां पर आकर वो कह रहा है भाई साहब कि ये और ये, तो टोटल आपको जो एडिशन मिलने वाला है वो कितना हो गया, प्लस एक लाख अट्ठाईस हजार, तो three three nine two hundred आपको जो लेना बनता था उसके अतिरिक्त ये मिलेगा। डिस्काउंट रिकवरी इतनी हो गई बाद में चलकर, और आपका ये हो गया। अच्छा, अब मुझे बताइए, as per the provision of valuation, वापस अपने लॉ में लौट के चलिएगा, इंटरेस्ट और पेनल्टी जो होते हैं लाइबल टू जीएसटी होते हैं, यस सर, ये लाइबल टू जीएसटी होते हैं, इनको ऐड किया जाता है। इडियट्स के अंदर जो एक आई आता है वो इंटरेस्ट और पेनल्टी की बात करके चलता कि उसको भी भाई साहब ऐड किया जाता है, ठीक बात है। लेकिन मजे की बात ये कि कस्टमर ने फुल एंड फाइनल यही पेमेंट किया, फुल एंड फाइनल। वो कह रहा कि भाई साहब हमने इसके over and above GST recover नहीं हुआ, साफ बोला गया था क्वेश्चन के अंदर, साफ बोला गया था कि इसके ओवर एंड अबव उसने जीएसटी का पेमेंट हमको नहीं किया है। तो अब यही है, यही जो भी है यही मानना पड़ेगा। तो यहां पर आता है आपका रूल नंबर 35 आपका आता है कि अगर ऐसा कुछ मामला बनता है जहां पर आपको अलग से जीएसटी रिकवर नहीं हुआ तो जो भी आपको मिला है उसे ही इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी यहां पर माना जाता है। तो अगर मैं इसको इंक्लूसिव ऑफ जीएसटी मान के चलता हूं तो मेरा जीएसटी यहां पर मालिक कितना निकल कर आएगा, क्या आप बता सकते हैं? <clears throat> हाँ सर, हम बता सकते हैं। Three three nine two hundred into twelve divide by hundred and twelve, इसी में शामिल मान लिया जाएगा। तो three three nine two hundred into twelve divided by एक सौ बारह, छत्तीस हजार तीन सौ बयालीस पॉइंट पचासी, thirty six three four two point eight five, round off करेंगे तो तैतालीस हो जाएगा, छत्तीस तीन सौ तैतालीस, छत्तीस तीन सौ तैतालीस first is the right answer यहां पर आकर ये अपना हो जाता है। बाबू मेरे बताइएगा बात समझ में आई या नहीं आई? I am waiting for a reply. क्या वाकई में किसी बड़े क्वेश्चन को सॉल्व करना कोई बड़ा काम है? नहीं, बशर्ते कि आपकी अप्रोच टुवर्ड्स द क्वेश्चन सही होनी चाहिए। That's it. पहले क्वेश्चन पूरा समझ में आ जाए, समराइज करो, उसके बाद तो आप जो मर्जी करो। अगला पॉइंट डाल दिया इन्होंने यहां पर आकर <coughs> टाइम ऑफ सप्लाई का। अच्छा एक बात और बताइएगा, आ, ये जो रेट लिया आपने कौन सा लिया? ये आपको कंफ्यूजन हो सकती है, रेट बारह परसेंट का आएगा या रेट अठारह परसेंट का आएगा? सर ये जो एडिशनल अमाउंट की रिकवरी हुई है ये कोई इंडिपेंडेंट या कोई अलग से कोई सप्लाई नहीं की गई है। ये मेरा जो ओरिजिनल बनता था ना, ये जो मेरा ओरिजिनल बनता था, जो ओरिजिनल गुड्स की सप्लाई थी, ये उसी का अंश है, उसी का पार्ट है। सो अकॉर्डिंगली वही वाला जीएसटी रेट लगाया जाएगा जो मेरी ओरिजिनल सप्लाई के ऊपर लगाया गया था। Right? Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. ठीक है मालिक, चलूं आगे? हाँ जी चलो सर आगे चलो। तो मालिक बढ़ जाते हैं आगे की तरफ, और आगे क्या बोलता है भला इसमें आके वो देखो जरा। Sir ji machine supply in जनवरी में पंद्रह जनवरी तक पता चल गया होगा कि पेमेंट नहीं आया, सो इंटरेस्ट कंपोनेंट क्यों नहीं लिया जाएगा? बाबू मेरे यहां पर जो आपने क्वेश्चन पूछा ना अर्पणा, ये हम इनवॉइस तो एक जनवरी को दे चुके थे ना, जब इनवॉइस एक जनवरी को दे चुके थे हम लोग, तो वो मेरा जीएसटी आर वन में भी अकॉर्डिंगली ही जाएगा और मेरी उस महीने की लायबिलिटी अकॉर्डिंगली ही जाएगी। ठीक है। दूसरी बात ये कि जो मेरा टाइम ऑफ सप्लाई निकलता है, मैं वहीं पर आपको लाना चाह रहा हूं। टाइम ऑफ सप्लाई पर मेरा अगला क्वेश्चन बेस्ड है। याद करो गुड्स की सप्लाई तो सेक्शन नंबर बारह लगता है, और बारह के अंदर एक रेजिडुअरी पॉइंट दिया हुआ है कि अगर आपको कोई भी, मैंने बड़े शानदार तरीके से आपको पॉइंट बताया था ये कि वैसे तो नॉर्मली कि भाई इनवॉइस पेमेंट वगैरह सब देख के चलते हैं, लेकिन सेक्शन नंबर बारह के अंदर ये <coughs> बताया जाता है आपको कि अगर आपको कुछ एडिशनल अमाउंट की प्राप्ति होती है, इंटरेस्ट, लेट फी वगैरह, तो उसका टाइम ऑफ सप्लाई तब लेके चलते हैं जब वो आपको यहां पर रिसीव्ड हो जाता है। इसलिए जनवरी में नहीं देख सकते थे इंटरेस्ट की बात हम, इसे अगर मान लो इसमें से ये इंटरेस्ट का और ये डिस्काउंट की रिकवरी एक रुपए की ना होती, अगर नहीं होती तो हमारी कोई जीएसटी की लायबिलिटी नहीं बनती। जब ये मिलेगा, जब मिलेगा, जितना मिलेगा उस पर उसका अकॉर्डिंगली टाइम ऑफ सप्लाई निकाला जाता है। तो चूंकि मार्च के महीने में आपको मिला है तो मार्च के महीने में ही इसका टाइम ऑफ सप्लाई निकलेगा और उसी महीने की लायबिलिटी में काउंट किया जाएगा। आई होप आपको बात समझ में आ गई होगी। Sir it is assumed that subsidy already reduced. नहीं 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 नहीं, ऐसे कैसे, ऐसे नहीं मानेंगे। चौसठ लाख जो आपका है sir, it is assumed that, बाबू ना ये एज्यूम करने की जरूरत ही नहीं आएगी। चौसठ लाख मैं कस्टमर से मांग रहा हूं, तो कस्टमर से जो मांग रहा हूं तो ऑब्वियस सी बात है मैं सब्सिडी वाला अमाउंट उससे नहीं मांगूँगा ना। हमें यह नहीं बताया कि मशीन का प्राइस चौसठ लाख है, वो कह रहा है चौसठ लाख में उसको दिए हमने, तो उससे आना है चौसठ लाख मेरे पास, तीन बीस वहां से आ गया, वैसे करके, ठीक है। आगे बोलते हैं यहां पर आकर, तो भाई ये आपका सप्लाई पूछता है, supply of machine and supply of installation and commissioning services is, कौन सी सप्लाई है सर? ये कंपोजिट सप्लाई थी जो चार अस्सी और एक साठ था, और इसका जो टाइम ऑफ सप्लाई निकल के आएगा वो कब का निकल के आएगा साहब? साहब वो निकल के आएगा जब ये रिसीव हो जाते हैं तब का निकल के आएगा इकतीस मार्च। तो उसका पहला जो आंसर है वो यहां पर सही करवा दिया जाता है। Is it okay? Yes sir. आगे चलो बाबू। If the grant of rupees three lakh twenty thousand received by Dumdum had been received from central government instead of its holding company Dharam Limited. अगर ये तीन बीस मिलता, कहां से मिलता सर जी? अगर ये तीन बीस आपको मिलता <clears throat> इनसे मिलता, क्या बोलते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट से मिलता, तो आपका आंसर क्या होता? तो सर ये तीन बीस जो हमने ऐड कर दिया है, फिर ये ऐड नहीं होता क्योंकि गवर्नमेंट सब्सिडी को एक्सक्लूड किया जाता है। तो जो बहत्तर लाख बत्तीस हजार आ रहा था, जो मेरा बहत्तर लाख बत्तीस हजार यहां पर आ रहा था ना मालिक, उसमें से ये तीन बीस मेरा रिड्यूस हो जाता और क्या बचता? बहत्तर लाख बत्तीस हजार में से तीन लाख बीस हजार मेरा रिड्यूस हो जाता और ये बचता six nine one two zero zero zero, ये बचता। और इसके ऊपर हम निकालते अपना बारह परसेंट यहां पे निकाल देते तो आठ उनतीस चार सौ चालीस ये वाला आंसर आपका निकल के आ जाता। तो आखिरी क्वेश्चन तो बिल्कुल कतई आसान था my dear, am I right? प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। है राधे, ठीक है? हाँ सर एकदम ठीक बात है, कोनो दिक्कत वाली बात नहीं है। यस सर, एकदम ठीक, एकदम ठीक, एकदम ठीक, एकदम ठीक। Done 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 done. Sir fourth question पूरा पढ़िए ना प्लीज। अच्छा फोर्थ क्वेश्चन पूरा पढ़ें। हम्म, supply of machinery and supply of installation commissioning services is composite supply यार। Time of supply of interest received by Dumdum and cash discount recovered on account of delayed payment consideration is, Supply machine time of supply तो पूछ रहा है ना, तो ठीक तो है। टाइम ऑफ सप्लाई इज 31 मार्च, जब वो रिसीव हुआ पैसा, पैसा कब रिसीव हुआ था देखो ना आपको, उसने कहा कि भैया जो पैसा है वो आपका कंसिडरेशन जो पेड किया है 31 मार्च को पे किया है, तो जब कंसिडरेशन 31 मार्च को आया है तो टाइम ऑफ सप्लाई जो है, जो एडिशनल अमाउंट था भाई साहब, एडिशनल भूल गए क्या, रेजिडुअरी पॉइंट, आखिरी पॉइंट दे रखा सेक्शन 12 के अंदर टाइम ऑफ सप्लाई, उसके अंदर बोलता है कि जब पैसा रिसीव होगा तब उसका टाइम ऑफ सप्लाई निकाल कर चलते हैं। राधे ठीक है, यस सर, कतई जहर, दैट्स ग्रेट माय डियर। और अब हम बढ़ते हैं आगे की तरफ। <clears throat> तो मुझे बताइए, क्वेश्चन दिखने में कठिन है, अदरवाइज क्वेश्चन वाकई में कठिन है क्या? बताओ ना मालिक। समय जरूर लग रहा है मुझे समझाने में, अप्रोच बताने में, लेकिन क्वेश्चन को टुकड़ों में बांटो यार। मैंने बस अभी तक आपको डेढ़ घंटे में तीन चीज समझाने का प्रयास किया है। नंबर एक, पहले क्वेश्चन को समराइज करो, फिर उसके करस्पॉन्डिंग लॉ को रिकॉल करो, लिखना है तो डिस्क्रिप्टिव तो लिखो, और फिर इसको कंक्लूड कर दीजिए बड़ा आसान तरीके से। आगे बढ़ते हैं प्रभु। क्वेश्चन नंबर तीन आपका यहां पर आ रहा है। वैसे आरटीपी बहुत शानदार बनाई है, मतलब मजा आता है पढ़ने के बाद में, लगता है कि यहां फाइनल वाले बच्चों से बात की जा रही है। Shri Ram Seva Trust is a charitable institution. अच्छा, ट्रस्ट की बात कर रहे हो तो मैं लिख दूं भैया, पहले समरी बनाओ। ये है श्री राम सेवा ट्रस्ट है, एक ट्रस्ट है, ओके। अंडर सेक्शन 12 डबल ए मान्यता प्राप्त है इनकम टैक्स से। It has organized a skill development program relating to the persons over the age of 65. अच्छा जी, इनका काम है स्किल को डेवलप करना और बुजुर्ग लोग जो ओल्ड एज हैं उनके, और residing in well planned city, ओए होए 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 होए, जो शहर में रहने वाले जो ओल्ड एज पर्सन हैं उनके लिए बात कर रहा, ग्रामीणों की बात नहीं कर रहा, ग्रामीण बुजुर्गों की बात नहीं कर रहा, शहरी बुजुर्गों के टैलेंट को बाहर लाने की बात कर रहे हैं। In the month of April, ये घटनाक्रम जो दिया गया है वो अप्रैल मंथ का दिया गया है। It is has received following amount under the programme. क्या क्या मिला है? एक ये मिला है, सब्सक्रिप्शन मिला है, स्पॉन्सरशिप मिला है, consideration of supply of goods मिला है। Besides the trust has received the donation. अच्छा, इसके अलावा <coughs> दो लाख का डोनेशन भी मिला है। हनुमान अकाउंटेंट ऑफ, हाय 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 हाय, जय श्री राम, यहां से उठाया है question. Hanuman accountant of Shri Ram Seva Trust is not able to determine the liability of the above amount received, seeks your expertise in the same. Determine आपको करके बताना, बस आपसे पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है? टैक्सेबल वैल्यू आपसे पूछी गई है। तो क्या आप इस पूरे क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे? सर ये तो आपके फैक्ट्स यहां पर आ गए हैं और फैक्ट्स के बाद इश्यू भी आपको दे दिया है कि आपको बताना है कि टैक्सेबल वैल्यू यहां पर क्या रहेगी।
तो मैं इसकी अब लीगल पोजीशन चेक करता हूं। सबसे पहले आकर पहली बात मुझे बताइए, श्रीराम सेवा ट्रस्ट सप्लायर हैं, क्या ये जो काम कर रहे हैं ये सप्लाई ऑफ सर्विस कर रहे हैं, सप्लाई ऑफ गुड्स? सर कुछ सर्विसेज भी हैं और कुछ गुड्स भी हैं, दोनों में डील कर रहे हैं। क्या जितने भी आइटम्स में डील कर रहे हैं क्या वो घटना एक सप्लाई है? सप्लाई के लिए तीन चीजें चाहिए होती हैं, ए बी सी की हमें जरूरत पड़ती है सर। इंट्रा है या इंटर, उसके बारे में लॉ क्वेश्चन साइलेंट है, कुछ नहीं बोल रहा। टैक्सेबल पर्सन अगर बना तो कौन बनेगा? सर अगर टैक्सेबल पर्सन बना तो ऑब्वियस सी बात है और यही बनेगा सर, ट्रस्टी बनेगा, क्योंकि आरसी में कोई चक्कर पड़ता नहीं है। सर कोई एग्जम्पशन है? हाँ एग्जम्पशन है। एग्जम्पशन में आती है आपकी कि चैरिटेबल एक्टिविटीज में चार एक्टिविटी आती हैं, जिसमें कि जो व्यक्ति गए काम से, मतलब कोई मरणासन्न अवस्था में है या कोई और मरने वाले हैं, एचआईवी इन्फेक्टेड हैं, तो उनकी देखभाल, केयर, काउंसलिंग करना, वो सब आता है। एंड यहां पर जो भी आपके अनेकों अनेकों प्रकार के धर्म को बढ़ावा देने वाले काम हैं वो आते हैं, योगा कैंप्स वगैरह आ जाते हैं और अलग अलग प्रकार के अभियान चलते हैं वो आ जाते हैं। साथ में शब्द तुम कहाँ चली गई, चोट खाए हुए जो व्यक्ति होते हैं वो भी यहाँ पर आ जाते हैं, सब आ जाते हैं। और टैलेंट को बाहर लाने के लिए अनाथ बच्चों का और चोट खाए हुए का और ग्रामीण बुजुर्गों का जो टैलेंट है उसे बाहर लाने के लिए भी वो एग्जम्पशन है। लेकिन मुझे नहीं दिखता कि यहां पर कोई किसी प्रकार की एग्जम्पशन है। लॉ मैंने लिख दिया, जरा बात करते हैं। यहां पर ये आपकी जो घटना दिखाई दे रही है ना मालिक, पहली वाली ये आपकी सर्विस है, ठीक बात है, ये यहां पर ये सर्विस आ गई। ये जो है आपका, ये भी आपकी एक सर्विस ही है और ये आपका यहां पर गुड्स निकल के आ रहा है और एक और है आगे, ये सर्विस है, ओके ठीक है, सप्लाई भी है, सारे काम है, ओके ओके। और ये एग्जम्पशन में निकलेगा क्या बाहर? नहीं, सब्सक्रिप्शन फी है, ये चैरिटेबल एक्टिविटी में कहीं भी नहीं आ रहा है, इसका मतलब इस घटना के ऊपर जीएसटी आपका लगा दिया जाएगा। लॉ मेरे सामने है, फैक्ट्स मेरे सामने है। दूसरा एलिमेंट स्पॉन्सरशिप फी, सब कुछ ओके है, सर्विस भी है, सप्लाई भी है, इंट्रा इंटर भी निकल के आएगा, लेकिन कोई एग्जम्पशन नहीं क्योंकि चैरिटेबल एक्टिविटी में फॉलो नहीं करता है, इसलिए यह भी अपना जीएसटी के दायरे में आएगा। Consideration of supply of goods, इसमें भी कोई एग्जम्पशन नहीं है, ये भी आपका जीएसटी के दायरे में आएगा my dear, ठीक है जी। उसके बाद में beside the trust has received a donation, तो डोनेशन के संबंध में अभी लेटेस्ट एक सर्कुलर आया है और मैंने अपने रिवीजन वीडियोस में बताया है, क्लास में भी करवाया था, जिसमें वो था ना कि भाई डोनेशन देते हैं और लिखवा देते हैं, नेम प्लेट लगवाते हैं in the memory of so and so, या उनकी याद में, या इसके लिए लोग डोनेशन देते हैं और कुछ नेम प्लेट वगैरह लगवा देते हैं। तो ये जो घटना होती है यहां पर चूंकि कोई कमर्शियल गेन नहीं होता, डोनेशन दिया लेकिन बदले में ट्रस्ट ने आपके लिए कुछ भी नहीं किया, नो एक्टिविटी एट ऑल, इसलिए यहां पर कोई किसी प्रकार की सप्लाई ऑफ गुड्स या सप्लाई ऑफ सर्विस नहीं बन पाती है, इसलिए आपका टैक्सेबल कैटेगरी में नहीं आएगा। सो फाइनली आपका ये तीनों के तीनों चीजें टैक्सेबल कैटेगरी में आ जाएंगी और आपका फाइनल आंसर चार लाख पचास हजार रुपए निकलकर आ जाएगा।
बाहर से सख्त अंदर से नरम, ये क्या है? ठीक है जी, तो ये आ गया जी यहां पर आकर चार लाख पचास हजार। तो ये आसान क्वेश्चन था my dear, है ना, क्वेश्चन आसान था जी। और इसमें जो मजे की बात ये थी, बस जिसका आकर्षण था क्वेश्चन का वो ये वाला था कि जो डोनेशंस हैं ये आपके सप्लाई में नहीं आते हैं, बस इस क्वेश्चन का आकर्षण ये था, बाकी क्वेश्चन आपका आसान था। उसके बाद में आते हैं क्वेश्चन नंबर चार की तरफ हम मूव कर रहे हैं। आप क्वेश्चंस थोड़े छोटे कर दिए हैं इन्होंने, क्योंकि बड़े-बड़े क्वेश्चन से इनको भी अब डर लगना शुरू हो गया है। ओके सर, यूट्यूब में आएगा ये वीडियो? रोहित ऐसा क्यों पूछ रहे हो तुम? हम्म? Happy Singh is the lawful owner of residential house. एक है हैप्पी सिंह, और आपको भी लाइफ में हैप्पी रहना चाहिए। हैप्पी है और इनके पास एक बिल्डिंग है, शानदार वाली बिल्डिंग है, ऐसे वाली बिल्डिंग है, ठीक है, ये बिल्डिंग है। Lawful owner of residential house situated in Chandigarh. अच्छा ठीक है जी, ये कहां के रहने वाले हैं भाई साहब? चंडीगढ़। क्वेश्चन को लिख लो यार, अभी दिमाग मत लगाओ क्या होगा क्या नहीं होगा। द प्रॉपर्टी हैज फोर फ्लोर्स, एक दो तीन चार, तो एक दो तीन और चार फ्लोर है प्रॉपर्टी में, ठीक है जी। First and second floor are self occupied, okay, पहला और जो दूसरा है ये आपका यहां पर कर दिया गया है, सेल्फ ऑक्यूपाई कर रखा है, ठीक है। And third and fourth floor has been let out for residential purpose, okay, residential property थी ये, हाँ, और रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी और रेजिडेंशियल पर्पज के लिए ही किराए पर दी गई है। Very good, okay. Ratanjot Singh who is a tenant on third floor, एक थर्ड फ्लोर का एक टेनेंट था, किराएदार था, क्या गुल खिला दी उसने, क्या कांड कर दिया। Has surrendered his tenancy right, जो पगड़ी होती है टेनेंसी राइट होता है, मैं आपको बता दूं एक टेनेंसी प्रीमियम होता है, और मैंने आपको बताया था टेनेंसी प्रीमियम इज नथिंग। कुछ स्टेट के अंदर ऐसा होता है जहां पर टेनेंसी प्रीमियम जैसी बातें की जाती हैं, पगड़ी दी जाती है, वो रिफंडेबल नहीं होती है। जैसे मान के चलो महाराष्ट्र के अंदर कोई दो करोड़ की प्रॉपर्टी है, ठीक है, उसका सीन कैसे बनता है, उसमें ऐसे बोलते हैं कि भाई एक काम करो, आप हमें एक करोड़ रुपए तो प्रीमियम दे दो एडवांस में शुरू में ही, और पचास हजार पर मंथ आप हमें किराया दे दीजिए, रेंट दे दो। लेकिन ऐसी ही प्रॉपर्टी अगर मान लो यूपी के अंदर है जहां पर पगड़ी सिस्टम नहीं चलता है, तो अगर इसकी भी प्रॉपर्टी की कीमत दो लाख रुपए है तो यहां ऐसा कुछ नहीं होता, यहां किराया ही बढ़ के होता है। ये मान लीजिए किराया आ जाएगा एक लाख पर मंथ आपका निकल के आ जाएगा। तो ऐसे करके वहां पर बातें की जाती हैं। तो ये जो एक करोड़ होता है ये बेसिकली इसका जो नेचर वो एक प्रकार से एडवांस रेंट की तरह होता है, इससे ज्यादा ये कुछ भी नहीं होता my dear. Tenancy premium सिर्फ एक प्रकार का एडवांस रेंट होता है, ये कोई सिक्योरिटी नहीं है। मैं आपको फिर से बता दूं, सिक्योरिटी होती तो कंसिडरेशन का हिस्सा ना बनती, जीएसटी नहीं लगाया जाता। ये सिर्फ एक प्रकार से आपके एडवांस रेंट इन नेचर होती है, ठीक है जी। तो has surrendered his tenancy right to Parminder, इन्होंने अपना जो टेनेंसी राइट था, किराएदारी थी, वो परमिंदर जी को ट्रांसफर कर दी और वो भी 5 लाख रुपए में इन्होंने आगे ट्रांसफर कर दी है मालिक, ठीक है sir ji. On first June Parminder Singh paid the applicable stamp duty and registration charges on transfer of tenancy right. Moreover Parminder Singh will pay a monthly rent of पचास हजार टू हैप्पी सिंह। और अब मतलब किराएदारी चेंज हो गई, अब पचास हजार रुपए का ये पेमेंट यहां पे रेंट का करके चलेंगे। पांच लाख रुपए का टेनेंसी राइट हो गया और पचास हजार रुपए का ये, ये हो गया। बिल्डिंग है रेजिडेंशियल पर्पस के लिए। मुझे एक बात बताओ यार, रेजिडेंशियल ड्वेलिंग यूज फॉर, अच्छा लिंकेज करके देखें, करके देख लो सर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहां पर जिसकी बात कर रहे हैं वो क्या है, वो एक सर्विस है। लीगल पोजीशन पे आ रहा हूं। नंबर दो, सर्विस है वो एक रेंटिंग ऑफ रेजिडेंशियल अकोमोडेशन, तो एक ये सर्विस है। क्या ये घटना एक सप्लाई है? यस, एक्टिविटी भी है, बिजनेस भी और कंसीडरेशन भी साथ में आ रहा है, सप्लाई तो है। इंट्रा है या इंटर है? तो पंजाब की बात चल रही है तो इंट्रा ही है। और टैक्सेबल पर्सन कौन बनेगा उसकी बात आगे, लेकिन my dear ये आपका एग्जेम्प्ट हो जाएगा, क्योंकि यहां पर, यहां पर जो है आपका मैं बता दूं, renting of residential dwelling, renting of residential dwelling used as residence जो होता है वो आपका एग्जेम्प्ट होता है। और जब चीज एग्जेम्प्ट होगी तो चाहे आपका एडवांस रेंट वो पांच लाख रुपए हो, चाहे रेगुलर रेंट पचास हजार हो, वो सारा का सारा एग्जेम्प्ट ही किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन के अंदर no GST at all, no GST at all, ना तो पांच लाख रुपए पर जीएसटी आएगा और ना ही पचास हजार के ऊपर जीएसटी आएगा। लेकिन यहां आरटीपी के अंदर क्वेश्चन का आंसर गलत दे रखा है। यहां पर बोलते हैं साहब की इन्होंने सही जवाब कौन सा दे रखा है, मुझे देखना पड़ेगा एक बार, मतलब इनके मुताबिक सही क्या है। वैसे मैं बता दूं सही कोई सा भी नहीं है। हैप्पी सिंह इतने पर देंगे, रतनजोत इतने पर देंगे, हैप्पी सिंह इतने पर देंगे, रतनजोत इतने पर देंगे, हैप्पी सिंह इतने, कोई किसी पे नहीं देगा। नो जीएसटी एट ऑल। अब मुझे नहीं पता इसका कौन सा आंसर ठीक कर रखा है, अगर मैं देखूं तो बता सकता हूं वैसे आपको मैं। चौथे का कौन सा ठीक दिया है आंसर करके, फोर्थ का इन्होंने सही बोला है बी, फोर्थ का इन्होंने बी बोला है। हैप्पी सिंह रतनजोत पांच लाख पे कतई नहीं जाएगा, बिल्कुल नहीं जाएगा। रेजिडेंशियल ड्वेलिंग के लिए है, साफ लिखा है सर्कुलर के अंदर। हां, अगर एक कमर्शियल प्रॉपर्टी के लिए होता तो पक्का जाता, पांच लाख पे भी जाता, पचास हजार पे भी जाता, पर रेजिडेंशियल पर्पज के लिए इस्तेमाल की जा रही है, साफ तौर पे लिखा है कि रेजिडेंशियल पर्पज के लिए इस्तेमाल की जा रही है, let out for residential purpose, residential property है, रेजिडेंशियल हाउस है, रेजिडेंशियल पर्पज के दी जा रही है, वैसा कोई जीएसटी नहीं लगाया जाएगा। तो यहां आरटीपी के अंदर, अंदर ये रॉन्ग आंसर है, ये आंसर यहां पर रॉन्ग है। Is it okay? Yes sir. आगे बढ़िए।
और इसका जो सही जवाब है वो आपका ये रहा, सही जवाब आपका ये रहा। सर हमें क्या करके आना है? सही करके आना और क्या करके आना है? ये थोड़ा मैं तुमसे कह दूंगा भाई साहब चलो जो आरटीपी कह रही उसी कर देना, मैं नहीं कर सकता यहां पे, क्योंकि ये अपरेंटली स्ट्रेट फॉरवर्ड गलत है भाई साहब। यहां कोई विचारों की बात नहीं है, ये लॉ पढ़ रहे हैं आप, विचारों की बात नहीं कि भाई मेरे विचार में है और ये उसके विचार, विचार क्या होता है, सर्कुलर आया हुआ है, क्लियर कट है भाई साहब, गलत मतलब गलत है, स्ट्रेट फॉरवर्ड गलत है, स्ट्रेट फॉरवर्ड। यस सर। आइए एक और शानदार क्वेश्चन लीजिए, मिस्टर काला। ये पहले भी आरटीपी का हिस्सा बन चुका है, काला वाला क्वेश्चन। हालांकि क्वेश्चन को समराइज करने की जरूरत नहीं क्योंकि ये क्वेश्चन अपने आप में ही बड़ा समराइज्ड वे में दिया हुआ है। पढ़ लेते हैं। मिस्टर काला, मिस्टर काला, sir why we assume, Aanchal पूछती हैं sir why we assume GST is included when interest received. सुनो आंचल, हमारी बात सुनिए। मैंने यहां पर जो क्वेश्चन था, मैं वापस क्वेश्चन पे लौट के आ रहा हूं। मैंने इस क्वेश्चन के अंदर मैंने नहीं कहा था कि इसमें जीएसटी शामिल है, ऐसा मैंने नहीं कहा था। मैं आपको दिखाता हूं कहां गया वो क्वेश्चन, पिछले क्वेश्चन की बात कर रहे हैं आप। जबकि क्वेश्चन में लिखा था कि ओवर एंड अबव जीएसटी का पेमेंट नहीं किया गया। आंचल, अगर लिखा होता कि ओवर एंड अबव जीएसटी दिया गया है तो मैं उसको वैसे लेके चलता। अच्छा एक छोटी सी बात बताओ, क्योंकि इसमें अक्सर बच्चों की क्वेरी रहती है। मान लीजिए सर मेरी फीस दस हजार, ठीक है, और ये अट्ठारह सौ का जीएसटी है, ग्यारह हजार आठ सौ टोटल यहां पर अमाउंट बनता है। अब आंचल तुमने पैसा दिया ग्यारह हजार आठ सौ, दूसरा बच्चा कहता मैं ना दूंगा जीएसटी वाला अमाउंट, मैं तो दस हजार दूंगा। तीसरा कह रहा भाई साहब डिस्काउंट दे दो मुझे कुछ, मेरे पास तो मात्र आठ ही हजार हैं। अब क्या होगा, आप मेरा जीएसटी यहां पर कैसे कैलकुलेट करोगे? एक वो बच्चा है जिसने जीएसटी भी मुझे दिया, एक वो है जो ये कहता है जीएसटी वाला पैसा नहीं दूंगा, और एक वो है कि मैं तो जो प्रिंसिपल अमाउंट है उसमें भी पूरा नहीं दूंगा। तो मैं तीनों के लिए एक ही बात करूंगा, ठीक है, यहां से यह है ना, मुझे जीएसटी निकालना तो कोई बात नहीं, ग्यारह हजार आठ सौ into eighteen divide by one eighteen आ जाएगा अठारह सौ रुपए। यहां पे भी वही लगाऊंगा दूसरे वाले में सेम फॉर्मूला, टेन थाउजेंड, जो भी whatever we received, whatever we received from the customer वो इंक्लूसिव जीएसटी होता है। यहां पर निकालूंगा इंटू एटीन डिवाइड बाई वन एटीन, अगले वाले में आठ हजार दिया बच्चे ने, इसमें भी निकाल दूंगा कि eight thousand into eighteen divide by one eighteen. तो जैसा मुझे क्वेश्चन करने को बोलेगा मैं वैसा ही करके चलूंगा। रूल थर्टी फाइव तो इतना बताता था कि नॉर्मली, नॉर्मली ऐसा होता है कि इंटरेस्ट के केस में ऐसे कलेश आते हैं। मान लो अगर यही आपका यहां पर इंटरेस्ट होता, मान लो अगर यही आपका इंटरेस्ट होता और ये इंटरेस्ट के ऊपर का जीएसटी होता, सामने वाला बंदा कहता है कि भाई साहब मैं आपको पूरा पैसा दूंगा विद, विद जीएसटी दूंगा, तो ठीक है मेरा अट्ठारह सौ रुपए का जीएसटी आ जाता। वो कह रहा जीएसटी वाला पैसा नहीं दूंगा, मध्य मेरा ये आ जाएगा। वो कह रहा मैं इंटरेस्ट भी पूरा नहीं दूंगा, मैं कहा ठीक है जो दे रहा वो दे दे, that's it, is it okay? I hope बात समझ में आ गई होगी। <coughs> हाँ sir, surrender of right is a supply. Yes, surrender of right is a supply for a consideration है। उनके पास जो राइट था वो सरेंडर कर दिया था, तो एक्टिविटी है, डू समथिंग, कुछ भी करो वो एक्टिविटी होती है, ठीक है। और कंसीडरेशन भी आ रहा 5 लाख, सप्लाई तो बन जाएगी लेकिन एग्जम्प्टेड है, पांचवें गेट से बाहर निकाल दिया जाएगा, एग्जम्पशन वाले बॉक्स से बाहर निकाल दिया जाएगा। एग्जम्प्ट है ना बाबू। विशाल पूछते हैं सर वो सप्लाई है तो फिर एग्जम्पशन में क्यों? अगर यही मान लीजिए प्रॉपर्टी आपकी कमर्शियल होती या रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी कमर्शियल पर्पस के लिए दी हुई होती तो मैं टैक्सेबल करता सबको, 5 लाख को भी टैक्सेबल करता मेरे बच्चा मेरे लाल, और 50,000 को भी टैक्सेबल करता। पर one of the exemption given in a law like residential dwelling use for residence, तो फिर वहां पर एग्जम्पशन दे दी जाती है। तो वहां पर आकर मेरा रेगुलर रेंट हो या एडवांस रेंट हो, वो दोनों के दोनों आपके एग्जम्पशन के दायरे में चले जाते हैं। राइट मेरे बच्चा? हाँ सर जी। और, और मिस्टेक है आरटीपी में? यस, और भी दो जगह मिस्टेक है आरटीपी के अंदर, मैं आपको बताऊंगा मालिक, ठीक है। चलूं आगे मैं, प्लीज मुझे इशारा दीजिए ताकि मैं आगे बढ़ जाऊं। यस सर, हम बात करते हैं, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन की बात करते हैं यहां पर आकर। काला शकाला, अरे काले हैं दिल वाले, काला शकाला। Mister Kala proprietor of a Kala associate registered, अच्छा रजिस्टर्ड है ये, <coughs> registered under GST, which deals in sale purchase of second hand cars. अच्छा, during the current financial year he has affected, second hand में डील कर रहे हैं भाई साहब, ध्यान रखना, सेकंड हैंड में डील कर रहे हैं। ये पर्टिकुलर दिए हैं purchase price, sale purchase, sale purchase, sale purchase, sale purchase. Mister Kala purchase की है चौथी कार, चौथी कार के बारे में क्या बोलते हैं? फ्रॉम अनदर रजिस्टर्ड पर्सन, अच्छा, who charged GST of एक तीस and accordingly mister Kala has availed the ITC of the same. पूछ रहा लायबिलिटी बताइए। सुनो, सबसे पहले बात करते हैं फैक्ट्स तो समराइज्ड हैं ही अपने आप में, इसको और क्या समराइज करूं मैं, इसकी लीगल पोजीशन पर आ जाते हैं my dear, ठीक है। सबसे पहले बताओ यहां पर घटना जो हो रही है आउटवर्ड सप्लाई में क्या इन्वॉल्व है, गुड्स या सर्विस? बोल मेरे बच्चा, अरे बोल सर, क्लास बफरिंग कर रही है, इंटरनेट ठीक है कि पबजी मोड़ा दिया? इंटरनेट ठीक है कि पबजी मोड़ा दिया? बाबू 2 घंटे को होने को आए, लेकिन अभी तक मतलब मन नहीं कर रहा सच में ब्रेक ब्रेक लेने का, बड़ा मजा आ रहा है मुझे तो। काला शक काला। अब क्वेश्चन छोटे होते चले जाएंगे, जैसे आप आगे बढ़ते चलोगे क्वेश्चन छोटे छोटे होते चले जाएंगे। I think जितना समय इन 4 क्वेश्चन करने में लगा है, इतना क्वेश्चन 16 क्वेश्चन को बाकी को करने में नहीं लगेगा हमें, ठीक है।
अब यहां पर लीगल की बात करते हैं प्रभु, तो यहां पर जो हम बात करें, मेरा साथ दीजिए प्लीज। सर कार एक गुड्स है, जैसे गदर एक प्रेम कथा है वैसे ही कार एक गुड्स है, ठीक है। क्या ये जो काम कर रहा है बंदा, क्या ये सप्लाई है? हाँ सर, एबीसी टेस्ट पास है, एक्टिविटी भी है, बिजनेस भी और कंसीडरेशन भी है। लिंकेज करो भाई साहब, मौज आएंगी मौज। हाँ सर, ये सप्लाई भी बन जाएगा निश्चित तौर पर, सप्लाई है सर, इसका बिजनेस है, कार डीलर है ये। अगर कोई, अगर मान लीजिए कोई नॉर्मली व्यक्ति जो कार का डीलर ना होता, कार बेच दे अगर वो, तो फिर वो घटना आपकी सप्लाई नहीं बनेगी क्योंकि उसका बिजनेस में नहीं आता है जी। ठीक है, सप्लाई है, इंट्रा है या इंटर है, वैसी वाली कोई बात नहीं दी गई इन्होंने, वैसे कोई फैक्ट्स मुझे नहीं दिए हैं तो कोई बात नहीं, उसको मैं इग्नोर मारूंगा। टैक्सेबल पर्सन कौन बनेगा? अगर बनेगा, ऑब्वियस सी बात है, रजिस्टर्ड बंदा है, आरसीएम यहां लगता नहीं, तो जो कालाजी हैं ये कालाजी ही टैक्सेबल पर्सन बनेंगे। क्या कारों पर कोई एग्जम्पशन है? ना सर जी ना, कहीं कोई एग्जम्पशन वाली बात नहीं है, not at all. और उसके बाद में तो फाइनली इसके ऊपर जीएसटी लगा दिया जाएगा। जब जीएसटी लग जाएगा तो अब बताइए इसकी कंप्यूटेशन कैसे करी जाएगी। तो यहां पर सबसे बड़ा आकर्षण का केंद्र क्या है, आप हमें वो बताएंगे यहां पर आकर कि क्वेश्चन की टोन कहां है। इसमें खास बात है मालिक, पहचानो जरा उसे। हां सर, यहां जो मुद्दे की बात है वो ये है कि एक स्पेशल तरीका हमें दिया जाता है। हमें यहां पर एक स्पेशल तरीका दिया जाता है। क्या तरीका है स्पेशल? तरीका यह है, कंपटीशन के अंदर आकर नॉर्मली तो यही होता है भाई साहब, <coughs> नॉर्मली तो ये, ये नॉर्मल पोजीशन तो ये होती है कि यहां आप जो परचेज किया है इनवर्ड के ऊपर आईटीसी ले लो, यहां जो आपकी आउटवर्ड है उनके ऊपर जो जीएसटी बनता है उस पर आउटपुट जीएसटी निकाल दो, है ना, और इस आईटीसी को सेट ऑफ कर दीजिए तो आपका नेट यहां निकल के आ जाता है। नॉर्मल तो यही है, ऐसे निकालते हैं जीएसटी हम लोग, है ना, आउटपुट पे निकाला, आईटीसी सेट ऑफ कर दिया। लेकिन इसके साथ साथ एक तरीका आपको और दिया जाता है जो है आपका रूल नंबर 32 के अंदर कि अगर आप आईटीसी का मोह छोड़ देते हैं, अगर आप आईटीसी का मोह छोड़ देते हैं तो जो भी आपका यहां पर वैल्यू एडिशन होता है उस वैल्यू एडिशन पर आप अपना जीएसटी कैलकुलेट कर सकते हैं। वैल्यू एडिशन मतलब आपका जो sale price minus purchase price है, ये आपका वैल्यू एडिशन यहां पर आ जाता है। एक और खास बात दी हुई थी, बताइए क्या? रूल 32 के अंदर जहां पर वो बात करता है सेकंड हैंड गुड्स, क्योंकि सेकंड हैंड गुड्स में चक्कर क्या होता है, जैसे मैंने एग्जांपल दिया था आपको, सोफा रिपेयर करने वाले का एग्जांपल दिया था कि पुराने सोफा घरों से लेकर आता है, थोड़ा बहुत रिपेयरिंग करता है और आगे वो उसे बेच देता है। तो यहां उसके वैल्यू एडिशन पे ही बात कर रहे थे, क्योंकि अगर आप पूरे ग्रॉस वैल्यू पे जीएसटी लगाओगे तो बेचारे को पीछे से आईटीसी नहीं मिलता, क्योंकि उसके पीछे बहुत सारे अनरजिस्टर्ड सप्लायर बैठे होते हैं। तो वहां जीएसटी कंपोनेंट कॉस्ट में तो जुड़ा हुआ होगा, पर चूंकि अनरजिस्टर्ड से खरीद के लाता है पुराने सामान को, तो उसे क्रेडिट नहीं मिलता और उसके लिए हार्डशिप हो जाती है। तो इसलिए कहा गया यहां पर आकर कि ठीक है, आईटीसी कोई चक्कर नहीं, आपसे जितनी वैल्यू ऐड कर रहे हो उसके ऊपर आप जीएसटी कैलकुलेट कर दीजिए। और यहां पर एक नोट करके यह बताया जाता है लॉ के अंदर कि अगर आपका जो वैल्यू एडिशन है वो एडिशन नहीं बल्कि वो नेगेटिव आ रहा है, नेगेटिव फिगर आ रही है, तो नेगेटिव वाले को हम लोग जीरो मानकर चलते हैं। मैंने क्वेश्चन पढ़ा और क्वेश्चन से संबंधित लीगल पोजीशन लिख दी। क्वेश्चन पढ़ने में आफत नहीं आई, लॉ जो था वो लिख दिया, उसमें आफत नहीं आई। अब क्या करना है, अब दोनों को मिक्स कर देना है, बस कंक्लूड कर दीजिए अपनी बात को। अब देखते हैं यहां पर हमारा वैल्यू एडिशन भला क्या निकल कर आ रहा है। अच्छा, कार फोर का सीन अलग है सर, ये सात पचास था, ये इतना है, तो ये आएगा मेरा दो लाख पचास हजार यहां पे निकल के आएगा। और सर ये दो पिचहत्तर है और वो तीन लाख है, तो यहां पर मेरा लॉस में जा रहा है, तो लॉस में है तो अगर नेगेटिव वैल्यू एडिशन है तो मैं जीरो कर दूंगा। यहां पर मेरा पचास हजार का वैल्यू एडिशन पॉजिटिवली आ रहा है और चौथे केस के अंदर मुझे अलग तरीके से निकालना पड़ेगा मालिक। तो ये जो मेरे यहां पर निकल के आए हैं तीन लाख मेरा निकल के आया, तो तीन लाख पे तो मैं बड़ी आसानी से ऐसे करके निकाल दूंगा कि जीएसटी का रेट क्या है मालिक, सर जीएसटी का रेट दे रखा था यहां पर अठारह परसेंट का, तो तीन लाख का अठारह परसेंट वैल्यू एडिशन पे निकाल दीजिए, फिफ्टी फोर थाउजेंड आपका ये निकल के आ जाता है। ठीक बात है जी। जो ये वाला सीन था आपका, चूंकि इसमें बता रहा है कि भाई साहब आपने यहां पर आईटीसी भी लिया हुआ है, बोला था कि रजिस्टर्ड पर्सन से लिया है, आईटीसी बुक करके बैठा हुआ भाई साहब, तो फिर आप नॉर्मल सिस्टम में आइए कि वैल्यू एडिशन को ना करके टोटल ग्रॉस जो वैल्यू है उस पर जीएसटी लगाइए, आईटीसी माइनस कर दीजिए, बात खत्म। तो यहां पर जो मेरा निकलेगा वो नौ लाख पचास हजार बनता था, अट्ठारह परसेंट इसका निकालता हूं तो वो कितना आएगा, नौ लाख पचास हजार इंटू पॉइंट वन एट निकालूंगा तो एक लाख इकहत्तर हजार मेरा आएगा। मेरे पास आईटीसी कितना था, ये मेरा नॉर्मल सिस्टम के अंदर रहा सर, वो एक लाख तीस हजार का बनता था, तो इकतालीस हजार रुपए ये मेरा निकल के आया। तो इकतालीस हजार रुपए का जीएसटी मेरे चौथे पे है, चौथी वाले जो कार थी उस पे है, और चौवन हजार का जीएसटी पहली तीन कारों पर। तो इस प्रकार से दोनों का जब टोटल हम करते हैं तो ये क्या निकल के आएगा मालिक, fifty four thousand plus forty one 54 plus 41 it will 95। Sir ये 95,000 मेरा निकल के आ जाएगा। तो इसका मतलब यहां पर जो पहला आंसर है ये एकदम सही है। ये जब पहली, ये दूसरी बार रिपीट हुआ है आरटीपी के अंदर ना, जब ये पहली बार आरटीपी के अंदर मालिक आया था ना, तो उस समय पता है क्या था, बहुत सारे बच्चों की क्वेरी आई थी सर ये आंसर गलत है, आंसर गलत है, लेकिन ये आंसर गलत नहीं था my dear. बच्चा गलती कर रहा था यहां पर आकर, वो इन तीनों को ऐड करके इकट्ठा कंसोलिडेट वैल्यू एडिशन निकाल रहा था। कंसोलिडेट नहीं, वन बाई वन निकालना है। और इसमें जो आकर्षण है या गलती होने के चांस है वो ये वाला है कि जहां पर हमें वैल्यू एडिशन जीरो करना है। अगर तीनों का इकट्ठा वैल्यू एडिशन देखेंगे तो नेगेटिव वाली फिगर भी माइनस हो जाएगी ऑटोमेटिकली। हमें इंडिविजुअली देखना है तो जीरो वाला पॉइंट जो था ये आपका, ये इसमें यहां खास बात निकल के आ रही है। ठीक है अमन मिश्रा, thank you अमन। <coughs> चलो is it okay? पहले बोलो बात समझ में आ गई? क्या करना है? क्वेश्चन पढ़ा, समराइज किया, उसके पीछे का लॉ लिखा, एक एक करके, एक साथ तीनों काम मत करना, बस यही गलती मत करना एग्जामिनेशन हॉल के अंदर। जहां ये गलती करोगे वहीं घबराहट हो जाएगी और कोई बड़ा सा क्वेश्चन हुआ ऐसे कि तैसी कर देगा तुम्हारी दो मिनट के अंदर वो। इसलिए स्टेप बाय स्टेप काम करके चलना है और बड़े आराम से जो लिंकेज है उसको इस्तेमाल करना है और बड़े आसानी से आप सारे काम कर सकते हैं। नो ब्रेक। चलिए जी आगे बढ़ते हैं मालिक। आगे अपना छठवां पॉइंट निकल के, छठवां क्वेश्चन आ रहा है। आगे बढ़ जाऊं ना, आ जाओ ना बाबू, चलो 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 चल मेरे बच्चा, चल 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 चल। कह रहे हैं नो ब्रेक, ब्रेक नहीं चाहिए हमें। हाँ मुकुल नहीं दे रहे हम ब्रेक। लक्की लक्की ओए, लक्की लक्की ओए, Lucky Singh a resident in Noida UP went to Himachal Pradesh. लिखो, लिख भैया लिख। और जब क्वेश्चन को समराइज कर रहे हो ना तो गाने गाया करो, दिमाग पे लोड मत लिया करो, कूल। ओए लक्की लक्की ओए, लक्की नोएडा के रेजिडेंट हैं, यूपी नोएडा वाले हैं भैया जी ये। अच्छा भैया लक्की क्या कर रहे हो भाई? वेंट टू हिमाचल प्रदेश। हम्म, हिमाचल गए थे घूमने, अब घूमना बंद कर दो Himachal. For a family vacation via Delhi Chandigarh, Delhi Chandigarh Himachal Pradesh in his own car after entering in Chandigarh. Chandigarh में एंटर होने के बाद his car broke down due to some technical issue. और यहां भाई साहब चंडीगढ़ नाम की यूनियन टेरिटरी के अंदर के हुआ भाई साहब, मैं के बताऊं आपको, ये जो यूनियन टेरिटरी भाई साहब जो कार थी उसकी ऐसी की तैसी हो गई। Broke <coughs> down due to some technical issue. He called on roads, on road, road पर गरजने वाली जो सर्विस देते हैं, on roads, an emergency road side car assistance company registered under GST in Delhi to repair the car. जो होते हैं ना रोड साइड जो सर्विसेज देती हैं, रोड साइड जो सर्विसेज देती हैं, मैं आपको बताऊं वो कैसी दिखने में होती हैं। मैंने एक पिक्चर भी उनकी ली हुई है, मैं आपको दिखा सकता हूं यहां पर आकर। ये ऐसी होती है जो रोड साइड सर्विस देती हैं कार, कि इनमें जितना भी इनका अपना वो होता है ना, लाइक, अ, इक्विपमेंट्स वगैरह होते हैं, सारे इनके अंदर होते हैं और ये कहीं पर ही पहुंच जाती है। मोबाइल रिपेयरिंग शॉप होती है बेसिकली ये, ठीक है। <coughs> तो जो सप्लायर था बेसिकली, ये तो हो गया रेसिपिएंट भैया जी। जो सप्लायर था, अ, on R O A R D S, ये जो थे ये थे आपके दिल्ली के, और ये यहां पर अपनी वैन लेकर पहुंच जाते हैं इसको ठीक करने के वास्ते, और इसको ठीक कर भी देते हैं। The car was repaired by the staff of on road. The value of supply amounting to rupees पचास हजार रुपए। पचास हजार यहां पर आती है वैल्यू। ओके मेरे बच्चा, ओके, अच्छा ठीक है। The bill was suppose to be, अच्छा बीइंग लेबर चार्ज चालीस हजार, स्पेयर इतना था। अच्छा इसमें गुड्स भी हैं, इसमें सर्विस भी है, लेकिन फिर भी प्रीडोमिनेंट एलिमेंट किसका है? Composite supply, predominant element is of service का है जी, ये यहां पे सर्विस के रूप में कंसिडर किया जाएगा। The bill was suppose to be generated online through the server, but due to technical fault is was not able to generated. पूछ रहा है प्लेस ऑफ सप्लाई बताओ। ऐसे कि तैसे में तो क्वेश्चन समराइज करने में कोई दिक्कत नहीं रे, आराम से हो गया, कोनो दिक्कत वाली बात नहीं है। अब आ जाए इसकी लीगल पोजीशन की बात कर लेते हैं। लीगल पोजीशन के अंदर क्या बोल रहा है भाई साहब, सुनो हमारी बात। <clears throat> यहां बोलेगा ये आके कि ये घटना एक सप्लाई ऑफ गुड्स है कि सर्विस है? सर ये सर्विस है। सप्लायर कौन था? ये रहे। रेसिपिएंट कौन? लक्की लक्की, ये, ये सर्विस हो गई। यहां पर आकर क्या ये घटना एक सप्लाई बनेगी? एक्टिविटी भी है, बिजनेस भी है और कंसीडरेशन भी है, तीनों चीजें यहां पर आ जाती हैं। इंट्रा या इंटर, यही तो पूछ रहा है। ओरिजिन क्या है? ओरिजिन में आएगा सप्लायर की लोकेशन सेक्शन दो के मुताबिक ऑलवेज वो दिल्ली निकल के आएगी। और डेस्टिनेशन क्या है? अब डेस्टिनेशन है सर्विस के केस में आईजीएसटी का सेक्शन लगेगा बारहवां या तेरहवां, जब दोनों बागड़ बिल्ले यानी कि सप्लायर रेसिपिएंट इंडिया के अंदर ही होते हैं तो वहां पे सेक्शन नंबर बारह आपका लगाया जाता है, और वन ऑफ द पार्टी या दोनों पार्टी इंडिया के बाहर होती है तो सेक्शन नंबर थर्टीन आपका लगा दिया जाता है। सेक्शन बारह लगाया जाएगा। इसके लिए कोई स्पेसिफिक, आ, सबसेक्शन है? The answer is no. तो रेजिडरी का पार्ट बनेगा ये, बारह दो लगेगा। बारह दो के मुताबिक क्या बोलता है, क्या आपको, क्या ये ट्रांजैक्शन बी टू बी है, क्या ये ट्रांजैक्शन बी टू सी है? बी टू सी है तो उसमें दो बातें होती हैं, क्या रेसिपिएंट की लोकेशन आपके रिकॉर्ड में है, और अगर नहीं है तो फिर सप्लायर की लोकेशन पर आप लोग आ जाते हो, ये लॉ बोलता है। ठीक, अब यहां पर लॉ लिखने के बाद अपनी बातों को कंक्लूड कर दीजिए, क्योंकि इन द गिवन केस यहां पर आकर मालिक ये ट्रांजैक्शन बी टू बी तो नहीं है, ट्रांजैक्शन तो आपकी ये बी टू सी ही है, लेकिन as per the nature of the service मुझे बताइएगा क्या यहां जिस प्रकार की ये सर्विस है, सप्लायर लोग, ये सप्लायर लोग जो हैं, क्या इस प्रकार के सप्लायर लोग जो सड़क पर कारों की रिपेयरिंग वगैरह करते हैं, क्या ये उसका एड्रेस वगैरह अपने रिकॉर्ड में रखते हैं कि तू कहां का था, कहां से आया, क्यों आया, तेरी ऐसे से तू निकल कैसे आया घर से, हैं कोरोना फैल रहा है, तू कैसे आ गया यहां पर, क्या इनके रिकॉर्ड में? अरे मैं ये जो बात दे रखी सर्वर खराब हो गया, बिलिंग नहीं कर पाए, ऐसे की तैसी में जान दो सारी बातों को। मुझे इतना बताइए, लॉ क्या बोल रहा है आपको, बहकाने का प्रयास कर रहा है वो? क्या आपको रेसिपिएंट की लोकेशन आपके रिकॉर्ड में होती है कि नहीं होती? As per the nature of the service the answer is no, नहीं होती ना, तो ठीक है भाई साहब, फिर आपका ये आखिरी वाला जो पॉइंट है ये यहां पर कंसिडर किया जाएगा। तो सप्लायर की लोकेशन दिल्ली ही आपकी निकल के आएगी और इस प्रकार से सप्लाई आपकी इंट्रा स्टेट यहां पर बना दी जाएगी। The supply will be the intra state. Okay, तो क्या बोलते हैं? अच्छा, प्लेस ऑफ सप्लाई पूछ रहा था तो दिल्ली आएगा, दिल्ली निकल के आएगा। बेहतरीन जवाब। बात को बढ़ाते हैं आगे की तरफ my dear. बताइए बाबू, कॉन्फिडेंस आ रहा कि नहीं आ रहा? पहले फैक्ट्स एंड इश्यूज के बाद legal position and conclusion, that's it. तीन स्टेप अलग अलग। Outline the step wise procedure, आहा procedure of import of goods into India. आप खुद से करके बता सकते हैं बिना देखे सॉल्यूशन। चलो यहां देखते हैं, यह है आपकी import general manifest IGM, arrival of vessel. इन दोनों में बताना पहले कौन आएगा, इंपोर्ट मैनिफेस्ट पहले आएगी या अराइवल ऑफ वेसल पहले होगा? क्या पहले आएगा? सर आईजीएम देनी होती है आने से पहले, वेसल की बात कर रहा है, आने से पहले, अराइवल से पहले देना होता है। तो पहले भाई साहब ये आएगा, उसके बाद ये आएगा, ठीक है। फिर क्या आएगा? पहले इंपोर्ट मैनिफेस्ट आई, उसके बाद में फिर, अरे बनवा रखा है आपको डायग्राम बढ़िया वाला, जो शुरू में ही जब हवाई यात्रा कराई थी वही सारी बातें बताई थी। आने से पहले, और उससे पहले क्या होता है, आना है तो यही आना है। फिर आने से पहले आईजीएम, आईजीएम के बाद फिर क्या था कि अराइवल हो गया, अराइवल के बाद होता है जी फिर अपना आ, क्या बोलते क्या बोलते क्या बोलते क्या बोलते अनलोडिंग होती है, और अनलोडिंग के बाद फिर क्या होगा जी, अनलोडिंग के बाद, अनलोडिंग के बाद होगा सर फिर बिल ऑफ एंट्री वगैरह फाइल करेंगे और क्या करेंगे जी। तो फिर ये आएगा, ये आ गया जी। <clears throat> उसके बाद फिर अनलोडिंग होगी, ये तो बिल्कुल क्रम से ही चल रहे हैं भाई साहब। फिर ये तीन आते, इन तीनों में बताना, इन तीनों में क्या आएगा?
सर एक बात बताओ, ये बिल ऑफ एंट्री जो एडवांस में भी तो फाइल हो सकती है सर, ये अराइवल से भी तो thirty days in advance bill of entry जा सकती है, हाँ या ना? हाँ जा तो सकती है, बिल ऑफ एंट्री अराइवल से भी पहले जा सकती है थर्टी डेज इन एडवांस। तो क्या मैं उस एक्सेप्शनल बिल ऑफ एंट्री को पकड़ूं या नॉर्मल को पकड़ूं? सर नॉर्मल को पकड़िए। नॉर्मल में बोलता है कि भाई आने के एक दिन के अंदर अंदर आपको यहां पर बिल ऑफ एंट्री अपनी देनी होती है, तो ठीक है जी, तो उसके हमने यहां पर कर लीजिए, मतलब अनलोडिंग के एक दिन के अंदर अंदर बिल ऑफ एंट्री देनी होती है। अब एक बात बताओ, इन तीनों को प्रायोरिटाइज करके चलो, इनमें तो कर सकता हूं, ठीक है, ये हो गया। अच्छा देखा जाए तो तीनों घटना इकट्ठी हैं, ये तीनों घटना इकट्ठी ही हैं कि मैं उठाता हूं अपनी बिल ऑफ एंट्री और बिल ऑफ एंट्री फाइल करते समय मुझे असेसमेंट करना होता है। असेसमेंट का मतलब क्या है? असेसमेंट का मतलब होता है determination of tax liability. Determination of tax liability is called as assessment. Tax liability कैसे डिटरमिन करते हो सर? टैक्स लायबिलिटी कैसे डिटरमिन करते हो सर? असेसेबल वैल्यू चाहिए होती है, रेट ऑफ एक्सचेंज चाहिए होता है, रेट ऑफ ड्यूटी चाहिए होता है, सारे काम चाहिए होते हैं तब जाके। अच्छा, असेसमेंट के कई सारे रूप भी होते हैं, एक सेल्फ असेसमेंट होता है, एक री असेसमेंट भी होता है, प्रोविजनल असेसमेंट भी होता है। तो आप इसे कौन सा मान रहे हैं? आप इसे सेल्फ मान रहे हैं या री असेसमेंट मान रहे हैं? सर कुछ ना दे रखा तो मैं इसे सेल्फ मान लेता हूं, सेल्फ असेसमेंट मान लेता हूं, क्योंकि अगर री असेसमेंट है फिर तो ऑब्वियस सी बात है, क्वाइट क्लियर कि बिल ऑफ एंट्री के बाद इसका नंबर आएगा, क्योंकि भाई पहले क्या होता है, bill of entry file होगी, आपने सेल्फ असेसमेंट किया and bill of entry is filed. Bill of entry file करने के बाद आप असेसमेंट करते हो, सेल्फ असेसमेंट करते हो, या सेल्फ असेसमेंट करके ही तो बिल ऑफ एंट्री फाइल होगी यार। सेल्फ असेसमेंट करके ही तो मेरे बच्चा बिल ऑफ एंट्री फाइल होगी। जब तक सेल्फ असेसमेंट नहीं करेगा तब तक तेरी बिल ऑफ एंट्री कंप्लीट कैसे होगी यार? हाँ सर ठीक बात है। तो पहले सेल्फ असेसमेंट आएगा, फिर बिल ऑफ एंट्री आएगी, और बिल ऑफ एंट्री जब तैयार हो जाती है तो फिर आपको पेमेंट भी करना होता है साहिब, ऐसे करके वहां पर बोल दिया जाता है। उसी के साथ आपको करना होता है। और रीअसेसमेंट पर अगर कुछ बढ़ जाता है अमाउंट तो फिर बढ़ा हुआ अमाउंट आपको एक दिन के अंदर और पे करना होता है। तो मेरे हिसाब से यह क्रम बिल्कुल सही है जैसे कि दे रखा है। तो इसका आंसर आना चाहिए one two three four five six seven. इसका सही आंसर होना चाहिए ये पहले वाला, इसका शुड बी, ये करेक्ट आंसर है। बट बट इन सॉल्यूशन कोई दूसरा आंसर दे रखा, कौन सा दे रखा मैं आपको बताता हूं। सॉल्यूशन में सातवें के बाद है जी आपका सातवें का जो सोल्यूशन है वो कौन सा है? सातवें का जो सोल्यूशन है वो है डी करके दे रखा है। सातवें का सोल्यूशन डी दे रखा है। भाई साहब ये mistake apparent from the record है कि नहीं है, तुम देख लो जरा। वो कह रहा पहले दो आएगा फिर एक आएगा, जरा यहीं चेक कर लो, पहले दो आएगा फिर एक आएगा, मतलब पहले अराइवल हो जाएगा और आने के बाद आईजीएम जाएगी क्या? अरे बचपन से पढ़ते आ रहे हो, अराइवल, अराइवल मैनिफेस्ट, आने से पहले कौन है, कहां से आ रहा है, क्या ला रहा है, उसके बाद अराइवल होता है। हां अगर ये आपका होता व्हीकल तो वहां मैं मान लेता, अगर ये वीक, लेकिन ये तो स्पेशली बोल रहा भाई साहब वेसल है, व्हीकल के केस में आने के बारह घंटे के अंदर दी जा सकती है, लेकिन ये वेसल है, यहां तो आने से पहले ही देना होगा। तो आपको यहीं से पता लग रहा है कि आंसर बिल्कुल निहायती गलत है। हां इनमें थोड़ा डिस्प्यूट कर सकते हो आप कि क्योंकि ये तीनों के तीनों एक्टिविटी इकट्ठी हैं, तीनों एक्टिविटी इकट्ठी हैं, bill of entry filing, assessment और पेमेंट ऑफ ड्यूटी, ये एक दिन की एक्टिविटी है, इकट्ठी हैं। तो फिर भी अगर बारीकी से जाओगे तो सेल्फ असेसमेंट इसको मैं मान के चल रहा हूं, बिल ऑफ एंट्री में मान के चल रहा हूं कि मेरी एडवांस not in advance, ये मेरी एडवांस में नहीं गई है, ये मैं एज्यूम कर रहा हूं, और उसके बाद फिर पेमेंट ऑफ ड्यूटी। तो इसका जो पहला है वो यहां पर सही जवाब है, और जो बट इन सोल्यूशन आपका डी दिया हुआ है जो कि गलत है, which is completely wrong my dear. Is it okay? तो इसका सही जवाब फर्स्ट है, ना कि डी वाला। ये आपकी दूसरी मिस्टेक आरटीपी के अंदर निकलकर आ गई है। आगे चलिएगा, अगली मिस्टेक अगले क्वेश्चन में ही है। एक मिस्टेक इसमें, तीन मिस्टेक्स हैं आपके आरटीपी के अंदर। अगली मिस्टेक यहां पर है, क्या भला? Which of the following is not correct, क्या सही नहीं है, क्या सही नहीं है। जब ऐसा आए ना करेक्ट, तो आप ज्यादा दिमाग मत लगाया करो, गिवन स्टेटमेंट में अपने आप पहले छटनी कर लो, correct incorrect, correct incorrect. Not correct in relation to claim of duty drawback under section 75 of the custom act 1962। क्या कह रहा है ये, सुनो जरा मेरी बात। यहां पर ये कह रहा है मालिक, सेक्शन 75 ड्यूटी ड्रॉबैक याद आ गया कि इंपोर्ट किया, मैन्युफैक्चरिंग वगैरह की, उसके बाद इंपोर्ट किया या फिर अपना डोमेस्टिकली इस्तेमाल किया, उसके बाद उसे एक्सपोर्ट कर दिया, और फिर हम एक्सपोर्ट करने के बाद ऑल इंडस्ट्री रेट से ड्यूटी ड्रॉबैक क्लेम करते हैं, और अगर all industry rate is not available then file brand rate की हम बात करके चलते हैं, एंड uh, वैसे करके। तो पहला पॉइंट बोलता है upper limit of drawback is one third of the market price of the export product, ये अपर लिमिट है। सेक्शन 75 होती थी जिसे हम read with डीबी के रूल्स अगर हम पढ़ते हैं तो ये जो पहला स्टेटमेंट है ये मेरा ओके है, ये मेरा करेक्ट स्टेटमेंट है, ये मेरा करेक्ट है, ओके है, ठीक है, ये मेरा ओके है जी। Countervailing duties, CVDs and safeguard duties are included in the all industry rate. नहीं, पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि जो ऑल इंडस्ट्री रेट है वो आपके स्टैंडर्ड रेट्स हैं और वो हर एक प्रोडक्ट के लिए आपके लिखे हुए हैं। लेकिन ये सिर्फ बीसीडी वगैरह के लिए अपना होता है। जो काउंटरवेलिंग और सेफगार्ड ड्यूटी है ये आपकी बदलती रहती हैं। सेफगार्ड ड्यूटी क्या है कि एक पर्टिकुलर कंट्री पे आज लगा दी, चार महीने के लिए लगा दी या चार साल के लिए लगा दी, तो क्या आप अकॉर्डिंगली ड्यूटी ड्रॉबैक को रिवाइज करोगे? The answer is no. तो जो बोलता है यहां पर कि countervailing and safeguard duty are included, नहीं, ये इनकरेक्ट है, ये इनकरेक्ट है जी, क्योंकि काउंटरवेलिंग ड्यूटी और सब्सिडाइज्ड वाली जो ड्यूटी होती है वो आपकी ऑल इंडस्ट्री रेट डिटरमिन करने में कंसीडर नहीं होती हैं। Countervailing duties and safeguard duties are included while determining all industry rate of drawback and thus can be claimed in application for fixing brand rate. लौट के आ रहे हैं अभी, रुक जाओ जरा। Provisions of section 75 are not applicable on the goods exported by post. Section 75 के प्रोविजन बैगेज के केस में तो एप्लीकेबल नहीं होते कि एक्सपोर्ट एज बैगेज कर रहे हो तो वो आपका एप्लीकेबल नहीं होगा, लेकिन बाई पोस्ट कर रहे हो तो फिर निश्चित तौर पर आपका एप्लीकेबल होता है, तो आर नॉट एप्लीकेबल. तो ये पॉइंट आपका इनकरेक्ट है क्योंकि प्रोविजन आपके एप्लीकेबल होते हैं। तो अभी तक हमें एक तो ये इनकरेक्ट निकला, एक हमारा ये, ये इनकरेक्ट निकला, दूसरा, दूसरा और चौथा इनकरेक्ट है, दूसरा और चौथा इनकरेक्ट है और इसका सही जवाब ये दिया हुआ है और बिल्कुल सही भी है। यानी कि जो ड्राफ्ट की है जिसने आरटीपी, उसके मुताबिक ये वाला जो पॉइंट है ये करेक्ट पॉइंट है, लेकिन इसकी लैंग्वेज क्या कह रही है पता ही नहीं चल रहा हो क्या रहा है। लॉमेकर के मुताबिक आरटीपी वाले, सॉरी लॉमेकर नहीं, जिसने आरटीपी बनाई है उसके मुताबिक ये करेक्ट पॉइंट है जैसा उसने आंसर दिया हुआ है। इसमें ड्राफ्टिंग जो एरर है उसको मैं ठीक करके देता हूं आपको। क्या कह रहा है देखो, कहना ये चाह रहा है, ये कहना चाह रहा है, ये बता रहा है, ये बता रहा है कि देखो जो सीवीडी होती हैं और जो आपकी यहां पर जो सेफ गार्ड ड्यूटी होती है, कहना क्या चाह रहा है पहले वो बता दूं। जो सेफ गार्ड ड्यूटी होती है ये not a part of AIR, AIR का हिस्सा नहीं होती। सो इनको, इनका जो रिफंड है वो सेपरेटली क्लेम किया जाएगा। सो इनका जो रिफंड है तो सेपरेटली क्लेम किया जाएगा। मतलब मोरओवर आप इवन ब्रांड रेट की यहां पर बात कर सकते हैं, स्पेशली टेलर मेड जो रेट होता है वो कर सकते हैं। क्या कह रहा है, सीवीडी और सेफगार्ड ड्यूटी जो होती है वो चूंकि एआईआर का पार्ट नहीं होती, क्योंकि एआईआर से जो आपको मिलेगा उसमें सेफगार्ड ड्यूटी और सीवीडी का कंपोनेंट नहीं होगा। इसलिए अगर आपने अपने इंपोर्टेड गुड्स के ऊपर सेफगार्ड ड्यूटी या सीवीडी चुकाया है तो फिर वो आपको अलग से क्लेम करना होता है। वो ये कहना चाह रहा था और ये स्टेटमेंट जो है ये बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब इन्होंने लैंग्वेज कहां भटक गई, countervailing duties and safeguard duties are included while determining are, यहां पर मैं ठीक कर रहा हूं इसको लैंग्वेज को, आर नॉट इंक्लूडेड। आप लिख लीजिएगा प्लीज, ये यहां पर करेक्शन है, ड्राफ्टिंग में जो एरर थी उसको मैंने ठीक किया। Countervailing duties and safeguard duties are not included while determining all industry rate of drawback and thus इसलिए can be claimed in application for fixing brand rate. So इसलिए अलग से उनको हम क्लेम कर सकते हैं, रिफंड क्लेम कर सकते हैं। तो छोटी सी ये ड्राफ्टिंग एरर थी, बाकी सॉल्यूशन ठीक है, आंसर ठीक है। Is it okay? तीन मिस्टेक निकल के आई आपकी, कौन कौन से क्वेश्चन में, एक आठवें में निकली, सातवां, आठवां और एक और था कौन सा यार, हैप्पी सिंह वाला, सातवां, आठवां और था जी आपका चौथा, चौथा, सातवां, आठवां। ऊपर लिख दूं नोट, क्वेश्चन नंबर चार, सात और आठ, इनके अंदर कुछ मिस्टेक थी, हालांकि हमने सही करके पढ़ा है। तीन क्वेश्चंस में मिस्टेक है, बाकी सब ठीक है। <coughs> हो सकता है आगे भी निकल आए, अभी तक तो देखते हैं, अभी तक तो इतनी नजर में आई है, आगे कुछ हुआ तो बताएंगे। अगला क्वेश्चन आ रहा है मालिक, स्काईलार्क प्राइवेट लिमिटेड। और ये भी भाई साहब केड़ा वाले क्वेश्चन है भाई साहब, लंबा क्वेश्चन है ये तो, और कोई नहीं देख लेंगे, चिंता मत करो। Skylark, Skylark private limited, Noida, Uttar Pradesh. आज पूरी हो पाएगी आरटीपी, नहीं हो पाएगी? चलो लेट्स सी, जो भी होगा देखेंगे, जितना भी होता है करेंगे मालिक। <clears throat> चलो जी, तो यहां पर आकर हम लोग बात कर रहे हैं Skylark private limited, Noida, Uttar Pradesh. हम्म, लिखते चलें, एक बार लिखते चलो, मजा सा आ जाएगा कतई जहर। एक बार लिखते चलो क्वेश्चन को। ये भाई साहब आपका यहां पर स्काईलार्क, Skylark, okay, Skylark private limited, <clears throat> Noida, Uttar Pradesh, ये यूपी में है, नोएडा में। Engaged in various kinds of commercial activities. It's manufactures taxable goods as well as, uh, provide certain services. Goods और सर्विसेज ये दोनों में डील करते हैं। बेहतरीन job. The company has branch office in New Delhi. अच्छा अच्छा अच्छा, एक इनका ब्रांच ऑफिस भी है और वो दिल्ली में है, ठीक है। The head office at Noida and the branch office is in New Delhi are registered under GST. ठीक है, ऑब्वियस सी बात है, अलग-अलग स्टेट में है तो रजिस्ट्रेशन भी इनका निश्चित तौर पर अलग-अलग ही होगा, अलग-अलग ही होगा। ठीक है, done. <clears throat> The branch office at New Delhi is eligible for full input tax credit. अच्छा ठीक है, जो दिल्ली वाली ब्रांच है इसको आईटीसी वाईटीसी लेने में कोई दिक्कत नहीं है, आईटीसी पूरा ले पाएंगे। मतलब ये कहना ही चाह रहा है कि इसका कोई ऐसा नहीं कि आउटपुट साइड में टैक्सेबल नो एग्जेम्प्टेड दोनों तरह के काम कर रहे हैं, वैसा वाला कुछ नहीं है, सारा का सारा क्रेडिट पाने का अधिकारी है, वैसे बोला गया। The company has reported a turnover of 256 crore, 256 crore exclusive of GST for the month of August. अच्छा, अगस्त महीने का यहां पर टर्नओवर दिया गया है, अगस्त महीने का टर्नओवर है और जो बताया गया है आपका रुपीज 250 करोड़, 256, 256 करोड़ का ये टर्नओवर यहां पर बताया गया कि इस महीने में पूरा टर्नओवर इनका ये रहा। शानदार क्वेश्चन है, देखना जरा ठीक से मालिक, ठीक है। The company has reported a total turnover of 256 crore for the month of August, ठीक है। Following information is being provided by the company in relation to such turnover. Hmm. The turnover includes 45 crore from the sale of securities. Turnover includes, इसमें क्या-क्या शामिल है? ओए होए होए भाई साहब, इस समय दिमाग पे लोड है क्या? लेना ही मत, अरे जो कह रहा है वो लिखते चले जाओ बस। हाँ भाई साहब, इसके अंदर इसके जो हिस्से हैं वो क्या-क्या है? एक तो 45 करोड़ इसका हिस्सा है। क्या किया था? Sale of securities which were purchased. Purchase कितने में किया था मुझे क्या मतलब, मैं तो देख रहा हूं इस टर्नओवर में कितना छिपा हुआ है। ये था आपका सिक्योरिटीज की यहां पर बात कर रहा था, 45 करोड़ सिक्योरिटीज का था। डन, आगे चलो। Company supplied goods worth rupee 50 crore to ABC limited in UK under a LUT. The total export proceeds are received in the month of August, ठीक है, 30 crore in foreign currency balance Indian rupees में। भाई साहब 50 करोड़ का इन्होंने और एक्सपोर्ट किया है जिसमें से फॉरेन करेंसी जो आपके पास में आई है 30 की आई है और जो रुपीज में आपके पास में आया है वो 20 निकल के आया है। 20 करोड़ आपका ऐसे आया है। ये भी आपका यहां पर एक्सपोर्ट ही करा गया था एलयूटी के तहत। एलयूटी मतलब आपको जीएसटी जहां पे ही नहीं करना होता है वो वाला सिस्टम, ठीक है। आगे बोलते हैं यहां पर आकर के the company, company provides consulting services to Sherpa and sons in Nepal. अच्छा, नेपाल में कंसल्टेंसी दी है 30 करोड़ रुपए की एलयूटी में, मतलब जब, अ, सर्विस दी तो वहां पर जीएसटी पे नहीं किया, बॉन्ड भर दिया, एलयूटी दे दिया, letter of undertaking. The entire LUT में और बॉन्ड में क्या फर्क होता है? जो बॉन्ड होता है उसमें बैंक गारंटी साथ में लगती है और जो एलयूटी होता है उसमें बैंक गारंटी साथ में नहीं लगती है। This is the main difference. और एलयूटी की सुविधा बड़े-बड़े ऐसे 56 करोड़, 256 करोड़ वालों को मिलती है, छोटे-मोटे लोगों को नहीं मिलती एलयूटी की सुविधा, ठीक है। यहां बैंक गारंटी नहीं होती my dear. The company provides consulting to Sherpa sons 30 crore under, uh, LUT. The entire consideration received in Indian rupees in the month of August, ठीक है जी। तो इन्होंने यहां पर एक्सपोर्ट कर दी है और सर्विस एक्सपोर्ट करी है और नेपाल को करी है, और जहां पर इसकी जो वैल्यू थी वो थी 30 करोड़ रुपीस की इसमें शामिल थी जी। एंड बाबू मेरे इसमें जो पैसा आया है वो आपका इंडियन रुपीस में आया। कुछ नहीं करना, दिमाग ही मत मारो, बाद में देखूंगा, पहले क्वेश्चन पढ़ लूं। The turnover includes supply of goods 10 crore to Shanghai Jiangong trading company, a China based company है। As per the sale contract the goods were to be assembled at Shanghai Jiangong and trading company's office is in Gurgaon Haryana. अच्छा, 10 करोड़ का गुड्स था और जो हरियाणा में ही असेंबल होना है, कंपनी चाइना की है, हरियाणा में माल जा रहा है। तो क्या ये एक्सपोर्ट हुआ? अरे माल तो हरियाणा में पड़ा था, एक्सपोर्ट कहां हो गया? ये एक्सपोर्ट नहीं हुआ साहेब, भले ही पैसा फॉरेन करेंसी में आया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये गया आपका जो गुड्स की सप्लाई हुई है वो चाइनीज कंपनी को करी गई थी और हरियाणा के अंदर उसकी असेंबली कराई गई है। हरियाणा में उस गुड्स की असेंबली कराई गई थी। कीमत क्या थी इसकी? टेन सी आर, 10 करोड़, ठीक है जी। और क्या, आगे बढ़ो। आगे है goods worth rupees 20 crore are supplied under LUT. फिर वही लेटर ऑफ अंडरटेकिंग जा रहा है आपका, मतलब without payment of GST, located in जो एसईजेड। अच्छा, आगे है आपका सप्लाई टू एसईजेड माल जा रहा है जो कि आपका एक्सपोर्ट के ही इक्विवेलेंट होता है, और सप्लाई गुड्स था ना, हाँ ये गुड्स था जी, और 20 करोड़ का माल था जी, 20 करोड़ का ये माल था। ठीक है जी, आगे बोलते हैं। <coughs> आ, हम्म, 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 हो, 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 ला, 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 ला। Supply goods worth rupees 40 lakh being procured from a vendor in Japan. अच्छा, प्रोक्योर किया है। While the goods were in transit, the company secured an order from the said goods 50 lakh of a buyer in Thailand. Japan से सीधा Thailand. The goods were directly sent to Thailand. Japan से सीधा थाईलैंड माल भिजवा दिया, यानी कि NTT to NTT, NTT to NTT। और कितने में बेचा है? टर्नओवर 256 करोड़ में 50 लाख ये वाला भी शामिल है। परचेज से क्या मतलब, टर्नओवर 256 में देख रहा हूं ना, इसकी कीमत थी 50 लाख रुपए, इसकी कीमत निकल कर आती है। ठीक है जी। The company owns 3 immovable properties in Noida. अब इसकी यहां पर प्रॉपर्टी है, और प्रॉपर्टी है नोएडा में भाई साहब, नोएडा में, यूपी में है, यूपी में। अच्छा, the first building is let out for running a printing press 10 lakh रुपए। जो पहली बिल्डिंग दी गई है <clears throat> वो प्रिंटिंग प्रेस रन की जाती है उसके अंदर, और किराया आता है 10 लाख पर मंथ का। सेकंड बिल्डिंग let out जो करी गई है वो रेजिडेंशियल पर्पस के लिए है, रेजिडेंशियल बिल्डिंग थी, रेजिडेंशियल पर्पस के लिए दी जा रही है, किराया आ रहा है 5 लाख का। Residential purpose. The third building is let out for cold storage operator 5 lakh per month की। जो थर्ड है वो कोल्ड स्टोरेज पर्पस के लिए दी गई है, उसका किराया भी 5 लाख है। और जिस बंदे को दी गई है वो आगे उसे पोटैटो रखने के लिए इस्तेमाल करता है, मतलब वो आगे इसने क्या किया, इसने रेंटिंग करी है, इसने स्टोरेज की सुविधा नहीं दी, इसने रेंटिंग दी है। और सामने वाला जो बंदा होगा वो उसमें ware housing of agriculture produce को रखने की बात कर रहा है। अच्छा ठीक है जी। The turnover comprise taxable goods sold within the state and outside the state ratio इतना है। वो कह रहे हैं इंट्रा रिमेनिंग टर्नओवर, बाकी जो टर्नओवर बचा उसमें आपका इंट्रा और इंटर का जो रेशियो है वो थ्री टू टू का है। अब मुझे बताओ पहले यहां पर आकर आपका कि रिमेनिंग टर्नओवर आपका क्या बचा, आपका जो रिमेनिंग है वो बचता कितना है, रिमेनिंग निकाल लूं। हाँ तो ये जोड़ लो आप, 45 करोड़ एक जोड़ा, 50 एक जोड़ा, 30 एक जोड़ा, 10 एक जोड़ा, 20 एक जोड़ दिया, पॉइंट पांच एक जोड़ा पचास लाख वाला, ठीक है, और बीस ये जुड़ गया ना, बीस लाख ये हो गया, और पॉइंट टू एक जोड़ा। तो यहां तक का मेरा जो टोटल है, यहां तक का जो मेरा टोटल आ रहा है, इसका जो टोटल आया वो one five five point seven. तो जो रिमेनिंग बचा वो दो सौ छप्पन minus one five five point seven minus two five six, ये बचता है हंड्रेड पॉइंट थ्री करोड़ बचता है, ठीक है। हंड्रेड पॉइंट थ्री करोड़ मेरा यहां पर आकर ये बच जाता है। एंड इसके लिए कह रहे हैं कि भाई इसमें से ये गुड्स का बताया गया, एक तो पहली बात तो ये ऐसा ही था ना, रिमेनिंग टर्नओवर टैक्सेबल गुड्स का बताया गया है, गुड्स भी है और ये टैक्सेबल का बताया गया है, जिसमें इंट्रा और इंटर का रेशियो जो है वो थ्री इज टू टू का है, थ्री इज टू टू के रेशियो में है जी। तो डिवाइडेड बाई पांच इंटू तीन, sixty point one eight crore intra है, और ये आ गया जी अपना हंड्रेड पॉइंट तीन, फोर्टी पॉइंट वन टू करोड़ आपका ये है। गर्दन भी तो गई नीचे देखते देखते यार, क्वेश्चन में समरी बनाते बनाते तब बड़ा क्वेश्चन दे दिया जालिमों ने, और अभी तो खत्म भी कहां हुआ है। कहते हैं आगे द टर्नओवर ऑफ दो सौ छप्पन करोड़। वैसे एक बात कहूं, अगर यही एज इट इज एग्जामिनेशन में आ जाए, पूरा का पूरा आरटीपी आ जाए, तो तीन घंटे में सॉल्व होने वाला नहीं है। कितना ही बड़ा धुरंधर सही भाई साहब, तीन घंटे में सॉल्व ये नहीं होगी जहां तक मुझे लगता है। पूरा क्वेश्चन अभी तो आधा ही हुआ है, नौवां क्वेश्चन कर रहे हैं अभी तो हम, <clears throat> है ना, समझ में आ गई बात? हाँ, क्योंकि इनका उद्देश्य मॉडल पेपर देना नहीं है, ऑब्जेक्टिव समझना। सीए इंस्टीट्यूट ने ये मॉडल पेपर नहीं दिया कि जैसे ये दे रहा हूं वैसे तेरा एग्जाम आएगा फाइनल, नहीं, उनका ऑब्जेक्टिव है revision test paper. By this paper you can revise your entire syllabus. वो ये कहना चाह रहे हैं, बात को समझिएगा जरा, ठीक है ना जी। और देखो हम बिल्कुल अपनी सही स्पीड से काम कर रहे हैं, तो आप ये मान के चलो जितना मुझे समझाने में समय लग रहा है इतना किसी बंदे को एक्चुअल में लिखने में भी समय लगेगा, क्योंकि हम तो लिख तो थोड़ा रफली ही रहे ना, हल्का सा, वहां थोड़ा प्रेजेंट करके अच्छे से लिखना पड़ेगा, साफ सफाई से लिखना पड़ेगा, तो बात वही निकल के आएगी। चलो जी आगे बढ़ते हैं मालिक। The turnover of दो सौ छप्पन crore includes the turnover referred to in point number one and two above, in addition to above. अच्छा, इसके अलावा और हे भगवान और रह गया कुछ क्या? द कंपनी ट्रांसफर्ड, इसके अलावा ऊपरी वाले डेटा के अलावा और क्या है? Company stock transfer taxable goods का फ्रॉम नोएडा टू दिल्ली। इनके अपने ऑफिस थे ना, एक ऑफिस ये नोएडा वाला था, यूपी वाला, और एक दिल्ली वाला था, तो इनके बीच में हुआ है स्टॉक ट्रांसफर।
स्टॉक ट्रांसफर हुआ है और वो भी हुआ है डीम्ड डिस्टिंक्ट के बीच में यहां पे करवाया गया है, ठीक है जी। And without any consideration FOC हुआ है, ठीक है। डिक्लेयर्ड वैल्यू 4.5 करोड़ है, डिक्लेयर्ड वैल्यू जो बताई गई है वो 4.5 सीआर की है। Exclusive of GST, cost of production 10 crore रुपए थी। Such stock is sold to independent buyer 15 crore का आगे कस्टमर को बेचा जाता है, ठीक है जी। कॉस्ट 10 करोड़ की थी, बेचा जाता है 15 करोड़ का, लेकिन वैल्यू दिखाई है 4.5 करोड़, ठीक है। और लास्ट पॉइंट है आपका, the company had sent goods worth rupees 12 crore exclusive of GST to Messrs Sharma Traders in Haryana on approval basis. इन्होंने गुड्स ऑन अप्रूवल बेसिस भी भेजा है ऑन फिफ्टींथ जनवरी, मतलब आज तक की सबसे बेहतरीन आरटीपी है, मान के चलो आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि आरटीपी में एक से ज्यादा क्लास लग गई हो मालिक, पहली बार ऐसा हो रहा है। एक से एक चुन चुन के क्वेश्चन डाले हैं, मजा आ गया क्वेश्चन करके। जिस बच्चे को वाकई में कॉन्सेप्चुअल नॉलेज है वो इसमें कंफर्टेबली आराम से काम कर पाएगा। The company had sent goods worth rupees बारह करोड़, बारह crore exclusive of GST to Messrs Sharma Traders in Haryana on approval basis on 15 जनवरी 15 फरवरी, तीन लॉट भेजे हैं भाई साहब। डिस्पैच की डेट क्या है? 15 जनवरी, 15 फरवरी और 15 मार्च भी है, 15 मार्च भी को भेजे हैं। और पहला जो लॉट था वो 12 करोड़ का था, 12 करोड़ का ये था और बाकी के 4-4 करोड़ के आपके ये वाले लॉट भेजे गए हैं। अच्छा ठीक है जी, हाँ ठीक है। Goods sent during all the three months are approved in the month of September. ये जितना भी माल भेजा गया था ये सितंबर के महीने में आकर अप्रूव्ड किया जाता है, ठीक है जी। कंप्यूट करो जीएसटी लायबिलिटी, जहां पर भी इंट्रा इंटर देखते हुए सारा काम आपको करके चलना। For the month of August, अगस्त महीने का डेटा दिया है और अगस्त महीने के लिए ही आपको यहां पर लायबिलिटी क्रिएट करनी है। पहले बताओ क्वेश्चन शानदार है कि नहीं है, हाँ या ना माय डियर। जीएसटी लायबिलिटी आपसे कंप्यूट करवाई गई है। जल ग्रहण कर ले मालिक अगर आप कहो तो। हाँ सर जी कर लो, कोनो दिक्कत वाली बात नहीं है। आ जाओ भैया, समराइज करें तो कोई दिक्कत नहीं आई ना?
Contact any information sorting out my query, I have batch regarding query. कोई आपको अदरवाइज क्वेरी है नॉन अकेडमिक है तो 8076270 344। नॉन अकेडमिक क्वेरी है, ये मेरे पास आया है अमित जैन, आप यहां इस नंबर पे बात कर सकते हैं। हाँ जी मालिक, आप देखो मेरी बात सुनो जरा ध्यान से, क्या बोला हमने यहां पर आकर। क्वेश्चन की समरी बना ली, इसमें तो दिक्कत नहीं हुई ना? नहीं हुई ना। अब आ जाओ एक एक पॉइंट को देखते हैं। तो 256 करोड़ का पूरा बाइफर्केशन यहां पर हमें मिल गया है और दिल्ली और यूपी में इनके ऑफिसेज हैं। 4 करोड़ सिक्योरिटी की बात हुई है, क्या इस पे जीएसटी लगेगा? करो लिंकेज। क्या अब देखो जगह नहीं है तो मैं ओरल लिंकेज करूंगा, लिंकेज करनी है, लिंकेज लिंकेज एंड लिंकेज करनी है मालिक लीगल पोजीशन में। नंबर 1, क्या यह घटना एक गुड्स या सर्विस में आती है? सॉरी, मनी और सिक्योरिटी नीदर गुड्स नॉर सर्विसेज, इसलिए गेट नंबर 1 से ही आउट, इसका हमें कुछ भी नहीं करना है। ठीक है जी। दूसरा, 50 करोड़ के ये गुड्स थे ना, 50 करोड़ के गुड्स सप्लाई किए गए थे, एलयूटी के, एलयूटी के तहत किए गए थे। क्या यहां पर जीएसटी की बात आएगी या नहीं आएगी? सर एक्सपोर्ट किए गए थे, नहीं आएगी। यहां पर भी आपका जीएसटी नहीं आएगा बिकॉज ये एक जीरो रेटेड सप्लाई आपकी आ जाती है। जीरो रेट मतलब एक्सपोर्ट। सर जो कंसिडरेशन इंडियन रुपीज में आया है कोई फर्क नहीं पड़ता। एक्सपोर्ट ऑफ गुड्स कहे जाने के लिए फॉरेन करेंसी का आना जरूरी नहीं होता है। हां, सर्विस के लिए फॉरेन करेंसी जरूरी होती है। अगर फॉरेन करेंसी में कंसीडरेशन नहीं आता तो एक सर्विस को हम एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस का ठप्पा नहीं लगा सकते हैं। Is it okay? परंतु नेपाल के केस में यह बोला जाता है कि भले ही पैसा इंडियन रुपीज में, लास्ट टू लास्ट टाइम की अमेंडमेंट है, भले ही पैसा इंडियन रुपीज में ही क्यों ना आ रहा हो, उसके बावजूद भी उसे एक्सपोर्ट माना जाएगा। तो गुड्स में तो भला ही पूरा कंसिडरेशन इंडियन रुपीज में भी आ जाता, तब भी मैं उसे जीरो रेट मान के चलता और जीएसटी ना लगाया जाता। एक्सपोर्ट ऑफ सर्विस यहां पर हुई है, नेपाल का मामला है, भले ही पैसा इंडियन रुपीज में है, फिर भी यहां पर जीएसटी की बात नहीं करी जाएगी। उसके बाद में चाइना से गुड्स आया है, मतलब चाइनीज कंपनी को गुड्स सप्लाई किया है मालिक। बात किसकी कर रहे हैं सर? बात यहां पर गुड्स की करी जा रही है। गुड्स के बाद क्या यह घटना एक सप्लाई भी है? हां सर सप्लाई है। एक्सपोर्ट तो नहीं है? नहीं, बिकॉज गुड्स का डेस्टिनेशन कहीं और है। इसका ओरिजिन क्या निकल के आ रहा है सर? भैया ओरिजिन तो इसका जो इसका हेड ऑफिस है वो दिल्ली ही निकल, यूपी हेड ऑफिस उसका यूपी ही निकल कर आ रहा है और इसका डेस्टिनेशन क्या निकल के आएगा सर? डेस्टिनेशन के लिए अंडर सेक्शन 10(1)(d काम करता है और 10(1)(d ये बोलता है कि जहां पर मशीनरी इंस्टॉल हो रही है, हरियाणा है, वो निकल के आएगा और यहां पर आईजीएसटी लगाया जाएगा। कंप्यूटेशन में सिर्फ जीएसटी नहीं पूछ रहा, वो ये भी पूछ रहा है कि आईजीएसटी सीजीएसटी क्या होगा। तो पहली ऐसी ट्रांजैक्शन मिली जिस पर जीएसटी लगेगा और आईजीएसटी उसके ऊपर लगाया जाएगा, यानी कि जो 10 करोड़ रुपीस है उसके ऊपर आपका यहां जीएसटी लगाया जाएगा, 10 करोड़ पर जीएसटी आपका लगाया जाएगा। सप्लाई टू एसईजेड साहब ये भी आपके एक्सपोर्ट के इक्विवेलेंट ही होती है और जब ये एक्सपोर्ट के इक्विवेलेंट सेक्शन 16 ऑफ आईजीएसटी एक्ट में दिया हुआ है, एक्सपोर्ट के इक्विवेलेंट है, यहां पर भी जीएसटी की बात नहीं की जाती है। एंटिटी टू एंटिटी, सर यहां पर गुड्स की बात तो हो रही है, लेकिन जब सप्लाई का चैप्टर पढ़ते हैं, लिंकेज में आते हैं, तो ये वाली जो घटना है ये हमारी सप्लाई ही नहीं बन पाती है और सप्लाई नहीं बन पाती तो इस पर जीएसटी की बात हम नहीं करके चलते हैं। ठीक बात साहब, <clears throat> ओके जी, आगे बोलते हैं। प्रॉपर्टी नोएडा यूपी में थी और प्रिंटिंग प्रेस के लिए इन्होंने दी है। यूपी में प्रॉपर्टी थी, यूपी में इनकी ऑफिस है, तो जो सप्लाई बनेगी वो इंट्रा स्टेट बनेगी। तो ये जो सप्लाई है इनकी इंट्रा स्टेट यहां पर बना दी जाएगी और 10 लाख रुपए के ऊपर आपका जो जीएसटी है वो लगा दिया जाएगा। <clears throat> अगली रेजिडेंशियल पर्पस के लिए थी जो गेट नंबर 5 से बाहर निकल जाती है, यानी कि इसको एग्जेम्प्ट कर दिया जाता है। ठीक है जी। आगे जो कोल्ड स्टोरेज पर्पस के लिए इन्होंने यहां पर जो अपनी प्रॉपर्टी दी है ये भी आपकी टैक्सेबल ही रहेगी। ध्यान दीजिए, जो आपकी यहां पर ये सप्लायर है जिसकी हम बात कर रहे हैं, जो कंपनी है आपकी ये, इसने रेंटिंग के लिए बिल्डिंग दी है, वेयर हाउसिंग की सर्विस नहीं दे रहा। अगर ये सर्विस वेयर हाउसिंग की सर्विस देती जिसमें एग्रीकल्चर प्रोड्यूस को स्टोर किया जाता है तो, तो आपका ये एग्जेम्प्ट हो जाता, पर इन्होंने वेयर हाउस की रेंटिंग करी है, वेयर हाउसिंग के बिजनेस में इन्वॉल्व नहीं है, इसलिए आपका ये भी यहां पर टैक्सेबल रहेगा। सप्लाई है, सारे काम है और प्रॉपर्टी यहीं पर थी, नोएडा के अंदर ही इसकी प्रॉपर्टी थी, तो ये भी आपका यहां पर इंट्रा स्टेट बना दिया जाएगा और ये जो आपका 5 लाख रुपए निकल के आ रहा है इसके ऊपर भी आपका जीएसटी लगाया जाएगा। राइट सर, आगे बात करते हैं, रिमेनिंग के अंदर गुड्स की बात करी जा रही है, ये टैक्सेबल था, इस पर भी आपका जीएसटी लगा दिया जाएगा और ये आपका इंटरस्टेट था, कौन सा जीएसटी लगेगा सर? इस पर जीएसटी लगेगा आपका पहले वाले पे इंट्रा पे सीजीएसटी प्लस एसजीएसटी आपका लगाया जाएगा और इसके ऊपर आपका आईजीएसटी यहां पे लगा दिया जाएगा। ऊपर जो था आपका ये 5 लाख रुपए, इसके ऊपर भी आपका सीजीएसटी प्लस एसजीएसटी लगा दिया जाएगा वैसे करके, और इसके ऊपर भी आपका सीजीएसटी प्लस एसजीएसटी लगा दिया जाएगा। ठीक है जी।
उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं और आगे क्या बोलता है सुनिए जरा। <clears throat> आगे बोलता है स्टॉक ट्रांसफर किया जाता है। स्टॉक ट्रांसफर के अंदर हम जानते हैं, बताइए अगर इसको लिंक करके देखते हैं तो ये घटना किसकी बात कर रहे हैं, गुड्स की बात हो रही है। क्या ये घटना सप्लाई है? यस सर। चार एक्टिविटी ऐसी जिसमें एफओसी होने के बावजूद भी हम उसे वहां पर सप्लाई ही मानकर चलते हैं। तो अगर डीम डिस्टिंक्ट के बीच में किया गया है, भले ही वो एफओसी क्यों ना हो, उसके बावजूद भी उसे सप्लाई ही माना जाता है। और जहां तक चलो सप्लाई तो है, आगे बढ़िए जरा, सप्लाई है, इंट्रा है या इंटर है, तो माल कहां से कहां हो गया है, नोएडा से दिल्ली गया है, तो आईजीएसटी की बात करके चलेंगे क्योंकि ये इंटरस्टेट ट्रांजैक्शन आपकी की जा रही है। टैक्सेबल पर्सन इसमें कौन निकल के आएगा, नोएडा वाला, यूपी वाला रजिस्ट्रेशन टैक्सेबल पर्सन यहां पर हो जाएगा। एंड उसके बाद एग्जम्पशन है क्या? नहीं, कोई एग्जम्पशन इसके अंदर है नहीं माय डियर। कंप्यूटेशन कैसे करोगे? जीएसटी लगेगा, आईजीएसटी लगेगा, पक्का पक्का लगेगा, लेकिन कंप्यूटेशन कैसे करी जाएगी? तो यहां पर आकर आपके जब ट्रांजैक्शन वैल्यू अवेलेबल नहीं होती है तो हम वैल्यूएशन रूल्स की तरफ चल जाते हैं और वैल्यूएशन रूल्स के अंदर रूल नंबर 28 आता है। और रूल नंबर 28 के अंदर सबसे पहले यह कहा जाता है कि यहां पर अपनी मन मर्जी वैल्यू हम ले सकते हैं क्योंकि इसमें सामने वाली पार्टी को क्रेडिट अवेलेबल हो जाएगा। सामने वाली पार्टी उसका भी रजिस्ट्रेशन है और इसमें साफ बोला गया था, ध्यान दीजिएगा, अब आई बात समझ में, यहां बोला गया था कि उसको फुल आईटीसी बुक करने का अधिकार है। अगर उसको फुल आईटीसी, रेसिपिएंट को फुल आईटीसी बुक करने का अगर अधिकार है, सामने वाला कंडीशन यही थी, मन मर्जी वैल्यू लेने की कंडीशन यही थी कि जहां पर रेसिपिएंट को आईटीसी मिलने में कोई दिक्कत ना हो। अगर ऐसा है तो बी टू बी ट्रांजैक्शन ये बन जाती है और इस ट्रांजैक्शन में वाकई में गवर्नमेंट को कोई रेवेन्यू की प्राप्ति नहीं हो रही। इस कारण से अपनी वर्किंग कैपिटल को अवॉइड करने के लिए आप जो मर्जी चाहे वैल्यू का यहां पर इस्तेमाल कर सकते हो। तो मन मर्जी वैल्यू 4.5 करोड़ ही यहां पे कंसिडर की जाएगी और इसी के ऊपर आपका जो आईजीएसटी है वो यहां पर कैलकुलेट करवा दिया जाएगा। Is it okay my dear? हाँ सर एकदम ओके है। आगे बढ़ते हैं प्रभु, आगे क्या बोलता है जरा। अच्छा, गुड्स के ऊपर जीएसटी का रेट 12% है, इसके ऊपर 18% यहां पे रखवाया गया है। एक और शानदार क्वेश्चन निकल के आता है, सेल ऑन अप्रूवल बेसिस की बात करी जाती है। सेल ऑन अप्रूवल बेसिस के लिए मैं आपको बता दूं माल कहां से भेजा गया है। सेंट गुड्स 12 करोड़ शर्मा हरियाणा को माल भेजा गया है। दिल यूपी से माल हरियाणा के लिए गया था और यहां से माल आपका एक्सेप्ट भी हो सकता है, रिजेक्ट भी हो सकता है। तीन बातें यहां पर आकर हो सकती हैं। ये आपका रिजेक्ट भी हो सकता है, रिजेक्ट होके आया तो वापस लौट आएगा। ये आपका एक्सेप्ट हो सकता है, एक्सेप्ट हो गया तो एक्सेप्ट होते ही आपका सप्लाई बना दिया जाता है यहां पर आकर, है ना। और अगर मान लीजिए कुछ नहीं हो रहा है, नो एक्शन, अगर कोई एक्शन ना लिया गया तो जैसे ही छह महीने बीतते हैं, छह महीने from the date of removal, removal की डेट से छह महीने, वैसे रिमूवल की डेट क्या थी आपके क्वेश्चन में, पंद्रह अलग अलग डेट थी। रिमूवल की डेट से फ्रॉम रिमूवल, <clears throat> फ्रॉम रिमूवल की डेट से इसे डीम्ड एक्सेप्ट मान लिया जाता है। ना आ रिया ना जा रिया है, खड़ा खड़ा मुस्कुरा रिया है, छह महीने तक तो कोई एक्शन नहीं लिया जाता है तो उसे डीम्ड एक्सेप्ट हम लोग कंसीडर करके चलते हैं और डीम्ड एक्सेप्ट कंसीडर होने के बाद ऑब्वियस सी बात है उसे सप्लाई बना दिया जाता है। तो ट्रांजैक्शन वन यहां पर होती है और ट्रांजैक्शन घटनाक्रम नंबर दो यहां पर होती है। जब ट्रांजैक्शन वन होती है तो यहां से ये गुड्स तो जा रहा होता है, लेकिन ये क्या ये घटना आपकी सप्लाई बन पाती है? ना मालिक, ये आपकी सप्लाई यहां पर आकर नहीं बन पाती है। ये घटना आपकी यहां पर आकर सप्लाई नहीं बन पाती है मेरे बच्चा, सप्लाई नहीं बन पाती है, क्योंकि यहां पर एक्टिविटी तो है, ट्रांसफर बिजनेस भी है, लेकिन यहां consideration as this moment available नहीं था। पता नहीं पार्टी उसे एक्सेप्ट भी करेगी या रिजेक्ट भी करेगी। बाबू एक छोटी सी बात बताना, कॉन्फिडेंस तो आ रहा है ना यार, मतलब वाकई में ये क्लास आपको वैल्यू ऐड करके दे रही है या नहीं? मेरा ऑब्जेक्टिव सिर्फ आंसर मैच करवाना नहीं था, और सच्चाई देखो मैं आंसर देख भी नहीं रहा my dear, मैं नहीं देख रहा आंसर क्या है, क्या दिया हुआ है, मैं सिर्फ क्वेश्चन पढ़ रहा हूं और अपने आप से बात कर रहा हूं। जो सही है वो सही है, जो गलत है सो गलत है। मेरा ऑब्जेक्टिव सिर्फ इतना है कि क्वेश्चन को हैंडल कैसे करना है। पहले स्टेप पे समरी बना रहा हूं, दूसरे स्टेप पे लीगल पोजीशन को वन बाय वन करके मैं यहां पर दे रहा हूं। तो यहां पर अब मेरी लीगल पोजीशन आ गई, इश्यू मेरे सामने था, मैं लीगल उसका लिख रहा हूं कि लीगल मेरा ये रहता है, सप्लाई बना दी जाती है। अच्छा जी, अब यहां पर आकर जैसे ही सप्लाई बनेगी यहीं पर आपको इनवॉइस भी काटना पड़ता है और यही डेट आपकी टाइम ऑफ सप्लाई भी बना दी जाती है। अगर ये वाला मामला है तो यहां पर आपको इनवॉइस भी काटना पड़ेगा और यहीं पर आपको मालिक टाइम ऑफ सप्लाई भी बन जाएगा। और अगर रिजेक्ट माल हो गया तो सप्लाई कभी भी नहीं बन पाएगी, जैसे आया था वैसे ही अपना मुंह लेकर गुड्स यहां से लौट कर चला जाएगा। अब यहां देखिए आपकी तीन ट्रांजैक्शंस हुई हैं, गुड्स अप्रूव किया गया है सितंबर के महीने में, तो क्या देखें पंद्रह एक से अगर आप छह महीने काउंट करते हो तो कहां बैठते हैं मालिक? अगर मैं पंद्रह एक से पंद्रह एक से अगर मैं छह महीने अपने काउंट करता हूं तो सिक्स मंथ बाद जो मेरी डेट आती है वो आएगी पंद्रह जुलाई, यहां पर निकल कर आती है। पंद्रह जुलाई तक अगर नहीं बताया तो इस डेट पर इस वाले गुड्स को हम लोग डीम्ड एक्सेप्ट कर लेंगे और डीम्ड एक्सेप्ट होते ही ये आपका सप्लाई यहां पर बन जाएगा। तो इसकी सप्लाई यहीं बनेगी, इसका टाइम ऑफ सप्लाई वगैरह सब कुछ यहीं बन जाएगा, इसका टैक्स इसी महीने के अनुसार पेबल किया जाएगा। फिर पंद्रह दो की बात करते हैं, यहां बारह करोड़ का माल था, यहां चार करोड़ का माल था जी। पंद्रह दो से जब हम बात करके चलते हैं यहां पर आकर उसके छह महीने कहां पूरे होते हैं तो ये होंगे पंद्रह जुलाई के बाद पंद्रह अगस्त को पूरे यहां पर हो जाएंगे। पंद्रह अगस्त में आकर इसको डीम्ड एक्सेप्टेंस माना जाएगा और अकॉर्डिंगली सप्लाई वगैरह की बात हम करके चलेंगे। मुझसे जो पूछा गया है वो अगस्त महीने की लायबिलिटी ही पूछी गई है कि अगस्त महीने की लायबिलिटी आप इनकी बताइए। खैर पंद्रह तीन का जो माल था उसके छह महीने कहां पूरे हो रहे हैं, वो पंद्रह नौ को पूरे होंगे साहब, सितंबर में पूरे होंगे। और सितंबर में तो उसने वैसे भी रियल में भी एक्सेप्टेंस दे दी है। तो चूंकि मुझसे पूछा गया कि अगस्त महीने की बताओ, ना कि किसी और महीने की। तीसरे वाले की लायबिलिटी सितंबर में निकलेगी, इसकी जुलाई में निकल आई होगी। मुझसे सिर्फ एक सवाल किया गया कि अगस्त की बताओ, अगस्त में क्या। तो मैंने कहा भाई साहब ये वाला जो आपका चार करोड़ है ना, इसके इस चार करोड़ रुपए के ऊपर अगस्त महीने में आपकी लायबिलिटी बनेगी। मुझसे सिर्फ अगस्त की पूछी गई है, तो अगस्त महीने में चार करोड़ के ऊपर आपकी लायबिलिटी यहां पर बना दी जाएगी। ऐसे करके आपका सोल्यूशन पूरा my dear यहां पे निकल के आ जाता है। आप चाहो तो इसका आंसर चेक कर सकते हो, सारी बातें आपको ज्यों की त्यों वैसे करके ही यहां पर देखने के लिए मिलेंगी मेरे बच्चा। बड़ा क्वेश्चन था, एक बार दिखा दूं आपको यहां पे। ये देखो, जो एक्सपोर्ट था वो निल हो गया, जो आपका हरियाणा वाला था आईजीएसटी लग गया उसके ऊपर, हरियाणा वाला आईजीएसटी लग गया आपका, एसईजेड निल हो गया, एक्सपोर्ट निल हो गया। जो आपका सेल विद इन the state था, ये इंट्रा जो थी सिक्सटी पॉइंट इसकी, इस पे सीजीएसटी एसजीएसटी लग गए। ये चालीस पॉइंट बारह की रिमेनिंग में से आईजीएसटी इस पे ये लग गया। स्टॉक ट्रांसफर वो वैल्यू फोर पॉइंट फाइव पकड़ी गई और उस पर आईजीएसटी लग गया, हमने आईजीएसटी लगाया उसके ऊपर। गुड्स जो अप्रूवल बेस पर है, पंद्रह फरवरी वाला जो था चार करोड़ का, उस पर आईजीएसटी अपना ये लग गया, क्योंकि हरियाणा में माल गया था, दूसरे स्टेट में माल गया था। जो नेपाल के लिए गई है उस पर निल हो गया। और जो बिल्डिंग की रिसीट्स आई थी आपकी पंद्रह की आई थी, उन पर आपका सीजीएसटी एसजीएसटी दोनों की दोनों इंट्रा थी। तो ये पंद्रह का ब्रेकअप दस प्लस पांच है, दस प्लस पांच वेयर हाउसिंग वाला और प्रिंटिंग प्रेस वाला, ये वेयर हाउस वाला है और ये आपका प्रिंटिंग प्रेस वाला था, ये उसकी बात यहां पर हो गई। सेल ऑफ सिक्योरिटीज निल हो गए, लुल हो गए, और जापान से खरीद के एंटिटी टू एंटिटी ये भी आपके यहां पर आकर निल हो गए। तो ए और बी को इस प्रकार से आपकी लायबिलिटी यहां पर बन जाती है। बोलो बाबू, क्या क्वेश्चन कठिन था? नहीं, बशर्ते कि आप उसे टुकड़ों में देखो। क्वेश्चन को, क्वेश्चन को आप टुकड़ों में देखिए तो क्वेश्चन बड़ा आसान था my dear, am I right? प्रेम से बोलेंगे राधे राधे राधे। बात समझ में आ गई हो तो ठोको ताली एक बार यहां से आकर, ठीक है। चलो अब अगला क्वेश्चन कौन सा आता है सर जी? बीस क्वेश्चन है कुल मिलाकर आपके यहां पर। <clears throat> आपके यहां पर आते हैं ट्वेंटी क्वेश्चंस आर there.
तो अब आता है आपका दसवां क्वेश्चन यहां पे निकल के आता है। दसवां क्वेश्चन आपका आसान है, मैं आपको बता देता हूं यहां पर आकर। तो आज का आखिरी क्वेश्चन दसवां कर लेते हैं। दस क्वेश्चन आज हो जाएंगे और दस क्वेश्चन हम आगे कर लेंगे, क्योंकि हमारी सिर्फ एक ही क्लास हमें लगता था एक क्लास में हो जाएगा, लेकिन एक क्लास और लगेगी। अगली क्लास कब होगी वो आपको बता दूंगा मैं। क्वेश्चन नंबर टेन है, PQ statutory body deals with the with all the advertisement and publicity. अच्छा, कोई बात नहीं, एडवर्टीजमेंट एंड पब्लिसिटी में एंगेज्ड हैं। क्या नाम है इनका? आ, यहां पे करेंगे इनकी समरी। पीक्यू स्टैट्यूटरी बॉडी है, पीक्यू जो आपके यहां पर सप्लायर हैं वो पीक्यू हैं, ठीक है मालिक, पीक्यू है जी। Deals with the deals with the all the advertisement and publicity of the government. It has issued a release order to Moon Plus channel. अच्छा, registered in the state of A. Hmm, Moon Plus TV channel है और ये है आपका स्टेट ए में। PQ statutory body with the this and publicity for the government publicity Moon Plus in the uh, registered in the state of A for telecasting an advertisement relating to one of the scheme of the government in the month of September. Government advertisement के लिए यहां पर कराया जाता है टेलीविजन के माध्यम से। गवर्नमेंट इनके पास में आई थी, तो ये है सप्लायर, ये है रेसिपिएंट, और इनका जो एड है वो जो गवर्नमेंट एड है वो टेलीविजन में करवाया जा रहा है। तो ये कहां से बात याद आती है आपको? प्लेस ऑफ सप्लाई सेक्शन बारह। मैं क्यों बोल रहा हूं अभी, पहले तो आप क्वेश्चन को नोट कर लीजिए। <clears throat> The advertisement will be telecasted in state A B C D. अच्छा, अब यहां से इसका टेलीकास्ट होगा ए बी सी डी और ए, ये अलग अलग स्टेट्स के अंदर इसका टेलीकास्ट किया जाएगा। स्टेट्स आपके यहां पर ये आ गए, ठीक है। The value of contract between this PQ 10 lakh exclusive of GST. जो पूरी वैल्यू रखी गई है वो 10 लाख रुपए यहां पर कंसीडरेशन रखवाया गया है मालिक गवर्नमेंट एड का। You are required to determine the place of supply of this this in the instant case and also the value of supply attributable to the this this. Further compute the compute the Compute the GST liability, CGST, AGST as the case may be of Moon Plus. तो मून प्लस के यहां पर करना है, तो as also advertise it to whether it should issue one invoice for the entire contract value और सेपरेट स्टेट वाइज इनवॉइस करना है। तो भाई साहब स्टेट ए से गवर्नमेंट एड की सर्विसेज दी जा रही हैं सेम स्टेट में और अलग-अलग स्टेट में दी जा रही हैं। यहां पर आपका पहली बात, क्या ये घटना एक सर्विस है? लिंकेज करके देखते हैं, यस ये घटना एक सर्विस है। क्या ये घटना आपकी एक सप्लाई भी बन जाती है? Yes sir, A B C, A B C तीनों टेस्ट यहां पर फुलफिल हो रहे हैं, सप्लाई भी बन जाएगी। इंट्रा या इंटर, सर इसका ओरिजिन तो आएगा अपना क्या निकल के, स्टेट ए निकल के आ जाएगा, और सर इसका जो डेस्टिनेशन है वो अलग-अलग स्टेट में फॉल करेगा, वो A B C D E, लेकिन वहां पर एक प्रपोर्शन करना पड़ता है, प्रपोर्शनेट करके चलते हैं। ऐसा बोला जाता है सेक्शन नंबर 12 के सब सेक्शन 14 के अंदर ऐसा बोला जाता है। Am I right? अब क्या प्रपोर्शन दिया गया है जरा देखते हैं। तो उन्होंने बताया है कि बेसिकली यहां पर जो व्यूअरशिप दी गई है, अभी क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ है, जो व्यूअरशिप दी गई है वो है ए की है इतनी, बीसी की इतनी और इसकी इतनी है। तो पहले तो यहां से एक रेशियो बन जाता है आपका, कम से कम इसका तो निकले, इसका निकल आएगा, बीसी का कंबाइंड निकल आएगा और इनका निकल आएगा। तो जैसा रेशियो वैसी आप बात कर सकते हो। तो 10 लाख को अगर इसमें डिवाइड करके चलता हूं मैं, 10 लाख को अगर डिवाइड करूं तो रेशियो बन गया भाई साहब 1 2 और 1, 1 2 1 का रेशियो यहां पे बन जाता है। तो 1 2 1 का बनेगा तो 2 1 3 और 1 4, 4 4 का मतलब 2.5 लाख, 2.5 लाख 2.5, 2.5 into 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 1, तो 2,50,000 तो आपका यहां पर आ जाएगा, 5 लाख आपका यहां पर आ जाएगा और 2.5 लाख आपका यहां पे निकल के ऐसे करके आ जाएगा। व्यूअरशिप में बांट दिया, लेकिन अभी बी और सी का कंबाइंड है क्योंकि आधा जाता है सेंट्रल को, आधा जाएगा बाबूजी स्टेट गवर्नमेंट को। एम आई राइट? हाँ सर, एकदम ठीक बात है जी, ठीक बात है सर जी, कोनो दिक्कत वाली बात है ही नहीं। तो आगे इन्होंने दिया है कि population as per the latest census, population दे रखी है, तो बी और सी का अब रह गया, बी और सी का कंबाइंड है, तो बी और सी का क्या यहां पर डिवाइड कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं? बी और सी को भी डिवाइड कर सकते हैं। बी और सी की पॉपुलेशन ये रही 180 और 20 है, तो बी और सी का मेरे पास जो कंबाइंड था, तो क्या इनको मैं सेग्रीगेट कर सकता हूं या नहीं? यस सर, कर सकते हो। और इनके बीच में जो रेशो आएगा वो 180 यानी नौ इस टू वन का रेशो आ जाएगा। नौ इस टू वन का रेशो का मतलब हो गया जी, बी का ज्यादा है बी का यहां आएगा, सी का यहां आएगा, तो ये आ जाएगा चार लाख पचास हजार ये आ जाएगा और सी का आ जाएगा पचास हजार इसका आ जाएगा, ठीक है। और ये जो मेरा डी और ई है, क्या इसको भी मैं डिवाइड कर सकता हूं? यस मैं कर सकता हूं। डी मेरा ये और ई मेरा यहां पे निकलकर आ जाएगा। तो इसमें क्या बोल रहे हैं भाई साहब, वो डी और ई में ढाई लाख का आपका ये टोटल बनता था जी, और डी और ई की जो पॉपुलेशन है वो है मेरी दस, सौ और पच्चीस की, यानी कि फोर इस टू वन का रेशियो यहां पे बन जाता है। तो पांच से डिवाइड करूंगा तो ढाई लाख को फोर इस टू वन के रेशियो में, तो मुझे बांटना है फोर इस टू वन के रेशियो में इसको डिवाइड करना है, तो पांच और पचास हजार, दो लाख मेरा ये निकल के आ जाएगा डी वाला, और, और पचास हजार मेरा ये निकल के आ जाएगा। तो फाइनली क्या निकल के आए, दस लाख का फाइनल ब्रेकअप क्या रहा, ए बी सी डी और ई। ए का रहा दो लाख पचास हजार, बी का रहा जी मेरा यहां पर बी का रहा साढ़े चार लाख और सी का पचास हजार। प्रपोर्शनेट करना है, सबसे आसान क्वेश्चन शायद अब तक का यही था। और सी का है जी पचास हजार रुपए, एंड उसके बाद में जी फिर डी और ई का दो लाख और पचास हजार, दो लाख इसका ये आ जाएगा और <coughs> पचास हजार ये आ जाएगा, ढाई लाख और ढाई लाख पांच लाख, हाँ दस लाख आपका ऐसे करके ब्रेकअप आ जाएगा। इसके ऊपर जीएसटी निकाल दीजिए, पहला वाला आपका ये इंट्रा बन जाएगा क्योंकि सेम स्टेट में है, और बाकी सारे आपके इंटर स्टेट यानी कि आईजीएसटी के दायरे में आ जाएंगे। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। चेक करके देख लो भाई साहब एक बार आंसर, फिर कहीं ऐसा ना हो कि कहीं कुछ गलती हम कर बैठे हो। ढाई पैंतालीस पचास दो, कहीं हमसे गलती ना हो गई हो। गलती किसी से भी हो सकती है यार, गलती तो किसी से भी हो सकती है। तो ढाई लाख, ढाई लाख इंट्रा था, साढ़े चार ये, ये बिल्कुल ठीक है साहब, एकदम ठीक है, एकदम टनाटन आंसर है जी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इस प्रकार से my dear यहां पर आकर हमने अपने दस क्वेश्चंस पूरे कर दिए हैं। बाकी दस क्वेश्चंस में समय कम लगेगा, I think one and half hour, अगले डेढ़ घंटे में शायद हमारे बाकी दस क्वेश्चंस हो जाने चाहिए, ऐसी हमें उम्मीद है। तो आज के लिए मैं आपसे बस यहीं पर विदा लूंगा। हमारी लगभग तीन घंटे की पूरी क्लास हो गई, वो भी नॉन स्टॉप हो गई। आपको धन्यवाद है, आपको सल्यूट है। And I hope my dear लिखना जरूर आ गया होगा। पहले सिंपल कूल माइंड से हंसते गाते हुए ओए लक्की लक्की ओए, आपने क्या करना है, आपने उसके समरी तैयार करनी है, उसको देखना है, फैक्ट्स और इश्यू देखने हैं, उसके बाद सिर्फ लॉ के बारे में सोचना है, लीगल पोजीशन क्या बोलती है, फिर उसको मैच कर देना टनाटन। ब्रेक क्वेश्चन को तोड़ तोड़ के करो तो आसानी से क्वेश्चन आपका हो जाएगा, ठीक है।
सर भंवर सर की क्लास कल नहीं है तो आप ले लीजिए। बाबू एक बार चेक करना पड़ेगा, अगर कुछ भी होगा तो मैं बता दूंगा, उसके एक बार बात करनी पड़ेगी, क्योंकि इस समय तो अब स्टाफ नहीं उठाएगा ना फोन, तो मैं बेकार में अनाउंस कर दूंगा आपको, फिर कुछ हो सकता है उन्होंने कोई और क्लास लगा रखी हो हेड ऑफिस से, कोई और क्लास लगी हुई हो ऑलरेडी कल वाले टाइम पर ना, ऐसा है। क्या ये लेक्चर्स यूट्यूब पर आएगा? हाँ यूट्यूब पर आएगा, ये यूट्यूब पर आएगा माय डियर, यूट्यूब पर आएगा जी, ठीक है। तो मुझे बताइए बाबू, आई थिंक क्लास आपको बहुत बहुत अच्छी लगी होगी और निश्चित तौर पर आपका कॉन्फिडेंस बढ़ा होगा और क्वेश्चंस का लेवल भी बहुत शानदार यहां पर सेट किया गया है। थॉरली रिवाइज करने का मौका यहां मिलता है। अगली क्लास में जल्द आपके सामने फिर से हाजिर होऊंगा, तब तक के लिए thank you so much. Radha Rani की कृपा आपके ऊपर सदा सदा यूं ही बनी रहे, इन्हीं कामनाओं के साथ आपसे विदा लेते हैं। घर पर रहिएगा, सुरक्षित रहिएगा। Bye, tata, love you, bye bye. और यहां पर हैं योगेश, दिव्या, क्षितिज, नेहा, इशिता, रोहित और जी आ, हमारे सामने हैं तेज भाग रहा है प्र, प्रंकिता और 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 Anvesha, Yogesh, Neha, thank you, thank you dear, thank you dear, bye bye, tata, bye.